Hello students, welcome to all of you in EduRudram Success Classes Education में, और मैं मोहम्मद अरशद आज आपके लिए प्रीवियस सेमेस्टर यानी कि 2023-24 का जो आपका क्वेश्चन पेपर आया था ओल्ड सेमेस्टर का, उसका कंप्लीट सॉल्यूशन लेकर आज प्रेजेंट हूँ। बहुत ध्यान से स्टूडेंट्स आप आ, को देखना है हर एक क्वेश्चन का, शॉर्ट क्वेश्चन किस तरह से आए थे और लॉन्ग क्वेश्चन कौन-कौन से आए थे। तो स्टूडेंट्स रेडी हो जाएं। आज का जो ये लेक्चर रहेगा आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि एग्ज़ाम बिल्कुल करीब में है, कुछ ही टाइम कुछ ही दिन बचे हैं एग्ज़ाम के लिए, और आपके प्रिपरेशन के लिए ये लेक्चर बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। इससे पहले भी कई सारे लेक्चर हम रिकॉर्ड कर चुके हैं और आपको डिलीवर कर चुके हैं। मॉडल पेपर भी आपको जा, जा चुका है और वन शॉट लेक्चर भी आपको डिलीवर कर चुके हैं। ये लेक्चर आपके लिए इसलिए इम्पॉर्टेंट रहेगा क्योंकि लास्ट ईयर के जितने भी इम्पोर्टेंट, प्रीवियस ईयर के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम पेपर में आ चुके हैं, ठीक है ना, वो कैसे सॉल्व करेंगे, किस तरह से इसको आपको हैंडल करना है, किस तरह से इसको सॉल्यूशन आप करेंगे, तो वो सारी चीज़ें आज के लेक्चर में हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। शॉर्ट क्वेश्चन क्या थे, लॉन्ग क्वेश्चन क्या थे, तो वो सारी चीज़ें आपको इस क्वेश्चन पेपर में मिल जाएंगे और ऑलमोस्ट सारे जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो इस क्वेश्चन पेपर में आ ही चुके हैं। तो आपको अपने नोट्स के प्रिपरेशन के लिए भी ये लेक्चर बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। प्रीवियस सेमेस्टर यानी कि 2022, 2023-24 का ओल्ड सेमेस्टर में जो क्वेश्चन पेपर आया था, जिसका कोड क्या है स्टूडेंट, BAS 102 है। जो अब जो कोड है आपका वो है BS 202, लेकिन ये प्रीवियस सेमेस्टर का कोड है, उसका कंप्लीट सॉल्यूशन आपको बताने जा रहे हैं। क्वेश्चन पेपर Engineering Chemistry का है, इसका कंप्लीट सॉल्यूशन कैसे करेंगे आप, कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे, तो वो कंप्लीट डिस्कशन आज के लेक्चर में हम करने जा रहे हैं स्टूडेंट। स्टार्ट करते हैं। आ, पहले शॉर्ट क्वेश्चन को लेते हैं। देखिए शॉर्ट क्वेश्चन जो आपके आ, इस पूरे आप इस पेपर में आए थे, टोटल जो सेक्शन आते हैं क्वेश्चन पेपर में, उसका क्वेश्चन पेपर का स्टैंडर्ड आपको पता ही होगा। Last Semester में आपने क्वेश्चन पेपर दिए हैं तो उसमें आपको तीन सेक्शन हर एक क्वेश्चन पेपर में दिखाई देते हैं, section A, section B and section C. Section A में जो टोटल शॉर्ट क्वेश्चन होंगे लगभग सेवन क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं और हर एक क्वेश्चन के जो मार्क्स होते हैं वो टू मार्क्स के होते हैं। तो टू मार्क्स।
each questions, right. अब इसमें से कौन-कौन से, अ, क्वेश्चन एग्जाम में आए हैं बी एस 102 के क्वेश्चन पेपर में। इसमें शॉर्ट क्वेश्चन में पहला ही क्वेश्चन, अ, जो आ, <clears throat> आया है वो है molecular assembly method, nano material का टॉपिक है ये, है ना, फर्स्ट यूनिट का क्वेश्चन है ये। Express molecular assembly method for preparing the nano material. Nano material को का बनाने का तरीका, how can you prepare the nano materials और नैनो पार्टिकल्स स्पेशली। <clears throat> तो इसके दो मेथड आपने पढ़े हैं, लेक्चर में डिलीवर भी कर चुका हूं पहले से, पह-, पह-, पहले ही आप प्रीवियस लेक्चर भी देख सकते हैं। एक, अ, बॉटम अप है और एक है टॉप डाउन मेथड। तो इसमें से, अ, मॉलिक्यूलर असेंबली मेथड क्या है, देखिए नैनो मटेरियल आपको पता ही है, जैसा कि नैनो मटेरियल वो सारे मटेरियल होते हैं जिसमें, अ, साइज स्पेसिफिक होता है, यानी कि नैनो रेंज के का साइज होता है 0 से लेकर 100 नैनोमीटर की रेंज में सारे मटेरियल कहलाते हैं, अ, नैनो मटेरियल्स, राइट। अगर उस सभी डायमेंशन से उनका साइज अगर ये हो जाता है 0 टू 100 नैनोमीटर, तो those nano materials are called, uh, nano particles, ठीक है ना। नैनो पार्टिकल्स, सारे नैनो पार्टिकल्स, अ, को कह सकते हैं कि सारे नैनो पार्टिकल नैनो मटेरियल्स होते हैं, लेकिन सारे nano materials, all the nano materials doesn't consider nano particles. तो सेल्फ असेंबली मेथड क्या है? सेल्फ असेंबली मेथड का मतलब ये होता है कि मॉलिक्यूल स्टार्ट करते हैं हम बिल्कुल लोअर डाउन से, बिल्कुल बॉटम से स्टार्ट करते हैं, मॉलिक्यूल्स, आयंस या पार्टिकल्स लेते हैं, उसको असेंबल कराते हैं, ठीक है ना। ये सेल्फ असेंबल का मतलब होता है खुद ही असेंबल होते हैं, सॉल्वेंट में वो पार्टिकल्स होते हैं और वो असेंबल होते हैं, और असेंबल होने के बाद में उनका साइज इस रेंज में आ जाता है, राइट। जैसे कि एटम एटम आपस में कंबाइन होते हैं, कंबाइन होने के बाद में वो थोड़ा सा बड़ा साइज हो जाता है और वो इस रेंज में आ जा, निकल कर आ जाता है पार्टिकल्स, मटेरियल्स, जिसे हम कहते हैं नैनो पार्टिकल्स या नैनो मटेरियल्स कह देते हैं। तो सेल्फ असेंबल का मतलब होता है खुद ब खुद ही असेंबल होना। एक सॉल्वेंट में सुटेबल सॉल्वेंट लिया जाता है, उसके अंदर वो पार्टिकल्स या मटेरियल डाले जाते हैं, ठीक है ना। एटम्स होते हैं, वो एटम्स क्या होते हैं आपस में कंबाइन हो जाते हैं। सेल्फ का मतलब होता है खुद ही कंबाइन होते हैं, इसे कर, करने की जरूरत नहीं होती, और वो असेंबल होके नैनो रेंज में आ जाते हैं, ठीक है ना। सॉल्वेंट से उसे सेपरेट कर लिया जाता है। तो, अ, जैसे कि कोलाइडल सॉल्यूशन हम बनाते हैं, कोलाइडल पार्टिकल्स हम बनाते हैं, तो वो सेल्फ असेंबली मेथड से ही बनाए जाते हैं। तो क्या है self assembly of, uh, of nano materials refers to the organisation of molecule. Organisation का मतलब होता है असेंबल, यानी कि जुड़ जाना। Organisation of the molecules, atoms और particles into well defined aggregate. Aggregate का मतलब होता है एक दूसरे के साथ में चिपक जाते हैं, बॉन्ड बना लेते हैं और एग्रीगेशन हो जाता है और स्ट्रक्चर इस तरह का तैयार होता है विदाउट एनी एक्सटर्नल इंटरवेंशन, बिना कोई एक्सटर्नल इंटरवेंशन के, यानी कि कोई भी बाहर से कोई भी कुछ चलाने की जरूरत नहीं होती उस प्रोसेस को। It is also known as the bottom up method और बॉटम अप अप्रोच। बॉटम का मतलब होता है बिल्कुल नीचे से स्टार्ट करते हैं, यानी कि नैनो पार्टी, uh, बिल्कुल नीचे, यानी कि पार्टिकल्स, एटम्स या आयंस या मॉलिक्यूल को लिया जाता है और वह असेंबल होने के बाद में क्या हो जाते हैं, बॉटम से स्टार्ट करते हैं और फिर ऊपर की तरफ चढ़, वो असेंबल होते जाते हैं और ये बन जाता है क्या, नैनो मटेरियल्स, राइट। क्योंकि पार्टिकल्स या एटम या, आ, या मॉलिक्यूल का साइज तो नैनो साइज से भी कमी होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमें ये देखना होगा कि इसमें ये डेफिनेशन हो जाती है सेल्फ असेंबली मेथड की। हम डायग्रामेटिकली इसको कैसे समझा सकते हैं, starting from the lower down, यानी कि एटम से स्टार्ट करते हैं, एटम्स, मॉलिक्यूल्स या आयन से स्टार्ट किया जाता है, राइट। ये एग्रीगेशन होता है, यानी कि आपस में कनेक्टेड होते हैं, जुड़ते चले जाते हैं और जुड़ने के बाद में इनका साइज थोड़ा सा बड़ा हो जाता है और थोड़ा सा बड़ा होने के बाद में ये साइज क्या होता है, और बड़ा हो जाता है। सेल्फ एग्रीगेशन, सेल्फ एग्रीगेशन, ठीक है ना। और ये एटम से स्टार्ट करते हैं, एटम या फिर मॉलिक्यूल ले ले हम या फिर आयंस ले ले हम, तो ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, मॉलिक्यूल, ये नैनो रेंज के पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाता है, राइट। तो ये एग्रीगेशन होने के बाद में जो मटेरियल निकल कर आता है वो नैनो रेंज में कन्वर्ट हो जाता है, राइट। तो इसको हम इस तरह से डायग्रामेटिकली एक्सप्रेस कर सकते हैं, राइट। ये हो जाता है नैनो मटेरियल्स, या फिर इसको हम कह सकते हैं नैनो पार्टिकल्स, जिसका साइज जीरो से लेकर 100 नैनोमीटर की रेंज में हो जाता है। तो हमने बॉटम से स्टार्ट करा और टॉप की तरफ ले गए, ठीक है ना। बॉटम से स्टार्ट करा, यानी कि एटम, मॉलिक्यूल और आयन से स्टार्ट करा, सेल्फ असेंबल करा इसको, ठीक है ना, खुद ब खुद ही हो जाता है ये, और फिर ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, नैनो रेंज में, राइट। तो इसे कहते हैं हम self assembly method for preparation of nano materials. Second question जो आया था, अ, ए सेक्शन का, राइट, फर्स्ट का सेकंड क्वेश्चन था, एक न्यूमेरिकल दिया गया है और वो है लैम्बर्ट बियर लॉ के बेस पर। तो लैम्बर्ट बियर लॉ स्पेक्ट्रोस्कोपिकल टेक्निक में एब्जॉर्प्शन लॉ के बेस पर जाना जाता है कि जब हम स्पेक्ट्रोस्कोपिकल टेक्निक में सूटेबल रेडिएशन को किसी केमिकल पर स्ट्राइक करते हैं, यानी केमिकल के अंदर जब सूटेबल रेडिएशन जाता है, ठीक है ना, रेडिएशन को जब केमिकल पर स्ट्राइक करते हैं तो वो रेडिएशन जो होती है वो कोई भी हो सकती है, यूवी रेडिएशन हो सकती है, आईआर रेडिएशन हो सकती है, राइट। तो वो रेडिएशन जब उस केमिकल से पास होती है तो किस एक्सटेंट में वो केमिकल उस रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है ना, वो एब्जॉर्ब यानी कि एब्जॉर्बेंस कितनी होती है और ट्रांसमिटेंस कितनी होती है, तो वो डिपेंड करता है लैम्बर्ट बियर लॉ पर। तो उसी पर बेस पर ये, उसी बेस पर ये क्वेश्चन है। अ सॉल्यूशन शो अ ट्रांजिशन, एक सॉल्यूशन जिसका हमें स्पेक्ट्रा लेना है, यानी कि स्पेक्ट्रोस्कोपिकल टेक्निक के बेस पर उसको स्टडी करना है, तो वो सॉल्यूशन कोई भी हो सकता है, ऑर्गेनिक केमिकल भी हो सकता है, ठीक है ना। Show a transition of twenty percent, twenty percent transition हुआ, right, when kept in a cell, एक सेल के अंदर रखा गया वो सॉल्यूशन को, ऑफ 2.5 थिकनेस, uh, ये जो कैपिलरी ट्यूब जो होगा इसकी जो थिकनेस है वो कितनी है, 2.5 सेंटीमीटर, राइट। ट्रांसमिटेंस कितना हुआ, ट्रांसमिटेंस 20% ट्रांसमिटेंस हुआ, यानी कि बाहर जो रेडिएशन निकली उसका ट्रांसमिटेंस जो हुआ वो कितना हुआ, 20% ट्रांसमिटेंस हुआ। Kept in a cell 2.5 thickness, calculate its concentration, इस केमिकल की कंसंट्रेशन आपको निकालनी है। If the molar absorption coefficient is 12,000 dm cube per mole per centimetre, तो मोलर एब्जॉर्प्शन कोफिशिएंट दे रखा है, कंसंट्रेशन दे रखा है, राइट। आपको क्या निकालना है, कैलकुलेट कंसंट्रेशन निकालना है कि उस केमिकल की कंसंट्रेशन क्या है। तो एक्चुअली लैम्बर्ट बियर लॉ में क्या बताया गया कि absorbance, A for the absorbance, absorbance कितना एब्जॉर्ब करा, ठीक है ना, रेडिएशन कितनी एब्जॉर्ब हुई, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है थिकनेस ऑफ द ट्यूब, जिस यानी कि कैपिलरी ट्यूब जिसमें वो केमिकल रखा जाता है उसकी डिस्टेंस कितनी है, राइट, और into concentration of the chemical, concentration कितना है, यानी कि उस केमिकल में, उस सॉल्यूशन में कितने मोल्स प्रेजेंट है, राइट, तो उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ये एब्जॉर्बेंस का फॉर्मूला है, राइट। तो A is equal to K X C, K constant है, राइट। अब इसको हम अदर वे में देखें, ट्रांसमिटेंस फॉर्म में देखें तो दूसरा एक और फॉर्मूला निकल कर आता है और वो है absorbance is equal to minus logarithm of transmittance percentage, यानी कि T divide by hundred, total transmittance कितना हुआ। तो ये जो था ट्रांसमिटेंस के बेस पर था, ये क्या था, थिकनेस और कंसंट्रेशन के बेस पर था। दोनों का दोनों किसके इक्विवेलेंट है, एब्जॉर्बेंस के इक्विवेलेंट है। तो दोनों इक्वेशंस को अगर हम इक्वल रखें, ट्रांसमिटेंस कितना दे रखा है यहाँ स्टूडेंट्स, ट्रांसमिटेंस दे रखा है 20%, तो 20% दे रखा है तो ट्रांसमिटेंस की जगह हमने 20 रख दिया, minus logarithm of 20 divide by 100, right. अब इसको जब हमने सॉल्व करा तो सॉल्व करने के बाद में ट्वेंटी बाई वन हंड्रेड की वैल्यू आई वन बाई फाइव, या फिर इसको minus log one by formula आप जानते हैं, minus logarithm of A by B is equal to होता है, माइनस प्लस हो जाता है लॉगरिदम बी बाई ए। वही करा यहाँ पर फाइव बाई वन करा तो लॉग फाइव वैल्यू आ गई, ठीक है ना। लॉग फाइव की वैल्यू कितनी होती है, zero point six nine eight nine. आपको बताइए मैथमेटिक्स में आप सॉल्व कर चुके हैं लॉगरिदम के क्वेश्चन, ठीक है ना। तो ये लॉग फाइव की वैल्यू इतनी आ गई। ये किसकी वैल्यू आई स्टूडेंट्स, ए की, एब्जॉर्बेंस। अब एब्जॉर्बेंस इज इक्वल टू होता है by the Lambert Beer law के अकॉर्डिंग के एक्स सी, के क्या है इसमें कांस्टेंट है, ठीक है ना। तो ए इज इक्वल टू ये वैल्यू आई। अब ए के ए, ये, ये वाले इस वाले फॉर्मूले में minus A is equal to K X C, log five की वैल्यू यहां रख दिया आपने उठाकर, ठीक है ना। लॉग फाइव की वैल्यू कितनी आई थी, zero point zero, zero point six nine eight nine, तो एब्जॉर्बेंस की जगह ये रख दिया आपने, ठीक है ना, is equal to K X C. अब के की वैल्यू यहां पर दे रखी है, देखिए मोलर एब्जॉर्बेंस कॉफिशिएंट जो कि के है, स्मॉल के, ये वैल्यू दे रखी है ट्वेल्व थाउजेंड इंटू थिकनेस कितनी दे रखी, एक्स क्या है, थिकनेस है, यानी कि यहां से यहां तक की डिस्टेंस है वो कितनी है टू पॉइंट फाइव, तो टू पॉइंट फाइव यहां रख दिया आपने, इनटू कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन ही यहां से आपको निकालनी है स्टूडेंट। तो कंसंट्रेशन बाकी सारी वैल्यूज आ गई है, ठीक है ना। कंसंट्रेशन इज इक्वल टू ये वैल्यू इधर आ गई, C is equal to क्या आ गया zero point six nine eight nine divided by twelve thousand into two point five. जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू निकल कर आएगी कंसंट्रेशन की two point three, three two nine into ten to the power minus five mole per centimetre cube, right. बहुत ही इजीली क्वेश्चन था। ये दो फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, ठीक है ना। दोनों लैम्बर्ट बियर लॉ के अकॉर्डिंग होते हैं, एक ट्रांसमिटेंस, एक एब्जॉर्बेंस और ट्रांसमिटेंस के वैल्यू को दिखाता है, कंपैरिजन दिखाता है, दूसरा कंसंट्रेशन और थिकनेस के बेस पर। तो यहाँ पर ये न्यूमेरिकल सिंपल सा था जो आपको बताया गया है। अब थर्ड क्वेश्चन है analysis the effect of polar solvent on pi to pi star transition in acetone, ठीक है ना। एसीटोन <clears throat> जो कि ऑर्गेनिक केमिकल है स्टूडेंट्स, एसीटोन अगर हम किसी सॉल्वेंट के अंदर डालते हैं, सॉल्वेंट का मतलब होता है कि एसीटोन सॉल्यूट का काम करेगा, ठीक है ना। तो एसीटोन सॉल्यूट का काम करेगा, तो यहां पर पोलर सॉल्वेंट के अंदर अगर एसीटोन को रखते हैं और उसको हम स्पेक्ट्रोस्कोपिकल टेक्निक के थ्रू एनालाइज करते हैं, ठीक है ना। सॉल्वेंट लिया, उसमें एसीटोन को मिक्स करा, तो acetone work as a solute, तो सॉल्यूट एसीटोन होगा और सॉल्वेंट पोलर सॉल्वेंट कोई भी हो सकता है। पोलर सॉल्वेंट का मतलब होता है जैसे कि वाटर भी एक पोलर सॉल्वेंट होता है, राइट, जिसके अंदर पोलरिटी होती है, प्लस माइनस चार्ज होता है। इसी तरह से पोलर सॉल्वेंट इथाइल अल्कोहल भी क्या होता है, अल्कोहल भी पोलर सॉल्वेंट की तरह से काम करता है, हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू ये क्या होता है, सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल क्या होते हैं, जुड़े हुए होते हैं। तो पोलर सॉल्वेंट्स लाइक अल्कोहल। अब इसमें क्वेश्चन क्या है पहले ये समझना है आपको, एनालाइज द इफेक्ट, क्या इफेक्ट होगा।
आ, पोलर सॉल्वेंट का। अगर हम एसीटोन को मिक्स करते हैं किसके अंदर, पोलर सॉल्वेंट में, तो वहाँ पर pi to pi star transition पर क्या इफेक्ट होगा। Pi to pi star, star transition जो कि इलेक्ट्रॉन एक्साइटेशन का एक एग्जाम्पल है। एसीटोन का फॉर्मूला स्टूडेंट्स क्या होता है, C H three C O C H three, यानी कि C double bond O C H three C H three, ये एसीटोन है, राइट। इसमें पाई बॉन्ड प्रेजेंट आपको दिखाई दे रहा है, पाई बॉन्ड है। यहां पर अगर हम इलेक्ट्रॉनिक एक्साइटेशन देखें तो इलेक्ट्रॉनिक एक्साइटेशन कितने होंगे इसमें, देखिए पाई बॉन्ड है, इसमें ऑक्सीजन पर लॉन पेयर भी प्रेजेंट होगा, यानी कि नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स भी प्रेजेंट है जो कि नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के अंदर होंगे। पाई बॉन्ड प्रेजेंट है स्टूडेंट्स यहां पर, तो पाई बॉन्ड प्रेजेंट है तो क्या होगा, pi to pi star electronic transition भी यहां पर पॉसिबल है। तो इसमें जो इलेक्ट्रॉनिक एक्साइटेशन होगा वो पाई टू पाई स्टार होगा और N to pi star electronic transition होगा। तो यहां पर इलेक्ट्रॉनिक एक्साइटेशन यानी कि अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोस्कोपिकल टेक्निक में pi to pi star transition पर क्या इफेक्ट होगा, ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन को समझना जरूरी है, तभी इसका आंसर आप परफेक्टली दे पाएंगे। अब इस एसीटोन को अगर हम किसी पोलर सॉल्वेंट के अंदर हम रखते हैं तो वहां पर pi to pi star electronic transition होना है, ठीक है ना। जब रेडिएशन इस पर डालेंगे, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन इस पर डालेंगे, सुटेबल अल्ट्रावायलेट यूवी रेडिएशन इस पर डालेंगे एसीटोन पर, तो यहां पर pi to pi star electronic transition होगा। अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को ये एब्जॉर्ब करेगा और pi to pi star electronic transition ये प्रेजेंट करेगा। तो pi to pi star electronic transition पर क्या इफेक्ट होगा, ये क्वेश्चन है स्टूडेंट। देखिए अब इसका आंसर कैसे देंगे हम। एक्चुअली क्या होता है कि सॉल्वेंट का डायरेक्ट इफेक्ट होता है ऑर्गेनिक केमिकल पर, सॉल्यूट पर। अगर उसमें उसे डिसॉल्व करेंगे हम और हम यूवी स्पेक्ट्रा लेंगे, राइट, तो यहां पर क्या होता है, पोलर सॉल्वेंट जैसे कि अल्कोहल है, can strongly interact with the solute, solute से स्ट्रांगली इंटरेक्शन शो करता है। तो पोलर सॉल्यूट में uh, क्या हो जाता है, हाइड्रोजन बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं और वो क्या होता है, सॉल्यूट के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उससे स्ट्रांगली बॉन्ड बना लेता है। जैसे कि सॉल्यूट क्या है, एसीटोन है, molecule through strong dipole dipole interaction होगा, राइट, या फिर हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेगा। यानी कि अल्कोहल के अंदर अगर हम एसीटोन को मिलाते हैं तो क्या होगा, अल्कोहल के मॉलिक्यूल एसीटोन से या तो डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन के साथ में कनेक्टेड हो जाएंगे या फिर हाइड्रोजन बॉन्डिंग के थ्रू क्या हो जाएंगे, ये कनेक्टेड हो जाएंगे, यानी कि बना लेते हैं, बॉन्ड बना लेते हैं। अब इससे क्या होगा, this interaction can lead to solvation of solute. इस इंटरेक्शन से क्या होगा, सॉल्वेशन का केस निकल कर आएगा सॉल्यूट के साथ में, जो कि एसीटोन के साथ में बनाएगा, which affect the energy of the transition. अब एनर्जी ऑफ द ट्रांजिशन पर इफेक्ट करेगा, कैसे करेगा भाई स्टूडेंट्स? ट्रांजिशन होगा, ठीक है ना, ट्रांजिशन इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन होगा तो उसकी एनर्जी पर इफेक्ट होगा, यानी कि वो कितनी एनर-, उसकी एनर्जी डाउन होगी या फिर लो होगी, इस पर इफेक्ट होगा। This interaction can lead to the solvation of solute like acetone which affect the energy of the transition. Clear हो गया? सो the absorption, uh, wavelength, absorption wavelength का मतलब होता है अल्ट्रावायलेट रेडिएशन डाली, एसीटोन इसके अंदर है जो कि अल्कोहल के साथ में मिक्सअप करके मिलाया गया है, ठीक है ना। तो इससे क्या होगा, एब्जॉर्प्शन जो होना था अल्ट्रावायलेट रेडिएशन कितनी एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा, एब्जॉर्ब करने के बाद में pi to pi star electronic transition ये प्रेजेंट करेगा, तो इसकी एनर्जी पर इफेक्ट होगा, ठीक है ना। ये एनर्जी कैसे चेंज होगी, molecule changes with the polarity of the solvent, right. Wavelength, absorption wavelength of the molecule change, absorption wavelength change हो जाएगा पोलैरिटी की वजह से of the solvent. In the case of transition, right, the absorption wavelength usually shift to longer wavelength. Absorption wavelength जो होगा, यानी कि एब्जॉर्ब जो करेगा अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, ये लॉन्गर वेवलेंथ की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, यानी कि रेड शिफ्ट प्रेजेंट होगी। लॉन्गर वेवलेंथ की तरफ शिफ्ट कैसे होगा स्टूडेंट्स? ये जो एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम निकल कर आता है यूवी स्पेक्ट्रा में, लैम्डा मैक्स की वैल्यू यहां पर लेते हैं, तो ये जो एब्जॉर्प्शन वेवलेंथ होता है ये क्या होता है, लॉन्गर वेवलेंथ की तरफ शिफ्ट हो जाता है स्टूडेंट्स। लॉन्गर वेवलेंथ यानी कि रेड शिफ्ट देता है, राइट, ये इफेक्ट होगा। समझ में आ गया स्टूडेंट्स? सॉल्वेशन इफेक्ट की वजह से ये चीज होगी। अगर हम किसी ऑर्गेनिक केमिकल को सॉल्वेंट के अंदर मिक्स करते हैं, राइट, तो यहां पर pi to pi star electronic transition जो होगा वो लॉन्गर वेवलेंथ की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, यानी कि रेड शिफ्ट देगा, ठीक है ना, एक्चुअल शिफ्ट नहीं देगा। तो ये क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट आता है फोर्थ क्वेश्चन, फर्स्ट का डी पार्ट, उसमें एक न्यूमेरिकल दिया हुआ है स्टूडेंट्स। न्यूमेरिकल क्या है? नर्न्स्ट इक्वेशंस का न्यूमेरिकल। एक्चुअल में नर्न्स्ट इक्वेशंस जो है आपके सिलेबस में नहीं रखी गई है इस बार, बी ए एस वाले कोड में Engineering Chemistry में नर्न्स्ट इक्वेशंस को बाहर निकाल दिया, लेकिन कभी-कभी ये क्वेश्चन आ जाते हैं जो कि विदाउट, अ, सिलेबस भी होते हैं। तो इसमें से ये क्वेश्चन जो है एक ऐसा क्वेश्चन है नर्न्स्ट इक्वेशंस का है, दे दिया गया है, क्योंकि नर्न्स्ट इक्वेशंस इंपॉर्टेंट भी है, वैसे भी है, न्यूमेरिकल आ भी जाता है, ठीक है ना। तो इसमें नर्न्स्ट इक्वेशंस का क्या क्वेश्चन है, calculate the EMF of the cell. EMF of the cell calculate करना है। If the standard EMF of the cell is 1.54 Volt. Standard EMF of the cell दे रखा है, आ, उसकी वैल्यू कितनी है, 1.54 वोल्ट दे रखा है। Write the cell reaction also, cell reaction भी लिखना है। यहाँ पर सेल का, अ, रिप्रेजेंटेशन दे रखा है। सेल रिप्रेजेंटेशन क्या दे रखा है, जिंक रॉड है और सिल्वर रॉड, ठीक है ना। जिंक और सिल्वर इलेक्ट्रोड्स यहाँ पर प्रेजेंट है। जिंक जो है Z N two positive, अ, Z N two positive में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है ना, जिसकी मोलरिटी कितनी है, 0.2 मोलर है। अब डबल <clears throat> लाइन रिप्रेजेंट कर रही है साल्ट ब्रिज को, तो यहां पर साल्ट ब्रिज का भी ऑप्शन है। अब सिल्वर जो है, सिल्वर 1 पॉजिटिव सिल्वर सॉलिड में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है ना, और टेम्परेचर कितना है, 25 डिग्री सेंटीग्रेड। तो यहां पर सबसे पहले आपको ये देखना है कि सेल रिएक्शन हम कैसे बनाएं, ठीक है ना। यहां पर आपको सबसे पहले ये देखना है कि सेल रिएक्शन कैसे लिखें। तो यहां पर ये फर्स्ट हाफ सेल रिएक्शन हो गई, ये second half cell reaction. Electron का रिलीजन यहां से पता चल रहा है, इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, रिलीज हो रहा है। जिंक सॉलिड है, Zn टू पॉजिटिव में कन्वर्ट हो रहा है। इलेक्ट्रॉन का बाहर निकलना कहलाता है एनोडिक रिएक्शन, यानी कि एनोड। इलेक्ट्रॉन का एक्सेप्शन सिल्वर पॉजिटिव से सिल्वर में कन्वर्ट हो रहा है, तो यहां पर क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन का एक्सेप्शन हो रहा है। तो ये सेकंड हाफ सेल है, ये फर्स्ट हाफ सेल हो गया, ये सेकंड हाफ सेल हो गया, ठीक है ना। यहां पर आप अगर देखें तो जिंक जो है, जो कि सॉलिड है, ये किसमें कन्वर्ट हो रहा है, Zn टू पॉजिटिव एक्वस में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है ना। यहां पर इलेक्ट्रॉन का क्या हो रहा है, रिलीजन हो रहा है, इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहा है, तो ये इलेक्ट्रॉन के बाहर आने का केस है, ठीक है ना। दूसरा क्या है, सिल्वर इलेक्ट्रोड है, सिल्वर 1 पॉजिटिव, ठीक है ना, और इलेक्ट्रॉन इसमें जुड़ रहा है, सिल्वर सॉलिड में कन्वर्ट हो रहा है, तो यहां पर इलेक्ट्रॉन का जुड़ने का केस हो रहा है। तो एक ऑक्सीडेशन है, इलेक्ट्रॉन का निकलना ऑक्सीडेशन है, और इलेक्ट्रॉन का जुड़ना क्या होता है, रिडक्शन होता है। तो यहां पर दोनों, अ, कॉम्बिनेशन को हम देखते हैं, सेल, अ, इसको सॉल्व करते हैं, इस न्यूमेरिकल को कैसे सॉल्व करेंगे वो ध्यान से आपको देखना है। यहां पर फर्स्ट हाफ सेल रिएक्शन देखते हैं, ठीक है ना। एनोड को, एनोड कौन सा होगा और कैथोड कौन सा होगा, तो इलेक्ट्रॉन का रिलीजन एनोड पर होगा, इलेक्ट्रॉन का एक्सेप्शन कैथोड पर होगा, इतना आपको ध्यान रखना है। तो यहां पर at anode first half cell reaction यहां से निकल कर आएगी। कैसे आपको, अ, रिप्रेजेंट करना है, जिंक जो है सॉलिड फॉर्म में है, राइट, ये कन्वर्ट हो रहा है Zn टू पॉजिटिव एक्वस में, राइट, और दो इलेक्ट्रॉन का रिलीजन हो रहा है, बाहर निकल रहे हैं, तो ये क्या होगा, ऑक्सीडेशन का केस हो जाएगा, यानी कि ये फर्स्ट हाफ सेल रिएक्शन हो जाएगी। कैसी होगी, ये होगी आपकी फर्स्ट हाफ सेल रिएक्शन। अब सेकेंड हाफ सेल रिएक्शन कहां पर होगी, कैथोड पर होगी। एट कैथोड, कैथोड पर क्या होगी, सेकेंड हाफ cell reaction. Second half cell reaction क्या होगी? सिल्वर है स्टूडेंट्स, सिल्वर वन पॉजिटिव, देखें यहां पर सिल्वर वन पॉजिटिव किसमें कन्वर्ट हो रहा है? सिल्वर सॉलिड में। तो silver one positive aqueous convert हो रहा है, लेकिन इसमें इलेक्ट्रॉन का जुड़ना हो रहा है, ठीक है ना, is equal to silver solid. भाई एक पॉजिटिव आयंस है, ठीक है ना, यहां पर कोई आयन नहीं है, तो इसको बैलेंस करने के इलेक्ट्रॉन को आपको प्लस करना पड़ेगा। तो ये क्या हो गया? रिडक्शन प्रोसेस हो गया, ये सेकंड हाफ सेल रिएक्शन हो गई। तो दोनों हाफ सेल रिएक्शन यहां पर, सेल रिएक्शन निकालने को कहा था, सेल रिएक्शन निकाल दी। अब इसमें नेट सेल रिएक्शन अगर निकालनी है तो नेट सेल रिएक्शन भी इसको हम प्लस करके जोड़कर लिख सकते हैं, ठीक है ना। देखिए यहां पर दो इलेक्ट्रॉन है, यहां पर एक इलेक्ट्रॉन है, तो यहां पर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको पूरी रिएक्शन को टू से, और इस तरह से दो इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन से काट दे, दोनों को प्लस कर दे। Zinc solid plus two silver one positive aqueous is equal to Zn two positive aqueous plus two silver solid. तो ये नेट सेल रिएक्शन हो गई। अब इसी नेट सेल रिएक्शन पर आपको नर्न्स्ट इक्वेशंस अप्लाई करनी है इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए। तो एक तो सेल रिएक्शन आपने कैलकुलेट कर ली, अब नर्न्स्ट इक्वेशंस अप्लाई करते हैं और ईएमएफ ऑफ द सेल को यहां पर कैलकुलेट किया जाएगा, ठीक है ना। तो ईएमएफ ऑफ द सेल कैसे कैलकुलेट करेंगे स्टूडेंट्स, नर्न्स्ट इक्वेशंस क्या है, तो यहां पर नर्न्स्ट इक्वेशंस आपको बतानी है। नर्न्स्ट इक्वेशंस क्या है, using Nernst equations, Nernst equation, Nernst equations को यूज करेंगे। नर्न्स्ट इक्वेशंस क्या होती है students, EMF of the cell is equal to standard EMF of the cell plus minus 0.0591 divided by n logarithm of activity of the reactant and the product, यानी कि concentration of Zn2 positive to the silver 1 positive whole twice. यहां पर रिएक्शन देखनी पड़ेगी, देखिए रिएक्शन क्या थी, नेट सेल रिएक्शन क्या थी, उससे आपको पता चलेगा। यहां पर देखिए ये हो गया आपका क्या, प्रोडक्ट, और ये क्या हो गया आपका रिएक्टेंट। तो concentration of reactant divide by concentration of the, concentration of the reactant to the product. ये आपका रिएक्टेंट है और ये आपका प्रोडक्ट होगा।
तो concentration of the product divide by the concentration of the reactant, ये होता है नर्न्स्ट इक्वेशन। तो यहां से आपको बहुत ही क्लियरली पता चल जाएगा कि प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में यहां पर Z, Z N two positive दे रखा है, ठीक है ना, ये सिल्वर सॉलिड दे रखा है, तो सॉलिड की कंसंट्रेशन हमेशा 1 होती है, इतना ध्यान रखना पड़ेगा आपको। और यहां पर देखें जिंक सॉलिड दे रखा है, तो सॉलिड की कंसंट्रेशन 1 हो जाएगी। सिल्वर की कंसंट्रेशन यहां पर रिएक्टेंट की इंटू 2 दे रखा है, तो 2 को क्या हो, क्या हो जाएगा, ये पावर में चला जाता है, राइट। तो इसी तरह से concentration of the product divide by the concentration of the reactants, तो प्रोडक्ट एंड रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन होती है। अब ईएमएफ ऑफ द सेल कितना है students, EMF of the cell दे रखा है 1.54 into minus 0.0591। Number of electron कितने रिप्लेसमेंट हो रहा है, तो यहां से देखेंगे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने जा रहे हैं। देखिए, अ, यहां पर भी 2 पॉजिटिव चार्ज है, यहां पर भी 2 पॉजिटिव चार्ज है, तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हुआ कि 2 इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है। Logarithm of Zn2 positive concentration of the Zn2 positive to the silver 1 positive concentration, तो दोनों की कंसंट्रेशन आप रख दीजिए, 0.2 की कंसंट्रेशन है और सिल्वर की कंसंट्रेशन दे रखी है 0.02 होल ट्वाइस, राइट। कंसंट्रेशन यहां न्यूमेरिकल में ऑलरेडी दे रखी है, वो भी देख लीजिए। देखिए Zn2 positive की 0.2 मोलर है और सिल्वर की कितनी है, 0.02 मोलर है। जब इसको सॉल्व करेंगे 1.54 minus 0.059 divide by 2 into logarithm of, जब इसे सॉल्व करेंगे आप तो ये वैल्यूज जो है लॉगरिदम की ये आ जाएगी, आ, 0.2, 0.02 इंटू 0.02, राइट। इस पॉइंट को हटाकर इंटू 100 कर देंगे, इस पॉइंट को हटाकर भी इंटू 100 कर देंगे, इस पॉइंट को हटाकर इंटू 10 कर देंगे, राइट। एक जीरो से एक जीरो काट दो आप, राइट, 2 से 2 कैंसिल हो गया। तो यहां पर ये जो वैल्यूज आएंगी 1.54 into 0.0591 divide by 2, आ, ये वैल्यूज आ गई आपकी, उम, लॉग, यहां से इसे काट देंगे 50, 500, तो लॉग 500 और लॉग 500 की वैल्यूज आपको रख देंगे लॉग की वैल्यू हो जाएगी ये two point six nine eight nine. जब इसे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका zero point zero seven nine seven five और फाइनल आंसर आपका आ जाएगा वन पॉइंट फोर सिक्स वोल्ट। इस तरह से इसे सॉल्व कर लेना है। तो ये सिंपल सा था, नर्स्ट इक्वेशंस का क्वेश्चन था, न्यूमेरिकल था, जो कि सॉल्व करके आपको दिखाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है शॉर्ट में ही, what is the role of gypsum in cement manufacturing. Cement जब जो मैन्युफैक्चरिंग होती है, जब सीमेंट बनाया जाता है स्टूडेंट्स, तो उसमें मैन्युफैक्चरिंग के टाइम में जिप्सम का ऐड किया जाता है, यानी कि जिप्सम इसमें ऐड किया जाता है। जिप्सम का क्या रोल है, तो देखिए जिप्सम इसलिए मिलाया जाता है सीमेंट में ताकि जो बहुत तेजी से सीमेंट, जब सीमेंट में पानी मिलाया जाता है स्टूडेंट, तो वाटर जब आप सीमेंट में ऐड करते हैं तो क्या होता है, तेजी से रिएक्शन स्टार्ट होती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, उसमें से हीट बाहर आती है, हीट बाहर आती है और सीमेंट क्या होने लगता है, सेट होने लगता है। जब सीमेंट सेट होना शुरू हो जाता है तो सेट इतनी तेजी से होता है सीमेंट कि वो बहुत तेजी से जैसे सेट होता है तो क्या होता है, हीट बाहर आती है और तेजी से सेट होने की वजह से क्या हो जाता है, उसमें दरारें यानी कि क्रैक्स निकल कर आ जाते हैं, क्रैक्स बनना शुरू हो जाते हैं और क्रैक्स की वजह से क्या होता है, सीमेंट सही तरह से सेट तो हो जाता है लेकिन उसमें क्रैक्स आने की वजह से वो अपनी पूरी जो एक्टिविटी होती है वो शो नहीं कर पाता। तो यहां पर क्रैक्स ना हो, अगर हम इस जो सेटिंग एंड हार्डनिंग प्रोसेस को जो सीमेंट का शो कर रहा है उसको अगर हम स्लो कर दें, धीरे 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 सेट होगा सीमेंट को होने दें, तो क्या होगा, ये क्रैक्स नहीं आएंगे, दरारें नहीं आएंगी सीमेंट में। उसीलिए इसमें <clears throat> जो है जिप्सम को ऐड किया जाता है, ठीक है ना। जिप्सम को इसलिए ऐड किया जाता है, तो जिप्सम को इसलिए ऐड किया जाता है to slow down the setting and hardening process of cement, पहली चीज। दूसरा क्या होता है, जब अ, सीमेंट बनाया जाता है तो सीमेंट के जब बनते वक्त क्या होता है, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट बनकर तैयार होता है। इसमें ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट वो केमिकल होता है, वो इसमें कंपोजिशन एलिमेंट्स होता है सीमेंट के, आ, सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग के टाइम में सीमेंट में जो कंपोजिशन एलिमेंट्स बनकर तैयार होता है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट। अभी हम इसका पूरा कंप्लीट प्रोसेस भी बता देंगे। आ, ये क्या होता है, ये बहुत ही फास्ट रिएक्शन शो करता है। अगर इसकी रिएक्शन को हम स्लो कर दें तो क्या होगा, आसानी से सीमेंट क्या होगा, स्लो डाउन हो जाएगा, यानी कि सेटिंग प्रोसेस स्लो हो जाएगा। तो tri calcium aluminate C three A जो कि फास्ट रिएक्शन शो कर रहा है उसको स्लो डाउन कर देता है जिप्सम। जिप्सम इससे ऐड क्या हो जाता है, रिएक्शन कर जाता है। ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट का फॉर्मूला क्या है, three C A O A L two O three. Tri calcium aluminate के साथ में जब जिप्सम मिलाया जाता है, जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है, calcium sulphate dihydrate, C A S O four two H two O, ठीक है ना, ये मिलाया जाता है, ये इससे रिएक्शन करता है, रिएक्शन करने के बाद में ये इससे कॉम्प्लेक्स बना लेता है और इसके जो तेजी से ये जैसे कि ये डिवाइड हो रहा था, रिएक्शन शो कर रहा था और बहुत तेजी से एक्सोथर्मिक रिएक्शन को शो कर रहा था, तो ये क्या हो जाता है, स्लो कर देता है, अपनी रिएक्शन क्या कर देता है, स्लो कर देता है, इससे दरारें नहीं आती सीमेंट में। तो gypsum combined with C three A, C three A क्या हो गया, tri calcium aluminate to form calcium sulpho aluminate, calcium sulpho aluminate बना देता है, जिसकी वजह से जिप्सम जो है, जिप्सम की वजह से जो सीमेंट है वो धीरे धीरे सेट होगा, हार्ड धीरे धीरे होगा। इससे क्या होगा, एक्सोथर्मिक रिएक्शन स्लो डाउन हो जाएगी और क्रैक्स नहीं आएंगे सीमेंट्स में, इसलिए हम जिप्सम को मिलाते हैं सीमेंट में, ठीक है ना, ड्यूरिंग द मैन्युफैक्चरिंग। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक न्यूमेरिकल है, ठीक है ना, इसमें ये फ्यूल का न्यूमेरिकल है, फ्यूल जीसीवी निकालना है, कैलकुलेट जीसीवी। अब है क्या, अ सैंपल ऑफ कोल, कोल का सैंपल है, इसमें 60% तो कार्बन है और 33% ऑक्सीजन है, 6% हाइड्रोजन है और 0.5% सल्फर है, 2% नाइट्रोजन है एंड 3% ऐश है, ठीक है ना। ये सारी चीजें क्या है, कोल के सैंपल में दी गई है। जब सारी <clears throat> कंपोजिशन जो है <clears throat> कोल के अंदर परसेंटेज में दे रखा होता है, तो फिर दो, देखिए जीसीवी निकालने के दो फॉर्मूले होते हैं। दो फॉर्मूले कौन से, एक तो है बॉम्ब कैलोरीमेट्रिक मेथड में जो यूज किया जाता है वो फॉर्मूला है, और दूसरा जो है सेकंड फार्मूला ड्यूलॉन्ग्स फार्मूला मेथड है। तो यहां पर ड्यूलॉन्ग्स फार्मूला मेथड अप्लाई करना होगा इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए, ठीक है ना। ड्यूलॉन्ग्स फार्मूला मेथड में कब अप्लाई करते हैं स्टूडेंट, बहुत ध्यान रखना है आपको, जब सारे कंपोजिशन एलिमेंट्स परसेंटेज में दे रखे हैं, राइट, परसेंटेज में दे रखे हैं, तो हम क्या कौन सा फार्मूला अप्लाई करेंगे, ड्यूलॉन्ग्स फार्मूला मेथड हम अप्लाई करेंगे। यहां पर ड्यूलॉन्ग्स फार्मूला मेथड क्या होता है, वो ये है students, G C V is equal to one by one hundred into eight zero eight zero, जो कि कार्बन की कैलोरीफिक वैल्यू है, into carbon three four five double zero bracket में hydrogen minus oxygen divided by eight, ठीक है ना, three four five double zero hydrogen की कैलोरीफिक वैल्यूज है, और plus two two four zero into sulphur, sulphur की कैलोरीफिक वैल्यू टू टू फोर जीरो पर आ, आ, दी गई होती है। तो इसमें क्या क्या चीजें इसमें आपको दी हुई है फार्मूले में, अगर ये सारी चीजें दे रखी है तो आप फॉर्मूला आसानी से ये लगा सकते हैं और जीसी भी आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए का, कार्बन दे रखा है, यहाँ पर चेक करें कि कार्बन की क्या क्या परसेंटेज वैल्यू दे रखी है। यस दे रखी है, सिक्सटी परसेंट दे रखी है। यहाँ हाइड्रोजन दे रखा है, तो यहाँ चेक करें हाइड्रोजन की क्या दे रखी है परसेंटेज वैल्यू दे रखी है सिक्स परसेंट है। ऑक्सीजन दे रखा है, तो क्या देखिए ऑक्सीजन भी दे रखा है कि नहीं दे रखा है इसमें, तो यहाँ पर ऑक्सीजन की थर्टी थ्री परसेंट वैल्यू दे रखी है, तो ये भी है। और सल्फर दे रखा है, सल्फर भी दे रखा है यहाँ पर देखिए न्यूमेरिकल में जीरो पॉइंट फाइव परसेंट सल्फर दे रखा है। तो सारी चीजें दे रखी है। यहाँ नाइट्रोजन का कोई यूज नहीं हुआ और एश का कोई यूज नहीं हुआ, ठीक है ना। तो ये सारी वैल्यूज इसमें डायरेक्ट रखें और सॉल्व कर लें। तो सॉल्व कैसे करेंगे, वन बाई वन हंड्रेड सॉल्व करने का मेथड सिंपल सा है, सारी वैल्यूज को यहां पर फॉर्मूले में शिफ्ट कर दे। Eight zero eight zero into carbon, carbon कितना दे रखा है सिक्सटी परसेंट, परसेंटेज को ऑलरेडी हमने कन्वर्ट कर दिया इंटू डिवाइड बाय हंड्रेड में, plus three four five double zero into hydrogen, hydrogen कितना है सिक्स है, माइनस ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की परसेंटेज वैल्यू कितनी है thirty three, divide by eight, right, plus twenty two forty into sulphur, sulphur कितना दे रखा है जीरो पॉइंट फाइव परसेंट कैलोरी पर ग्राम में। ये वैल्यू किसमें आ जाएगी स्टूडेंट्स, कैलोरी पर ग्राम में आ जाएगी। अब यहां पर ये सारी वैल्यूज जब आपको दे रखी है तो वो सारी वैल्यूज हमने शिफ्ट कर दी, इसमें, इसमें रख दी और इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व कैसे करेंगे, one by one hundred into eight zero eight zero into sixty, eight zero eight zero into sixty को जब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा four eight four eight four eight four eight into four eight four eight zero plus three four five double zero six minus hydrogen. इसे सॉल्व करें पहले, इस ब्रैकेट को सॉल्व करना जरूरी है। इसे सॉल्व करना क्यों जरूरी है, क्योंकि पहले इसे सॉल्व नहीं करेंगे तो आंसर हमारा गलत आ सकता है, ठीक है ना। एलसीएम ले ले, eight forty eight minus thirty three plus, जब इसे सॉल्व करेंगे तो यह आ जाएगा, हाफ कर दें इसका, one one two zero, one by one hundred into four eight four eight zero three four five double zero into forty eight में से थर्टी थ्री माइनस करेंगे हम तो ये आ जाएगा fifteen, fifteen by eight plus eleven twenty. इसे सॉल्व करें आप, तो इसे सॉल्व जब करेंगे तो ये सब सॉल्यूशन जो निकल कर आएगा वो लास्ट में eleven forty two point एट सेवन कैलोरी पर ग्राम निकल कर आ जाएगा। तो ये जीसीवी इस तरह से आप कैलकुलेट कर लेंगे। कोई ज्यादा इतना हार्ड क्वेश्चन नहीं था स्टूडेंट्स। कार्बन की, हाइड्रोजन की, सल्फर की और ऑक्सीजन की ये सारी वैल्यूज दे रखी। कहीं कभी न्यूमेरिकल में क्या दिया हुआ होगा स्टूडेंट, ऑक्सीजन की परसेंटेज वैल्यू नहीं दे रखी होती है। तो जब आप कैसे करेंगे स्टूडेंट, जब आपको ये करना है कि जितनी भी परसेंटेज वैल्यू दे रखी है सबको पहले प्लस कर दे और फिर 100 में से माइनस कर देंगे तो ऑक्सीजन की आ जाएगी। कभी-कभी सल्फर की भी गायब कर देते हैं, तो सल्फर की गायब कर देंगे तो ऑक्सीजन की दे रखी होगी, तब भी ऐसी करना है आपको, सबको प्लस करना है और 100 में से माइनस करके सल्फर की परसेंटेज निकाल लेंगे, तो फिर इसकी वैल्यूज निकाल कर यहाँ पुटअप कर देंगे और आप आसानी से सॉल्व कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जी, what do you understand by polymer blends? Polymer blends क्या है? तो ब्लेंड्स क्या होते हैं, पॉलीमर ब्लेंड्स क्या होते हैं? देखिए पॉलीमर ब्लेंड्स जो होता है प्योर पॉलीमर नहीं है, मिक्सचर ऑफ पॉलीमर्स है। दो पॉलीमर का ऐसा कॉम्बिनेशन, दो प्लास्टिक का ऐसा कॉम्बिनेशन जिनको हम मेल्ट करें, पिघलाएं, मेल्ट करने के बाद में इंटरमिक्स कर ले, एक दूसरे में इंटरमिक्स करने के बाद में एक नया पॉलीमर अगर <clears throat> एक न्यू पॉलीमर को जनरेट करते बनाते हैं, और जो नया पॉलीमर बनकर तैयार होता है वो पॉलीमर क्या होता है, उसके अंदर दोनों पॉलीमर <coughs> कंप्लीटली इंटरमिक्स हो जाते हैं। इंटरमिक्स होने के बाद में न्यू पॉलीमर बनकर तैयार होता है और उस नए पॉलीमर को कहते हैं पॉलीमर ब्लेंड्स। तो polymer blends is a mixture of two or more than two polymer which are intermixed to each other in molten state to form a new polymer. ठीक है ना। तो polymer blends, how can you write the definition students? तो पॉलीमर ब्लेंड्स की डेफिनेशन कैसे लिखेंगे? Polymer blends, polymer blends is a mixture of two or more than two polymer intermix in molten state, molten state to form a new polymer which show its unique property, rather than, rather than its constituents, constituents polymer. ठीक है, तो polymer blends is a mixture of two और more than two polymer. Polymer blends जो होता है दो या दो से ज्यादा पॉलीमर का मिक्सचर होता है जो कि मेल्ट करके पिघलाकर एक दूसरे में इंटरमिक्स कर देते हैं, नया पॉलीमर बनकर तैयार होता है। जैसे कि दो प्लास्टिक ले लिया आपने, एक रेड कलर का एक ब्लू कलर का, ठीक है ना, दोनों का इंटरमिक्स करा, मेल्ट करने के बाद में पिघलाकर एक दूसरे में इंटरमिक्स कर देते हैं और एक नया पॉलीमर जब बनकर तैयार होता है तो उसका कलर जो होता है ना तो रेड रहता है ना ही ब्लू रहता है, राइट। तो वो क्या होता है, अपनी प्रॉपर्टी शो करता है, ठीक है ना। एक बहुत स्ट्रांग है, एक वीक है, लेकिन बनने वाला पॉलीमर ना तो उतना स्ट्रांग रह जाता है ना ही उतना वीक रह जाता है। तो नया पॉलीमर जो होता है अपनी प्रॉपर्टी शो करेगा, अपनी यूनिक प्रॉपर्टी शो करेगा, वो प्रॉपर्टी शो नहीं करेगा जिससे वो मिलकर बना है, राइट। जैसे कि ए पॉलीमर और बी पॉलीमर बन गया सी पॉलीमर, ये भी पॉलीमर है, ये भी पॉलीमर होगा, ये भी मेल्ट करके मेल्ट किया जाएगा, ये भी मेल्ट किया जाएगा, ठीक है ना। और बनने वाला पॉलीमर जो होगा पॉलीमर ब्लेंड्स होगा, राइट। तो what do you mean understand by the polymer blends, clear हो गया होगा स्टूडेंट्स। जैसे कि इसका एक, एक एग्जांपल हम ले सकते हैं, ABS plastic, one of the best examples, ABS plastic इसका एग्जांपल है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए यहां पर जो है ये सारे क्वेश्चन जो है, अ, शॉर्ट क्वेश्चन खत्म होते हैं। कितने शॉर्ट क्वेश्चन थे देखिए, अ, ए फिर बी फिर सी तीन, फिर डी चार, ई पांच, एफ छह और ये जी सात। तो सेवन क्वेश्चन जो आते हैं टू मार्क्स के होते हैं। तो टू मार्क्स के सेवन क्वेश्चन का मतलब हो गया फोर्टीन क्वेश्चन, अ, यानी कि फोर्टीन नंबर का ए सेक्शन आपका ये कंप्लीट हुआ। अब सेकंड सेक्शन जो होता है वो स्टार्ट होता है starting from the second question. <coughs> Second question में, अ, यानी कि सेकंड सेक्शन में, सेक्शन बी में टोटल फाइव क्वेश्चन होंगे, टोटल फाइव क्वेश्चंस आएंगे and each question carry seven marks. हर एक क्वेश्चन के जो सेवन मार्क्स होंगे और आपको कोई तीन अटेम्प्ट करने होंगे। यहां पर दो क्वेश्चन की आपको चॉइस मिलेगी, ठीक है ना। तो पांच क्वेश्चन में से दो क्वेश्चन की आपको चॉइस मिलेगी, राइट, और तीन क्वेश्चन आपको करने होंगे। तो पहला क्वेश्चन क्या आया था, अ, बी एस वन जीरो टू में सेमेस्टर सेकंड में, 2023 और 24 के क्वेश्चन पेपर में पहला क्वेश्चन था लॉन्ग क्वेश्चन, यहां से स्टार्ट होते हैं सेक्शन बी से। ये बहुत ही अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो फर्स्ट यूनिट का है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम का, राइट। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम आपको ड्रॉ करना है ऑक्सीजन का और एनओ का, O2 और NO molecule, calculate their bond order, उनका बॉन्ड ऑर्डर निकालना है और उनका मैग्नेटिक बिहेवियर भी आपको डिस्कशन करना है, यानी कि मैग्नेटिक बिहेवियर कैसा होगा और बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा, ये सारी चीजें आपको निकालनी है। तो कैसे करेंगे हम इसको, देखिए मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम कैसे ड्रॉ करते हैं। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के बेस पर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम को ड्रॉ किया जाता है। वन बाई वन पहले ऑक्सीजन का ड्रॉ करना बताते हैं, फिर एनओ का बताते हैं। तो सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन का। Molecular orbital diagram, molecular orbital diagram of O2 start करते हैं फ्रॉम O2 ऑक्सीजन मॉलिक्यूल से। जब भी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम ड्रॉ करने को आता है तो उस मॉलिक्यूल को बहुत ध्यान से आपको देखना है कि कौन सा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम को ड्रॉ करना है, और ये देखते हैं कि क्या वो <clears throat> ऐसा एटम है जिसमें सिमिलर एटम, ऐसा मॉलिक्यूल है जिसमें सिमिलर एटम कंबाइंड हो रहे हैं या डिसिमिलर है, यानी कि हेट्रोजीनियस है या होमोजीनियस है, ठीक है ना। तो ये O2 में क्या है, O2 को हम अलग-अलग करके लिख लेते हैं, यानी कि oxygen and oxygen, right. Oxygen में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो स्टूडेंट्स एक ऑक्सीजन में 8 इलेक्ट्रॉन होते हैं और इसमें भी कितने हो गए, 8। इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, ये 8 इलेक्ट्रॉन एसपीडीएफ में कहां पर प्रेजेंट होंगे, तो 8 इलेक्ट्रॉन को हम देखते हैं, पहले 2 इलेक्ट्रॉन किसमें होंगे, वन एस टू में, फिर किसमें आएंगे, टू एस टू में, और फिर 2 और 2 4, बाकी कितने बच्चे, 4 इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो पी ऑर्बिटल में आएंगे। इसी तरह से यहां पर one S two, two S two and two P four. Orbitals में इसको कैसे अरेंज करेंगे, हुंड्स रूल के अकॉर्डिंग पहले वन एस में 2 इलेक्ट्रॉन आएंगे, राइट, टू एस में 2 इलेक्ट्रॉन्स एंड टू पी में जिसमें 3 ऑर्बिटल्स होते हैं, पहले वन वन करके फिल करेंगे और फिर जो 8 इलेक्ट्रॉन होगा वो पेयर अप हो जाएगा, यानी कि टू पी ऑर्बिटल इस तरह से होता है, two P X, two P Y and two P Z. इसी तरह से यहां पर भी वन एस में 2 इलेक्ट्रॉन्स, टू एस में 2 इलेक्ट्रॉन और टू पी में 4 electron, 1 2 3 and 4, one S, two S and two P, ठीक है ना। ये होमोन्यूक्लियर डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल है स्टूडेंट्स। अब यहां पर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम आपको ड्रॉ करना होगा। टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट करें इसके, तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स आर, पहले ऑक्सीजन में 8 इलेक्ट्रॉन, दूसरे में 8, then the total sum up 16 electrons. तो 16 इलेक्ट्रॉन्स जो है ये कहां लाई करेंगे? देखिए एटम और एटम जब आपस में कंबाइंड होते हैं मॉलिक्यूल जनरेट होता है। मॉलिक्यूल में जो इलेक्ट्रॉन्स लाई करते हैं वो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स में लाई करेंगे, ठीक है ना। एटम्स में एटॉमिक ऑर्बिटल में लाई करते हैं, मॉलिक्यूल्स में मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में लाई करते हैं। तो यहां पर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन्स जो आपको शो करने हैं वो 16 इलेक्ट्रॉन्स शो करने, और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसा होगा, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन शो करें, ये बहुत जरूरी है। 16 इलेक्ट्रॉन्स को आपको शो करना है इन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स में। पहले दो इलेक्ट्रॉन सिग्मा वन एस में आएंगे, देन आफ्टर इसका एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल आ जाएगा सिग्मा स्टार वन एस, फिर सिग्मा टू एस में आएंगे दो इलेक्ट्रॉन, फिर सिग्मा स्टार टू एस, ठीक है ना। इसी तरह से 8 इलेक्ट्रॉन, 8 इलेक्ट्रॉन तो इसी तरह से सब में फिल करने हैं आपको। लेकिन नाइन्थ इलेक्ट्रॉन जब एंटर करेंगे तो यहां पर एक कंडीशन है। कंडीशन क्या होगी? कंडीशन यह है कि अगर 14 इलेक्ट्रॉन्स हैं टोटल एक मॉलिक्यूल में, अगर 14 इलेक्ट्रॉन्स है स्टूडेंट्स, तो अगर 14 इलेक्ट्रॉन्स हैं तो 8 के बाद में नाइन्थ इलेक्ट्रॉन जब एंटर करेंगे तो वो pi two P Y, pi two P Y में एंटर करना है, ठीक है ना। और अगर 14 से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है यानी कि 15 है, तो फिर इलेक्ट्रॉन आपको जो एंटर करना होगा वो सिग्मा टू पी एक्स में, ठीक है ना। 9 और टेंथ इलेक्ट्रॉन किसमें आएगा? सिग्मा टू पी एक्स में, फिर पाई टू पी वाई में आएगा और फिर पाई टू पी जेड। बस ये ध्यान रखना है आपको। ऑक्सीजन के केस में ninth electron sigma two P X में लाई करेंगे। जो एक्सिस का नोटेशन हम ले रहे हैं, बहुत सारी बुक्स में एक्सिस का नोटेशन डिफरेंट हो सकता है। एक्स एक्सिस यहां है, वाई एक्सिस इधर है और जेड एक्सिस इधर है, यानी कि टू पी एक्स और two P X sigma two P X को जनरेट करेगा, ठीक है ना। सिग्मा बॉन्ड बनाएगा, पाई बॉन्ड नहीं बनाएगा। टू पी वाई और टू पी वाई जो है पाई बॉन्ड बनाएगा, यानी कि पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाएगा। इसी तरह से टू पी जेड और टू पी जेड भी पाई बॉन्ड बनाएगा, इसी और यानी कि पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को जनरेट करेगा। देन आफ्टर जब ये फिल करेंगे तो फिर ये bonding, anti bonding, bonding, anti bonding, ये सारे बॉन्डिंग हो गए टू पी के। अब इसके एंटी बॉन्डिंग स्टार्ट करेंगे, pi star two P Y, pi star two P Z. अब इलेक्ट्रॉन्स को काउंट करें, two and two four, two six, two eight, two ten, ten, eleven, twelve, thirteen and fourteen, इस तरह से दो दो इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएंगे। 14 इलेक्ट्रॉन यहां फिल कर देंगे, फिफ्टींथ इलेक्ट्रॉन यहां आएगा और 16 इलेक्ट्रॉन यहां आएगा, तो इस तरह से वन वन इलेक्ट्रॉन यहां आ जाएंगे।
राइट। 16 इलेक्ट्रॉन्स आप फिल कर दें और 17 और 18 इलेक्ट्रॉन तो इसमें है ही नहीं, यानी कि लास्ट में सिग्मा टू पी एक्स का जो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होगा sigma star two P x, वो क्या हो जाएगा, खाली रह जाएगा। तो इस तरह से ये इलेक्ट्रॉन्स आपने <clears throat> यहां भर लेंगे। अब इसका मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम को जनरेट करते हैं, starting from the bottom end to the upward side, oxygen and oxygen, right. सबसे पहले क्योंकि होमोन्यूक्लियर डाइटॉमिक मॉलिक्यूल है तो इसके एटॉमिक ऑर्बिटल बिल्कुल एक दूसरे के आमने सामने आप बनाएंगे, बिल्कुल भी शिफ्टिंग नहीं करनी। तो यहां पर वन एस एटॉमिक ऑर्बिटल और ये हो गया आपका वन एस एटॉमिक ऑर्बिटल, बिल्कुल आमने सामने बनाना है। दो इलेक्ट्रॉन इसमें थे और दो इलेक्ट्रॉन यहां थे, one s atomic orbital, one s electron. जब इसकी ओवरलैपिंग कराएंगे आप तो ये इस तरह से एटॉमिक ऑर्बिटल्स जो हैं, एटॉमिक ऑर्बिटल्स, ये भी एटॉमिक ऑर्बिटल होगा और जो बीच में बनाएंगे आप ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होंगे। देखिए वन एस और वन एस की ओवरलैपिंग से सिग्मा वन एस और सिग्मा स्टार वन एस होंगे। दो दो इलेक्ट्रॉन्स यहां जाएंगे, दो इलेक्ट्रॉन्स यहां जाएंगे। जितने एटॉमिक ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उतने ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन्स होंगे। और ये हो जाएगा सिग्मा वन एस और ये हो जाएगा सिग्मा स्टार वन एस, ठीक है ना। दीज आर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स. तो यहां से हमने सिग्मा वन एस और सिग्मा स्टार वन एस को जनरेट कर लिया। अब सिग्मा टू एस और सिग्मा स्टार टू एस जो कि बनेंगे टू एस और टू एस से। दो इलेक्ट्रॉन यहाँ है, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ है, इसकी ओवरलैपिंग कराएंगे आप तो ये जनरेट हो जाएंगे sigma two s and sigma star two s. इस तरह से दो इलेक्ट्रॉन यहाँ गए, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ गए, राइट। अब two p and two p, next level आता है टू पी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, बिल्कुल आमने सामने आपको जनरेट करना है two p and two p. How many electrons are present in two p? तो दो और दो चार, टोटल आठ होते हैं, तो चार पांच छह सात और आठ। इसी तरह से इसमें पांच छह सात और ये आठ, इसकी ओवरलैपिंग जब होगी तो न्यू ऑर्बिटल जनरेट होंगे जिसे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कहेंगे। पहला देखिए ये आपने जनरेट कर लिया sigma one s, sigma star one s, फिर सिग्मा टू एस, फिर sigma star two s, then after sigma two p x, ये आ जाएगा आपका सिग्मा टू पी। इसे देखते जाना है और बनाते जाना है। दो इलेक्ट्रॉन यहां आ गए, इसी तरह से यहां पर दो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल एक साथ लिखने हैं क्योंकि pi two p y and pi two p z में दो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं।
पाई टू पी वाई, ये वाला पाई टू पी वाई हो जाएगा और ये वाला पाई टू पी जेड हो जाएगा। फिर इसके एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ऊपर बनाने हैं आपको, pi star two P Y, pi star two P Z. एक एक इलेक्ट्रॉन अनपेयर यहां शो करना है। देखिए एक एक इलेक्ट्रॉन यहां पर अनपेयर है, राइट। और फिर लास्ट में sigma star two P X क्या हो जाएगा, खाली रह जाएगा, ठीक है। एक लंबी सी लाइन आप ड्रॉ करेंगे और एनर्जी लाइन क्या कहते हैं इसको, राइट। इसका बॉन्ड ऑर्डर निकालें आप, bond order is equal to total number of bonding electron, total number of anti bonding electron divided by two. Total number of the bonding electron bonding molecular orbital में दीज आर बीएमओ और ये एएमओ होते हैं, ठीक है ना। बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन है, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन है, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल वो है जिसमें स्टार नहीं बना हुआ। देखिए दो और दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस, यहां पर इस तरह से कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए, टेन। और एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन कितने हैं, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हैं, डिवाइडेड बाय टू, तो फोर डिवाइडेड बाय टू फोर टू। इस तरह से ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में क्या होगा, डबल बॉन्ड होगा, राइट। मैग्नेटिक बिहेवियर इसका क्या होगा, मैग्नेटिक बिहेवियर, जब बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स जो बीच में ड्रॉ कर रखे हैं हमने स्टूडेंट्स, इसमें सारे इलेक्ट्रॉन्स जो हैं, ऑल द इलेक्ट्रॉन्स, अगर सारे इलेक्ट्रॉन्स सारे पेयर्ड है, पेयर्ड का मतलब होता है जोड़े में, एक बॉन्डिंग एक, आ, इस तरह से होगा और एक इस तरह से होगा। अगर सारे पेयर्ड है तो वो कहलाएगा, वो मॉलिक्यूल को हम कहेंगे डायमैग्नेटिक। अगर एक भी अनपेयर इलेक्ट्रॉन से, यहां पर देखिए two electrons are unpaired, two electrons are unpaired, दो इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर है तो ये क्या होगा, अनपेयर होगा तो क्या होगा, पैरामैग्नेटिक होगा। लेकिन दो इलेक्ट्रॉन है तो क्या होगा, हाईली पैरामैग्नेटिक, हाईली, ये होगा highly paramagnetic, right, highly paramagnetic होगा due to two electrons are unpaired, right. अब ये तो था कौन सा है, ऑक्सीजन का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम। नेक्स्ट आता है एनओ का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम, एनओ।
एनओ का भी इसी तरह से बनाएंगे, एन नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन। तो नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन, नाइट्रोजन में टोटल सेवन इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन में एट इलेक्ट्रॉन। हेटेरोन्यूक्लियर डायटोमिक मॉलिक्यूल है। इसे बनाने के लिए थोड़ा सा हमें डिफरेंट मेथड का यूज करना पड़ेगा। सेवन इलेक्ट्रॉन्स को शो करेंगे हम, one S two, two S two and two P three. इसी तरह से एट इलेक्ट्रॉन को one S two, two S two and two P four. Total electrons कितने हो गए स्टूडेंट्स? एक में सेवन है, एक में एट है, तो टोटल कितने हो गए? फिफ्टीन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें हम, फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन को शो करना है, फोर्टीन से ज्यादा है तो फिर उसी तरह से आपको फिल करना है जैसे कि ऑक्सीजन में करे थे, ठीक है ना। First two electron sigma one S, second two electron sigma star one S, फिर sigma two S, then after sigma star two S, इस तरह से फिर आएगा sigma two P X, then after pi two P Y, pi two P Z, दो और दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन एंड फोर्टीन, इस तरह से दो दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ आ जाएंगे। Then after pi star two P Y, pi star two P Z, one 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 electron यहाँ होंगे और यहाँ हो जाएंगे जीरो, और लास्ट में sigma star two P X vacant रह जाएगा, खाली रह जाएगा, ठीक है। नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन दोनों क्या है, कैसे हैं, हेटेरोन्यूक्लियर है, यानी कि ये, ये मॉलिक्यूल कैसा होगा, हेटेरोन्यूक्लियर होगा। इनके एटॉमिक ऑर्बिटल ठीक है एक दूसरे सामने नहीं लिखेंगे बल्कि ऊपर नीचे कर देंगे इनके एटॉमिक ऑर्बिटल। जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है उसके जो एटॉमिक ऑर्बिटल है वो स्लाइटली डाउन कर देंगे इन एनर्जी, नीचे की तरफ कर देंगे। तो वन एस एक्चुअल में यहां होने चाहिए थे एटॉमिक ऑर्बिटल ऑक्सीजन के, लेकिन ये थोड़ा सा स्लाइटली डाउन कर देंगे एनर्जी में। दो दो इलेक्ट्रॉन्स यहां पर हैं, थोड़ा सा स्लाइटली हमने डाउन कर दिया, ये जरूरी है करना स्टूडेंट, नहीं तो गलत हो जाएगा आपका एग्जाम में। सिग्मा वन एस और सिग्मा स्टार वन एस, बस यही चेंज है का molecular orbital diagram heteronuclear diatomic molecule का जब आप जनरेट करेंगे। फिर टू एस का बनाएंगे, यहां नहीं करना, थोड़ा स्लाइटली डाउन कर देंगे एनर्जी में। ये सिग्मा टू एस और सिग्मा स्टार टू एस, दो इलेक्ट्रॉन यहां पर शो करें और दो ही इलेक्ट्रॉन यहां शो करें। देखिए सिग्मा वन एस और सिग्मा स्टार वन एस, यहां सिग्मा वन एस और सिग्मा स्टार वन एस, फिर sigma two S, sigma star two S यहां आ गया। अब टू पी का बनाएंगे आप, ये भी एनर्जी में डाउन कर देना है आपको।
राइट। पहला क्या है, सिग्मा टू पी एक्स है, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ शो करना है, वन टू थ्री, और यहाँ कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, चार, वन टू थ्री एंड फोर। तो ये टू पी हो गया, ये टू पी हो गया, और ये सिग्मा टू पी एक्स। फिर दो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल एक साथ हैं, दोनों फील्ड है, pi two P Y, pi two P Y, और ये हो जाएगा पाई टू पी जेड। फिर इसके एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल यहाँ बना देंगे आप, राइट। एक ही इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर है, pi star two P Y में, pi star two P Z क्या हो जाएगा, खाली रह जाएगा, और लास्ट में sigma star two P X vacant रह जाएगा, खाली रह जाएगा। तो ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बन गया किसका, एनओ का। बॉन्ड ऑर्डर निकालें इसका, bond order N N B minus N A by two. Total bonding electron कितने होंगे इसमें, टेन, एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन फाइव होंगे, divide by two, five divided by two, two point five. Magnetic behaviour इसका निकालें, मैग्नेटिक बिहेवियर ये भी कैसा होगा, पैरामैग्नेटिक होगा, राइट। तो इस तरह से एनओ का बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल यहां बना दिया हमने। ये क्वेश्चन हुआ आपका कंप्लीट। नेक्स्ट आता है सेकंड क्वेश्चन आता है, अ, बी पार्ट का, इसे कैसे सॉल्व करना है। तो student second question B part का, सेकंड क्वेश्चन बी सेक्शन का सेकंड क्वेश्चन है, illustrate the shielding and deshielding effect involve in NMR spectroscopy. देखिए एनएमआर स्पेक्ट्रल टेक्निक का ये क्वेश्चन है और इसमें एक न्यूमेरिकल भी दे रखा है, तो थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल का कॉम्बिनेशन है ये क्वेश्चन में। शील्डिंग और डीशील्डिंग इफेक्ट बताना है। In the P NMR spectrum, P NMR spectrum जो कि हाइड्रोजन एनएमआर स्पेक्ट्रा भी कहते हैं इसको, recorded as 293 kelvin an organic compound, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दे रखा है C three H seven N O, तीन कार्बन है, सात हाइड्रोजन है और एन नाइट्रोजन और ऑक्सीजन है। Exhibit signals at delta value 7.8, one hydrogen एक सिंगलेट दे रहा है। इसी तरह से डेल्टा वैल्यू यानी कि केमिकल शिफ्ट 2.8 है, थ्री हाइड्रोजन है, एक सिंगलेट दे रहे हैं। और इसी तरह से डेल्टा वैल्यू 2.6 है, तीन हाइड्रोजन मिलकर सिंगलेट दे रहा है। तो यहां पर स्ट्रक्चर ऑफ द कंपाउंड आपको आइडेंटिफाई करना है, तो इसे तो हम बाद में देखते हैं, पहले शील्डिंग और डीशील्डिंग चेक करते हैं, ठीक है ना। एनएमआर स्पेक्ट्रा क्या है, पहले इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन मैं कर लूं। देखिए एनएमआर स्पेक्ट्रा का मतलब होता है nuclear magnetic resonance spectral technique, जिसमें रेडियो फ्रिक्वेंसी जो कि बहुत ही लोअर इन एनर्जी होती है वो किसी केमिकल पर स्ट्राइक करते हैं। ऑर्गेनिक केमिकल की आइडेंटिफिकेशन के लिए ये एनएमआर स्पेक्ट्रल टेक्निक को यूज किया जाता है। अब इसमें होता क्या है एक्चुअल में, क्योंकि रेडियो फ्रिक्वेंसी की एनर्जी बहुत कम होती है, इंटेंसिटी कम होती है, राइट। तो इससे क्या होता है कि ये ना तो इलेक्ट्रॉन को एक्साइटेड कर पाती है रेडियो फ्रिक्वेंसी, ना ही मॉलिक्यूल में वाइब्रेशन को प्रेजेंट कर पाती है। लेकिन ये एक काम कर देती है स्टूडेंट, किसी एटम के अंदर, एटम जो कि उस मॉलिक्यूल के अंदर प्रेजेंट है, राइट, जैसे कि C three S seven N O, इसमें कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है, नाइट्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है, दीज आर दी एटम। ये एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन भी होंगे, प्रोटॉन भी होंगे, न्यूट्रॉन्स भी होंगे। तो रेडियो फ्रिक्वेंसी इलेक्ट्रॉन पर कोई भी असर नहीं करेगी, ठीक है ना। लेकिन न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होते हैं प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स। प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को डायरेक्ट टारगेट करती है और उसको एक्साइटेड कर देती है। एक्साइटेड का मतलब होता है प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स जो होते हैं उस रेडियो फ्रिक्वेंसी को एब्जॉर्ब करते हैं और वो रेजोनेंस को शो करते हैं, यानी कि एक्साइटेड कंडीशन में चले जाते हैं। तो ये रेडियो फ्रिक्वेंसी को स्ट्राइक करके identification of the organic chemical किया जाता है, उस स्पेक्ट्रल टेक्निक को कहा जाता है nuclear magnetic resonance spectral technique. अब ये एनएमआर टेक्निक जो है, nuclear magnetic resonance spectral technique जो होती है, ये वही कंपाउंड शो करते हैं जिसके अंदर हाइड्रोजन प्रेजेंट हो और हाइड्रोजन के अंदर होते हैं odd number of the protons या न्यूट्रॉन्स। ये वही केमिकल को शो करता है एनएमआर स्पेक्ट्रल टेक्निक जिसमें ओड नंबर, जो उस केमिकल के अंदर जो एटम होंगे उसके अंदर प्रेजेंट जो प्रोटॉन्स या न्यूट्रॉन होते हैं वो ओड नंबर में होते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि न्यूक्लियर स्पिन को प्रेजेंट करता है odd number of the proton या न्यूट्रॉन, ठीक है ना। अगर इवन नंबर में प्रोटॉन्स होते हैं एटम के अंदर, राइट, तो वो क्या करते हैं, एक दूसरे की स्पिन को कैंसिल कर देते हैं। लेकिन यहां पर क्या होता है, एनएमआर स्पेक्ट्रल टेक्निक में थोड़ा सा डिफरेंट है। थोड़ा सा डिफरेंट क्या क्या होगा कि यहां पर एनएमआर स्पेक्ट्रल टेक्निक में आ, कोई भी स्पेसिफाइड ऑर्गेनिक केमिकल दिया हुआ होगा, ठीक है ना, उसमें अगर हाइड्रोजन प्रेजेंट है तो हाइड्रोजन के अंदर तो एक ही प्रोटॉन होता है, तो वो एनएमआर स्पेक्ट्रा को शो करेगा। इसी तरह से कार्बन 13 वाला भी एलिमेंट जो होगा वो भी एनएमआर स्पेक्ट्रल टेक्निक को प्रेजेंट करेगा। आइसोटॉप्स मेनली एनएमआर स्पेक्ट्रा को प्रेजेंट करते हैं, इसलिए इसे प्रोटॉन एनएमआर स्पेक्ट्रल टेक्निक का नाम भी दिया जाता है, या फिर इसको हम हाइड्रोजन एनएमआर स्पेक्ट्रल टेक्निक का नाम दे देते हैं। तो यहां पर एक टर्म आती है <clears throat> शील्डिंग और डी शील्डिंग इफेक्ट। शील्डिंग क्या होती है और डी शील्डिंग इफेक्ट क्या होता है? देखिए, शील्डिंग और डी शील्डिंग को समझने के लिए किसी एटम के बारे में जानना जरूरी है। एक एटम का स्ट्रक्चर कैसा होता है, वो क्या शो करता है। एक एटम को अगर हम देखें तो एटम का स्ट्रक्चर होता है बिल्कुल बीचों बीच में होता है क्या, न्यूक्लियस, और उसके चारों तरफ होती है शेल्स जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं। तो ये न्यूक्लियस है जिसका पॉजिटिव चार्ज होता है, इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स, और इसके चारों तरफ <coughs> जो प्रेजेंट होते हैं वो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो कि रिवॉल्व करते रहते हैं अराउंड दी न्यूक्लियस, राइट। तो एनएमआर स्पेक्ट्रल टेक्निक में क्या होता है, रेडियो फ्रिक्वेंसी को स्ट्राइक किया जाता है केमिकल पर, उस केमिकल के अंदर प्रेजेंट होते हैं एटम्स, उस एटम्स के अंदर होते हैं ओड नंबर में इलेक्ट्रॉन्स या प्रोटॉन्स। ये जो प्रोटॉन्स जो होंगे वो ओड नंबर में होना जरूरी है, अगर ओड नंबर में नहीं होंगे, इवन नंबर में होंगे तो फिर एनएमआर स्पेक्ट्रा वो केमिकल शो नहीं कर, करेगा, ठीक है ना। <clears throat> ओड नंबर का मतलब क्या होता है, देखिए ओड नंबर में इलेक-, आ, न्यूक्लियर स्पिन, न्यूक्लियर स्पिन को शो करता है। अब इसमें शील्डिंग या डीशील्डिंग का मतलब क्या होता है, इसके उस केमिकल को रखा जाता है स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड के अंडर में। स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड का मतलब होता है नॉर्थ पोल और साउथ पोल में, ठीक है ना, नॉर्थ पोल और साउथ पोल के बीच में रखता है, लगाया जाता है। तो ये न्यूक्लियर, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फील्ड के बीच में वो, अ, एलिमेंट्स को या वो उस केमिकल को रखा जाता है, उस केमिकल को रखा जाता है, वो केमिकल भरा, भर दिया जाता है और इसमें रेडियो ऑसिलेटर लगा दिया जाता है। रेडियो ऑसिलेटर क्या का, का, का काम क्या होता है, और यहाँ पर स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड के बीच में उस केमिकल को रख दिया जाता है। रेडियो ऑसिलेटर क्या होता है, रेडियो फ्रिक्वेंसी को स्ट्राइक करता है, रेडियो फ्रिक्वेंसी उस केमिकल के अंदर डालता है। उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं क्या, इस, ये सैंपल रखा जाता है, सैंपल के अंदर ऑर्गेनिक केमिकल भर दिया जाता है, ठीक है ना। Organic chemical plus carbon tetra silicon, इसमें एक केमिकल रखा जाता है, ऑर्गेनिक केमिकल। इस सैंपल के अंदर ऑर्गेनिक केमिकल होता है प्लस ट्राई टेट्रामिथाइल साइलेन इसके अंदर होता है, ठीक है ना। टेट्रामिथाइल साइलेन बहुत ही, अ, वन परसेंट के करीब होता है और एक सुटेबल सॉल्वेंट होता है। सुटेबल सॉल्वेंट के अंदर ऑर्गेनिक केमिकल को डिसॉल्व करते हैं और टेट्रामिथाइल साइलेन के अंदर रख के इस केमिकल को के अंदर रख दिया जाता है। मैग्नेटिक फील्ड इसमें अप्लाई किया जाता है, मैग्नेटिक फील्ड के बीच में इस केमिकल को रखा जाता है। अब एक्चुअल में क्या होता है, ये मैग्नेटिक फील्ड जो अप्लाई करते हैं उस केमिकल पर, उस केमिकल के अंदर होते हैं एटम, एटम के अंदर होते हैं प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स। तो मैग्नेटिक फील्ड जो होता है जब अप्लाई होता है और मैग्नेटिक फील्ड ये प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन एक्सपीरियंस, यानी कि प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स क्या होते हैं, उस मैग्नेटिक फील्ड से के इन्फ्लुएंस में आते हैं, मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आते हैं और ये रेजोनेंस शो करते हैं। रेजोनेंस शो कर, करने का मतलब होता है कि प्रोटॉन्स या न्यूट्रॉन्स क्या होते हैं, रेडियो फ्रिक्वेंसी को तभी एब्जॉर्ब कर पाएंगे जब वो रेजोनेंस कंडीशन में पहुंचेंगे। रेजोनेंस कंडीशन में पहुंचेंगे तो क्या होगा, न्यू, आ, रेडियो फ्रिक्वेंसी को एब्जॉर्ब करेंगे और वो कौन से होंगे, ऑड नंबर में प्रोटॉन्स या न्यूट्रॉन ही वो कर पाते हैं। अब ये मैग्नेटिक फील्ड जो अप्लाई करते हैं, ठीक है ना, ये तभी एप्लीकेबल होगा जब ये इलेक्ट्रॉन्स जो बाहर की तरफ रिवॉल्व करते हैं, ये इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन में भी आपस में क्या होता है, रिपल्सन होता है। इलेक्ट्रॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स में क्या होता है, रिपल्सन होता है, एक दूसरे को दूर भगाते हैं और इससे भी क्या होता है, एक मैग्नेट, एक न्यूक्लियर फील्ड जनरेट होता है बाहर की तरफ, इलेक्ट्रॉनिक फील्ड जनरेट होता है। और इस ये जो इलेक्ट्रॉनिक फील्ड है जो कि इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन जनरेट कर रहे हैं, ये न्यूक्लियर, ये मैग्नेटिक फील्ड को कम कर देते हैं। इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को शील्ड करते हैं, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को जब शील्ड करते हैं तो ये मैग्नेटिक फील्ड जो न्यूक्लियस पर अप्लाई किया जा रहा था प्रोटॉन्स रेजोनेंस करने के लिए, रेजोनेंस, रेजोनेटिंग कंडीशन में पहुंचाने के लिए प्रोटॉन्स को अप्लाई किया जा रहा था, ये क्या हो जाता है, ये फील कम करेगा, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड को ये कम फील, अ, अ, फील कर पाता है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के रिपल्सन होता है, इधर इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को शील्ड करते। तो इस कंडीशन को जब इलेक्ट्रॉन क्लाउड ज्यादा होता है किसी न्यूक्लियस के चारों तरफ, तो वहां पर इफेक्टिव न्यूक्लियर, अ, इफेक्टिव, अ, जो मैग्नेटिक फील्ड है वो न्यूक्लियस कम फील करता है due to the electron shielding. इसे कहते हैं इलेक्ट्रॉन का शील्ड होना, इलेक्ट्रॉन शील्डिंग कहते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन क्लाउड अगर कम होता है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड अगर कम हो जाए, इलेक्ट्रॉन ज्यादा नहीं होंगे या वो दूर होंगे, तो इससे क्या होता है, effective nuclear, effective magnetic field जो होगा वो ज्यादा फील करेंगे। कौन? प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन, यानी कि न्यूक्लियस पर वो, अ, मैग्नेटिक फील्ड वो ज्यादा फील होगा, ठीक है ना, ज्यादा अट्रैक्ट होगा। तो इससे <clears throat> क्या होता है, वो डी शील्डिंग की कंडीशन होती है। तो हाई शील्डिंग की कंडीशन कब होती है? शील्डिंग की कंडीशन जब आती है जब इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन ज्यादा होगा, ठीक है ना। डी शील्डिंग की कंडीशन कब आती है? जब इलेक्ट्रॉन क्लाउड लेस होगा, यानी कि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन शील्डिंग कम होगी, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को शील्ड कम करेगा। अब देखते हैं एक्चुअल में क्या है shielding of protons. Shielding of protons क्या है? It should be noted that NMR spectrum is not determine, uh, only be by nuclear properties, ठीक है ना। Electron, it should be noted that NMR spectrum is not determined only by nuclear properties but also nuclear properties से ही डिटरमाइन नहीं किया जाता है एनएमआर स्पेक्ट्रा, लेकिन ये एक चीज पर भी डिपेंड करता है, वो है केमिकल एनवायरनमेंट, यानी कि इलेक्ट्रॉन कितने हैं न्यूक्लियस के चारों तरफ, ठीक है ना, और टू ए प्रोटॉन, प्रोटॉन के चारों तरफ, न्यूक्लियस के चारों तरफ, अ, इलेक्ट्रॉन क्लाउड कितना है। एग्जाम्पल जैसे कि C H three C H two O H है, ठीक है ना, C H three C H two O H, इसमें भी हाइड्रोजन है, एनएमआर स्पेक्ट्रा शो करेगा, इसमें भी हाइड्रोजन है, एनएमआर स्पेक्ट्रा शो करेगा, और ओ एच, तीन तरह के प्रोटॉन्स है इसके अंदर, ठीक है ना। एक कार्बन से तीन हाइड्रोजन है, दूसरे कार्बन से दो हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन से हाइड्रोजन है, राइट। इसमें तीन तरह के पीक्स निकल कर आती है, तीन सिग्नल आते हैं, स्पेक्ट्रम कंसिस्टिंग ऑफ थ्री पीक्स, तीन पीक्स आएगी करस्पॉन्डिंग टू हाइड्रोजन, हाइड्रोजन C H three, C H two और ओ एच, तीन पीक्स आएंगी। शील्डिंग का मतलब क्या होता है, in an proton, proton due to the electron electron repulsion, electron electron एक दूसरे को रिपल्सन करते हैं, protons feel less external magnetic field, proton कम एक्सटर्नल फील्ड को, अ, फील करेगा, तो रिक्वायर्ड हाई मैग्नेटिक फील्ड, इससे क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा अप्लाई करना पड़ेगा ताकि रेजोनेंस की कंडीशन ठीक ठाक हो। Procession of the proton, proton को प्रोसेस करने के लिए परफॉर्म सिग्नल, ताकि वो सिग्नल दे, ताकि वो रेडियो फ्रिक्वेंसी को एब्जॉर्ब करे, ठीक है ना। Uh, in NMR spectra दस प्रोटॉन्स आर शील्डेड, इसी तरह से प्रोटॉन्स शील्डेड की कंडीशन शील्ड, uh, कराए जाते हैं by the electron cloud, electron cloud की वजह से प्रोटॉन कैसे पहुंच जाता है, शील्डिंग कंडीशन में पहुंच जाता है। Is depend upon the electron attracting properties of neighbouring atom और ग्रुप, जैसे कि सी एच थ्री एफ है, C H three F and C H three F में मिथाइल फ्लोराइड में methyl group comes to resonance at higher radio frequency, methyl group जो है हायर रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी पर ही एक्टिव होता है then C H three C L, C, methyl chloride के, uh, in comparison, since fluoride is more electronegative than chloride, ठीक है ना। अब डी शील्डिंग की कंडीशन क्या है, डी शील्डिंग की कंडीशन ये है कि अगर इलेक्ट्रॉन क्लाउड अगर कम होगा, इलेक्ट्रॉन क्लाउड प्रोटॉन के चारों तरफ, न्यूक्लियस के चारों तरफ अगर कम होगा तो कंडीशन क्या होगी, डी शील्डिंग की होगी, यानी कि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन कम होगा, न्यूक्लियर मैग्नेटिक फील्ड जो है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड जो है वो ज्यादा एक्सपीरियंस होगा, किसके द्वारा, किसके जरिए, प्रोटॉन्स के जरिए, यानी कि न्यूक्लियस वो ज्यादा, आ, आ, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड को फील करेगा और इससे प्रोसेसिंग फ्रिक्वेंसी जो होगी कम रेडियो फ्रिक्वेंसी पर ही वो, आ, इलेक्ट-, आ, प्रोटॉन्स क्या होगा, प्रोसेस हो पाएगा और आसानी से पीक्स दे देगा। तो in electron density, if the electron density around a nucleus decreases, अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, अ, न्यूक्लियस के चारों तरफ डिक्रीज होती है, opposing magnetic field becomes small, opposing magnetic field क्या होगा, स्मॉल होगा। देयरफॉर Nucleus feel more and, uh, more the external magnetic field. Nucleus क्या होता है, ज्यादा एक्सटर्नल फील्ड को <coughs> महसूस करता है, जिसे हम बी ओ कहते हैं, and therefore it is said to be deshielded. इसी तरह से इस कंडीशन को कहते हैं डीशील्डिंग की condition, because the protons experience high external magnetic field. Protons ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड को एक्सपीरियंस करेंगे क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्लाउड कम हो जाएगा, कम होगा, इस वजह से it need higher frequency to achieve resonance, ठीक है ना। Therefore the chemical shift down field, इसी तरह से केमिकल शिफ्ट डाउन फील्ड पर चला जाएगा, यानी कि हायर पीपीएम पर चला जाएगा। तो ये कंडीशन डीशील्डिंग की थी। अब यहां पर एक न्यूमेरिकल भी इस, इस क्वेश्चन के अंदर है, और वो क्या है, इसमें एक मॉलिक्यूल दे रखा है, एक मॉलिक्यूलर फार्मूला दे रखा है C three S seven N O. इसकी तीन कंडीशन है, तीन पीक्स है, तीन सिग्नल है, और वो तीन सिग्नल क्या है, एक तो ये वाला है डेल्टा वैल्यू 7.8 का, दूसरा डेल्टा वैल्यू यानी केमिकल शिफ्ट है 2.8 का, और तीसरा सिग्नल है <coughs> 2.6 का, ठीक है ना। इसे को कैसे हम सॉल्व करना है तो ये भी देख लेते हैं स्टूडेंट्स, किस तरह से इसे सॉल्व करेंगे। तो यहां पर ये जो है तीनों कंडीशन आपको दे रखी है और इसको कैसे सॉल्व करना है बहुत ध्यान से आपको देखना है। देखिए सी थ्री मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है C three H seven N O, तीन कार्बन है, सात हाइड्रोजन और एक नाइट्रोजन और एक ऑक्सीजन है, राइट। यहां पर तीन सिग्नल दिखाई दे रहे हैं न्यूमेरिकल में, तीन सिग्नल्स हैं, और वो तीन सिग्नल क्या है, एक तो केमिकल शिफ्ट जो है 7.8 पर है, ठीक है ना, एक हाइड्रोजन शो कर रहा है और कैसा है, सिंगलेट है, एक हाइड्रोजन शो कर रहा है, सिंगलेट है, सात हाइड्रोजन में से एक हाइड्रोजन केमिकल शिफ्ट 7.8 पर दे रहा है, राइट। अब दूसरा क्या है, डेल्टा वैल्यू 2.8 पर है, इसमें तीन हाइड्रोजन मिलकर सेम एनवायरनमेंट के हैं तीन हाइड्रोजन, और वो भी क्या दे रहे हैं, सिंगलेट दे रहे हैं। अब तीसरी पीक्स कौन सी है, डेल्टा वैल्यू 2.6 पर है और ये भी तीन हाइड्रोजन मिलकर क्या दे रहे हैं, सिंगलेट दे रहे हैं। तो टोटल नंबर ऑफ हाइड्रोजन गिने, तीन सिग्नल है, ठीक है ना, एनएमआर स्पेक्ट्रा में तीन सिग्नल्स है, और वो तीन सिग्नल्स क्या है, एक तो इस तरह से आएगा, एक इस तरह से आएगा और एक इस तरह से, और एक चौथा सिग्नल जो होता है वो टीएमएस वैल्यू का होता है, टेट्रामिथाइल साइलेन का होता है, जो कि केमिकल शिफ्ट जीरो पर होता है। एक सिग्नल डेल्टा वैल्यू 7.8 का है, एक डेल्टा वैल्यू 2.8 का है और एक सिग्नल डेल्टा वैल्यू 2.6 का है।
इस तरह से तीन सिग्नल है। अब इसमें केमिकल फॉर्मूला दे रखा है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दे रखा है आपको। केमिकल फॉर्मूला यहां पर पूछा गया है कि स्ट्रक्चरल फॉर्मूला क्या होगा, ये कंपाउंड एक्चुअल में होगा कौन सा। तो यहां पर ये तीन सिग्नल है, सिंगलेट सिंगलेट सिंगलेट। सिंगलेट कब देता है, सिंगल पीक कब देता है, जब नेबरिंग प्रोटॉन से वो एक्साइटेड ना हो। अगर बराबर में प्रोटॉन्स होते हैं, अगर उससे स्पिनिंग होती है, उससे इंट्रैक्शन होता है, तो ये क्या होता है, सिग्नल सिंगल, सिंगलेट की जगह डबलेट हो जाता है या ट्रिपलेट होता है, हो जाता है। जैसे कि C H three C H two O H है, अल्कोहल है, मान लीजिए यहां पर तीन हाइड्रोजन है, एक दो तीन, ये इस कार्बन से जुड़े हुए तीन हाइड्रोजन है, तो इसके बराबर में क्या है, दो हाइड्रोजन है, राइट। तो इसकी जो पीक्स होगी वो इससे क्या होगी, इन्फ्लुएंस होगी, और इससे इन्फ्लुएंस इस तरह से होगी कि अगर इसमें दो प्रोटॉन है तो इसकी जो पीक्स आने वाली थी वो क्या होगी, एन प्लस वन रूल को फॉलो करेगी और दो हाइड्रोजन प्लस एक यानी कि तीन, यानी कि ट्रिपलेट में टूट जाएगी। इस तरह से ट्रिपलेट में टूट जाती है। अब ये वाला प्रोटॉन देखें हम, ठीक है ना, इसके आस पड़ोस में क्या होगा, देखिए इधर तो ऑक्सीजन आ गया और इधर हाइड्रोजन आ गया, तो ये तो हाइड्रोजन दूर चला गया, ठीक है ना। इस हाइड्रोजन से ये वाले हाइड्रोजन से क्या होगा, इन्फ्लुएंस होगा। इधर तीन हाइड्रोजन है तो एन प्लस वन रूल को फॉलो करेगा, बराबर नेबरिंग प्रोटॉन्स है इसके अंदर, तो एन प्लस वन का मतलब होता है क्वार्ट्रेट, यानी कि इसकी जो मल्टीप्लेट पीक देगा, इसकी ट्रिपलेट पीक देगा, और ये वाला हाइड्रोजन जो है इसके बराबर में ऑक्सीजन है और बराबर में कार्बन है, यहाँ पर कोई प्रोटॉन है ही नहीं, तो ये कैसा देगा, सिंगलेट देगा। यहाँ पर नेबरिंग प्रोटॉन की कंडीशन आ गई है, अगर नेबरिंग प्रोटॉन होते हैं तो क्या होगा, मल्टीप्लेट देगा, यानी कि डबलेट हो सकता है, ट्रिपलेट हो सकता है। लेकिन नेबरिंग प्रोटॉन अगर नहीं होते तो क्या होगा, सिंगलेट देगा। तो तीनों तरह की कंडीशन में एक बात तो क्लियर है कि ये सारे हाइड्रोजन जितने भी है, तीन एक तीन चार और तीन सात, सात हाइड्रोजन है, ये सारे हाइड्रोजन में तीन तो सेम एनवायरनमेंट के, इसके आसपास में कोई हाइड्रोजन नहीं है, ठीक है ना, इसके नेबरिंग हाइड्रोजन नहीं है। यहां पर भी तीन हाइड्रोजन है, सिंगलेट दे रहा है, यानी कि नेबरिंग हाइड्रोजन है ही नहीं इसके अंदर। यहां पर भी एक हाइड्रोजन है, सिंगलेट दे रहा है, इसके भी नेबरिंग हाइड्रोजन है ही नहीं, नेबर में कुछ और है, कोई और एलिमेंट्स है, राइट। तो अब ध्यान से देखें, देखिए इसमें डेल्टा वैल्यू 2.8 है, डेल्टा वैल्यू 2.6 है, ये लगभग डेल्टा वैल्यू बिल्कुल सिमिलर है, सेम है, ठीक है ना, ज्यादा डिफरेंस नहीं है। तो एक जैसा एनवायरनमेंट पर ये दोनों हाइड्रोजन, यानी कि ये तीन हाइड्रोजन और ये तीन हाइड्रोजन, ये सेम एनवायरनमेंट के, ये सेम एनवायरनमेंट के, लेकिन इनके बराबर में कोई प्रोटॉन्स नहीं है। तो ये कौन से हो सकते हैं?
ये किसी एक ऐसे एलिमेंट से जुड़े हुए हैं, ठीक है ना, जिसमें हाइड्रोजन कनेक्टेड नहीं होगा। अब ये वाला हाइड्रोजन जो है, एक हाइड्रोजन ये भी सिंगलेट दे रहा है, ठीक है ना, तीन कार्बन है तो कैसे होगा, तीन कार्बन है तो मान लीजिए तीन कार्बन से एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, एक, एक कार्बन से एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, ठीक है ना, इसके बराबर में इस कार्बन से कोई भी हाइड्रोजन जुड़ा हुआ नहीं है। अगर इस कार्बन से कोई हाइड्रोजन जुड़ा हुआ होता तो ये सिंगलेट नहीं देता, बल्कि क्या दे, दे, देता, ये डबलेट या ट्रिपलेट देता। तो यहां पर क्या है, कंडीशन बिल्कुल क्लियर है कि इस कार्बन से और कोई हाइड्रोजन बिल्कुल भी कनेक्टेड नहीं होगा। अब इससे क्या कनेक्टेड होगा, इससे या तो नाइट्रोजन, इससे दूसरा कार्बन कनेक्टेड होगा, ठीक है ना, इससे दूसरा कार्बन कनेक्टेड हो सकता है, या फिर ऑक्सीजन या नाइट्रोजन कनेक्टेड हो सकता है। कार्बन की वैलेंसी होती है तीन। अभी देखते हैं, एक कंडीशन तो ये इसकी निकली। अब यहां पर तीन हाइड्रोजन है जो कि सिंगलेट दे रहे हैं, यहां पर भी तीन हाइड्रोजन है, सिंगलेट दे रहे हैं, राइट। दोनों का लगभग सेम एनवायरनमेंट है, तीन हाइड्रोजन कनेक्ट, तीन हाइड्रोजन है, ये भी तीन हाइड्रोजन है, सिंगलेट दे रहे हैं। तो ये क्या होगा, एक कार्बन से तीन हाइड्रोजन क्या होंगे, कनेक्टेड होंगे, एक कार्बन से तीन हाइड्रोजन कनेक्टेड होंगे, ठीक है ना। मिथाइल ग्रुप को ये शो करेगा, ये किसको शो करेगा, मिथाइल ग्रुप को शो करेगा। मिथाइल ग्रुप की जो डेल्टा वैल्यू होती है वो क्या होती है, लगभग 2.5 से 3 के बीच में होती है। तो ये मिथाइल ग्रुप का की आ, डेल्टा वैल्यू को लाई करता है, तो मिथाइल ग्रुप यहां पर होगा। तो इतना तो हमने ऑब्जर्वेशन किया, राइट। अब सेकंड ऑब्जर्वेशन में क्या करेंगे, इसमें एक नाइट्रोजन है और एक ऑक्सीजन है। यहां से क्या, क्या कैलकुलेट करें, तीन और तीन छह और एक सात, सात हाइड्रोजन यहां पर कंप्लीट हो गए, तीन कार्बन यहां पर कंप्लीट हो गए, एक नाइट्रोजन और एक ऑक्सीजन यहां पर बचता है, राइट। अब इस कार्बन से, अब यहां पर ओवरऑल जो समेशन हम इसको सबको सम को गैदर करते हैं, तो कार्बन से जुड़ा हुआ एक हाइड्रोजन तो है ही है, राइट। अब यहां पर सी एच थ्री है, यहां पर सी एच थ्री है, एक दूसरे से कनेक्टेड बिल्कुल नहीं है, ठीक है ना। ये दोनों कनेक्टेड है किसी एक अदर एलिमेंट से, लेकिन उससे भी क्या है, नाइट कोई भी हाइड्रोजन इससे कनेक्टेड नहीं होगा। अगर कनेक्टेड होगा तो क्या होगा, फिर ये स्प्लिटिंग पैटर्न को शो करेगा, डबलेट या ट्रिपलेट देगा, राइट। तो यहां पर क्या होगा, एक अदर एलिमेंट होगा, सपोज नाइट्रोजन को हम यहां रखते हैं, राइट, और इस नाइट्रोजन से इस कार्बन को कनेक्ट कर देते हैं हम इस तरह से, तो नाइट्रोजन यहां पर होना ही होना है, ठीक है ना, क्योंकि नाइट्रोजन की तीन वैलेंसी होती है, तीन वैलेंसी तभी आएगी, दो वैलेंसी तो यहां पर कंज्यूम हो जाएगी और एक वैलेंसी कार्बन के साथ में कंज्यूम हो जाएगी। तो इस तरह से नाइट्रोजन की तीन वैलेंसी आ जाएगी। अगर हम यहां कार्बन रखते तो कार्बन की तो दो, चार वैलेंसी होती तो वो यहां पर शिफ्ट नहीं होता। अब एक अब एक ऑक्सीजन यहां पर बचता है तो उसको डबल बॉन्ड ऑक्सीजन हम यहां लगा दें, ठीक है ना। तो ये अब ये फार्मूला निकल कर आया, structural formula, overall summation structural formula यहां पर निकल कर आया।
किसका, C three S seven N O का। अब यहां पर कंप्लीटली आप देख सकते हैं, ठीक है ना, ये हाइड्रोजन है, इस कार्बन से कनेक्टेड है, ठीक है ना, सिंगलेट देगा। डेल्टा वैल्यू कितने पर है, ये हाई एब्जॉर्प्शन पर है, डेल्टा वैल्यू 7.8 पर है, केमिकल शिफ्ट हाई है इसकी, एक हाइड्रोजन है और वो क्या दे रहा है, सिंगलेट दे रहा है, कोई भी नेबरिंग प्रोटॉन यहां पर कनेक्टेड नहीं है। ये तो क्लियर हो गया। अब दूसरे कार्बन पर आते हैं, ये और ये, ठीक है ना, बी, तो ये ए टाइप की पीक देगा। अब ये क्या है, बी टाइप की पीक देगा। इसमें तीन डेल्टा वैल्यू क्या है, 2.8 है और तीन हाइड्रोजन है और ये भी सिंगलेट देगा। देखिए इस कार इस तीन हाइड्रोजन का एनवायरनमेंट सेम है और इससे कनेक्टेड एक नाइट्रोजन है, ठीक है ना, और नेबरिंग प्रोटॉन है ही नहीं, तो ये वैल्यू हो गई। फिर इसी तरह से इस वाले हाइड्रोजन को देखें हम, डेल्टा वैल्यू कितनी है, ये डेल्टा वैल्यू है इसमें, डेल्टा वैल्यू 2.6 है, तीन हाइड्रोजन है और एक सिंगलेट देगा, ठीक है ना। बाकी नाइट्रोजन और हाइड्रोजन यहाँ पर कनेक्टेड है। तो इस तरह से मॉलिक्यूलर फार्मूला, ये जो मॉलिक्यूलर मॉलिक्यूलर फार्मूला था उसका स्ट्रक्चर फार्मूला ये बनकर तैयार हुआ। तो इस तरह से आप कैलकुलेट <clears throat> विजुलाइज करेंगे एनएमआर स्पेक्ट्रा के थ्रू। एनएमआर जो डाटा निकल कर आता है उसके थ्रू आप आसानी से इसे पता कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन का सी पार्ट है, illustrate the various steps involved during the manufacturing of Portland cement. Portland cement क्या है, एक डायग्राम के थ्रू आपको समझाना है। Give the chemical reaction involve during the setting and hardening of cement. Complete processing बतानी है सीमेंट की, सीमेंट कैसे बनाया जाता है, सीमेंट होता क्या है, मैन्युफैक्चरिंग को शो करना है, मैन्युफैक्चरिंग किस तरह से बताया करनी होगी सीमेंट की। तो सीमेंट क्या होता है, सीमेंट क्या होता है, सीमेंट कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट का मिक्सचर है, ठीक है ना, जिसमें जिप्सम भी स्मॉल अमाउंट में मिला हुआ होता है। Cement is binding material. Cement आप सभी जानते हैं कि बाइंडिंग मटेरियल होती है जो कि ब्रिक्स है, ग्रेवल्स है, टाइल्स है और <clears throat> या वॉल्स को प्लास्टर करने के काम में आता है सीमेंट का। सीमेंट का ये फंक्शन होता है भाई, ईंटों को, पत्थर को, इनको जोड़ने का काम करता है। और इनमें सबसे इंपॉर्टेंट सीमेंट होता है पोर्टलैंड सीमेंट, राइट। मैन्युफैक्चरिंग कैसे बताएंगे सीमेंट की? आ, सीमेंट में सीमेंट को मैन्युफैक्चर किया जाता है रोटेरी किल्न में। रोटेरी किल्न एक घूमने वाली भट्टी होती है, ठीक है ना, उसमें सारे रॉ मटेरियल्स डाल देते हैं। रॉ मटेरियल्स बहुत ही आसान है इसमें सीमेंट को बनाने के लिए। रॉ मटेरियल में, कच्चे माल में एक रॉ मटेरियल तो होता है इसमें क्या, लाइम स्टोन, और दूसरा होता है क्ले, ठीक है ना। लाइम स्टोन और क्ले को बारीक पीस लिया जाता है, बिल्कुल फाइन ग्राइंड कर लिया जाता है, उसे ड्राई कर लिया जाता है और उसमें वेल प्रोपोर्शन में वाटर मिला दिया जाता है, इससे स्लरी बन जाता है, गारा बन जाता है और उसको रोटरी किल में डाल दिया जाता है। इस तरह से रोटर उसे घुमाता रहता है और कंपोजिशन उसका उस रोटरी किल में टेम्परेचर अलग अलग पार्ट का अलग अलग होता है। तो रोटरी किल में डाल दिया जाता है और उसमें फिर बाद में जब सीमेंट बनकर तैयार हो जाता है तो उसमें जिप्सम को ऐड कर दिया जाता है। जिप्सम का रोल मैंने बता ही दिया है। तो इसमें रोटरी किल्न होती है। रोटरी किल्न का मतलब होता है घूमने वाली भट्टी। इसके तीन पार्ट होते हैं, upper part, middle and lower part. सबका टेम्परेचर अलग अलग होता है। इसका डायग्राम हम कैसे बनाएंगे, देखिए रोटरी किल्न में एक रोटर होता है, एक बड़ा सा रोटर होता है, इसके तीन पार्ट होते हैं और सबसे ऊपर में यहां पर रॉ मटेरियल डाला जाता है, रॉ मटेरियल जो जो कि lime stone, lime stone plus clay यहां डाल दिया जाता है। इसके तीन चैम्बर है, एक तो ये वाला हो गया, एक ये वाला हो गया और एक ये वाला हो गया। तो इसके तीन रोटर होते हैं, ये घूमने वाले रोटर होते हैं जिसको घुमा सकते हैं आसानी से, ठीक है ना। ये सबसे अपर चैम्बर है, अपर, ये मिडिल चैम्बर होता है और ये सबसे लोअर चैम्बर होता है। अपर चैम्बर का जो टेम्परेचर है लगभग 400 से लेकर 500 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। मिडिल चैम्बर का टेम्परेचर लगभग 1000 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और सबसे लोअर जो चैम्बर होता है इसका टेम्परेचर लगभग 1600 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है। अब ये जो है चैम्बर कनेक्टेड होता है, ये रोटर कनेक्टेड होता है एक हीटर से, हीटर जो कि गर्म हवा फेंकता है, ठीक है ना। और यहां पर डाल दिया जाता है कोल, पल्वेराइज कोल, बारीक पिसा हुआ कोल इसमें डालते हैं। यहां से हीट निकलती है, गर्म हवा, और यहां से कोल फ्लेम निकलती है और जो, जो टेम्परेचर इस वाले का सिक्सटीन हंड्रेड करती है, मिडिल का वन थाउजेंड और थर्ड जो चैम्बर है उसका कुछ और टेम्परेचर हो जाता है। यहां से कूल एयर डाली जाती है और ये हीटर को गर्म कर देती, हीटर जलाया जलाया जाता है, इसमें फैन लगा होता है, हीटर एंड फैन, और इसको गर्म करके आगे की तरफ टेम्परेचर को बढ़ाती रहती है। यहां से जो मटेरियल निकलता है इसे कहते हैं सीमेंट क्लिंकर, ठीक है। तो इस तरह से हर एक चैम्बर का अपना अपना काम होता है, ठीक है ना। पहले चैम्बर में, अ, 400 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर होता है, जिसमें लाइमस्टोन और क्ले और वाटर यानी कि जो स्लरी बना देते हैं। लाइमस्टोन बारीक पिसा हुआ होता है, चूना मिट्टी बारीक पिसी हुई होती है, तो, अ, फाइन ग्राइंड कर दिया जाता है, उसमें फिर मिट-, अ, पानी मिला दिया जाता है, वाटर मिक्स करके एक गारा बना दिया जाता है, यानी कि स्लरी बना दी जाती है। स्लरी को इसके अंदर डाल दिया जाता है, कौन से चैम्बर में, यहां पर डाल दिया जाता है 400 डिग्री सेंटीग्रेड। अब स्लरी जिसके अंदर वाटर का कंटेंट ज्यादा होता है, वो वाटर का कंटेंट क्या होता है, इसमें मॉइस्चर जो होता है वो बाहर हो जाता है। मॉइस्चर यानी कि यहां से हॉट एयर बाहर आ जाती है, वो सारा स्लरी जो होता है, स्लरी वो क्या हो जाती है, मॉइस्चर फ्री हो जाती है। इसको फिर सेकंड चैम्बर में डाल दिया जाता है जिसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इसमें लाइम स्टोन जो होता है, लाइम स्टोन डिवाइड हो जाता है। लाइम स्टोन डिवाइड होने के बाद में कैल्शियम ऑक्साइड मिलता है सेकंड चैम्बर में। थर्ड चैम्बर में क्या होता है, क्ले डिवाइड होती है। क्ले डिवाइड होने के बाद में सिलिका, एल्यूमिना, आयरन ऑक्साइड वगैरह वगैरह देती है और इसमें सारी केमिकल रिएक्शन होने लगती है। लाइम जो होता है सिलिका से, एल्यूमिना से, आयरन ऑक्साइड से, इनसे रिएक्शन करके क्या होता है, कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट बनाता है। और यहाँ पर कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट बन जाता है और वो फिर इस चैम्बर में डाल दिया जाता है। इसे कहते हैं हॉट क्लिंकर, सीमेंट क्लिंकर। और यहाँ से सीमेंट क्लिंकर इधर की तरफ आता है, कूल एयर यहाँ से डाली जाती है। कूल एयर क्या हो जाती है, इसे ठंडा करती हुई आगे बढ़ जाती है और फिर इसको बारीक बॉल मिल के अंदर इसको ग्राइंड कर लिया जाता है, पीस लिया जाता है, फिर इसमें जिप्सम मिला दिया जाता है। तो इस तरह से सीमेंट बनकर तैयार हो जाता है। तो ये इसके तीनों पार्ट थे लोअर चैम्बर तक के। इसमें रिएक्शन क्या होती है, देखिए कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है ये सिलिका से रिएक्शन करता है थर्ड चैम्बर में, जिसका टेम्परेचर कितना बताया मैंने, 1600 डिग्री सेंटीग्रेड। यहां से कैल्शियम ऑक्साइड मिल जाता है, ठीक है ना, जो कि लाइमस्टोन से निकलता है। यहां से सिलिका निकलती है, एल्यूमिना, आयरन ऑक्साइड। और ये कैल्शियम ऑक्साइड पहले सिलिका से रिएक्शन करता है, फिर एल्यूमिना से, फिर आयरन ऑक्साइड से। इस तरह से इसकी जो कंपोजिशन रिएक्शन है वो क्या है, कैल्शियम ऑक्साइड जो है, <clears throat> di calcium oxide जो है वो सिलिका से रिएक्शन करके डाई कैल्शियम सिलिकेट बना देता है और इसको हम शॉर्ट में सी टू एस कहते हैं। डाई कैल्शियम सिलिकेट का मतलब हो गया सी टू एस। सीधा सीधा जोड़ के लिख देना है आपको। डाई कैल्शियम सिलिकेट कैसे बनेगा, two C A O S I O two से रिएक्शन कर देंगे और ये हो जाएगा two C A O dot S I O two, di calcium silicate बनेगा, ठीक है ना। अब कैल्शियम ऑक्साइड जो कि लाइम स्टोन ने दिया था, थर्ड चैम्बर में आकर सिलिका से फिर रिएक्शन करता है तीन मॉलिक्यूल, और ये ट्राई कैल्शियम सिलिकेट बना लेते हैं। इसको हम सी थ्री एस कहेंगे शॉर्ट में। सी थ्री का मतलब होता है ट्राई कैल्शियम, एस का मतलब होता है सिलिकेट। अब फिर कैल्शियम ऑक्साइड जो है तीसरी केमिकल रिएक्शन शो करता है। तीन कैल्शियम ऑक्साइड के जो मॉलिक्यूल है वो एल्यूमिना के साथ में रिएक्शन करते हैं। एल्यूमिना कौन देगा? क्ले देगा। और कैल्शियम ऑक्साइड कौन देगा? लाइमस्टोन देगा। ये आपस में रिएक्शन करके ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट बना देते हैं और इसको कहेंगे हम सी थ्री ए। ये ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट क्या होता है, जब जब सीमेंट में पानी डालते हैं तो बहुत तेजी से जम जाता है, यानी कि बहुत तेजी से स्ट्रांग होना शुरू हो जाता है, सेट होना शुरू हो जाता है। इसलिए इसमें जिप्सम मिला दिया जाता है ताकि ये स्लो डाउन कर दे इसकी सेटिंग रिएक्शन को। चौथी केमिकल रिएक्शन क्या होती है, ट्राई चार कैल्शियम ऑक्साइड के मॉलिक्यूल एल्यूमिना और आयरन ऑक्साइड से रिएक्शन करके टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरिट बना देते हैं, यानी कि सी फोर ए एफ बना देते हैं। और hot mass C two S dry di calcium silicate, tri calcium silicate, tri calcium aluminate और टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरिट, या आपस में जो हॉट मास होता है, मिक्सचर होता है, इसे कहते हैं सीमेंट क्लिंकर, ठीक है ना। और बाद में इसमें जिप्सम को मिला दिया जाता है। सेटिंग और हार्डनिंग इक्वेशंस में क्या होता है, जब जिप्सम, अब जब सीमेंट में पानी मिला दिया जाता है तो सीमेंट में जब पानी मिलाते हैं तो दो तरह की केमिकल रिएक्शन होती है। पहली, वाटर जो सीमेंट से मिलता है तो हाइड्रोलिसिस करता है या फिर हाइड्रेशन करेगा। हाइड्रोलिसिस रिएक्शन में क्या होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनता है। ये क्या काम करता है, ये जोड़ने का काम करता है चीजों को, ठीक है ना। और हाइड्रेशन रिएक्शन क्या होती है, पानी के मॉलिक्यूल जो होते हैं ऐड हो जाते हैं, मिल जाते हैं, जुड़ जाते हैं, कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं और कोलाइडल जेल बना लेता है, ठीक है ना। तो दो तरह की रिएक्शन होती है, हाइड्रोलिसिस और हाइड्रेशन। तो पहली रिएक्शन क्या होगी, सेटिंग और हार्डनिंग प्रोसेस में hydration of di calcium silicate. पहला क्या बना था, डाई कैल्शियम सिलिकेट का हाइड्रेशन होगा और हाइड्रेशन में क्या होगा, वाटर मॉलिक्यूल इससे जुड़ जाते हैं। तो सी टू एस का मतलब है di calcium silicate, di calcium silicate water के साथ में जुड़ जाएगा और कोलाइडल जेल बना लेगा, यानी कि two C A O S I O two colloidal gel बना देता है। कोलाइडल जेल जो होता है, एक जेल सीमेंट के अंदर जो चिपचिपा मटेरियल होता है वो जेल होता है, ठीक है ना, तो वो बना लेता है। दूसरा हाइड्रोलाइसिस रिएक्शन होगी, hydrolysis of C three S, dicalcium silicate का क्या होगा, हाइड्रेशन होगा, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट का हाइड्रोलाइसिस होगा। हाइड्रोलाइसिस में मैंने क्या बताया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है या फिर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनाता है। तो डाई कैल्शियम सिलिकेट में वाटर के साथ में रिएक्शन कराएंगे ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, और ये क्या बना देगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में टूटेगा और डाई कैल्शियम सिलिकेट बन जाता है, ठीक है ना। अब चौथी तीसरी केमिकल रिएक्शन क्या होगी, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट। देखिए डाई कैल्शियम सिलिकेट ये ये हो गया, इसका हाइड्रेशन हुआ, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट हाइड्रोलाइसिस हुआ, फिर ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट की दो केमिकल रिएक्शन होगी, इसका हाइड्रेशन भी होता है और हाइड्रोलाइसिस, दोनों रिएक्शन होगी। पहला हाइड्रेशन में क्या होगा, हाइड्रेशन में क्या आ, जो होगा, छह वाटर के मॉलिक्यूल जो होते हैं ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट के साथ में जुड़ के कोलाइडल जेल बना लेते हैं। और चौथी रिएक्शन में क्या होगा, पार्शियल हाइड्रोलाइसिस रिएक्शन होगी ट्राई कैल्शियम सिलिकेट की। ट्राई ट्राई।
कैल्शियम एल्यूमिनेट की। ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट तेजी से रिएक्शन करता है, ठीक है ना, इसको स्लो डाउन करने के लिए जिप्सम मिला देते हैं इसमें। तो इसमें ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट की दोनों केमिकल रिएक्शन होगी, हाइड्रोलाइसिस भी होगा और हाइड्रेशन भी होगा। हाइड्रेशन में छह वाटर मॉलिक्यूल इसमें ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट के साथ में जोड़ देंगे, कोलाइडल जेल बन जाता है। और फिर छह वाटर के मॉलिक्यूल इसके साथ में रिएक्शन करेंगे, हाइड्रोलाइसिस रिएक्शन शो करेंगे तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बनकर तैयार हो जाता है, राइट। और लास्ट केमिकल रिएक्शन क्या होगी, hydration of tetra calcium aluminoferrite, ठीक है ना, कैल्शियम टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरिट का हाइड्रेशन केमिकल रिएक्शन में क्या होगी, छह वाटर मॉलिक्यूल इसमें ऐड होते हैं, राइट। और क्या होगा, हाइड्रेशन होगा। हाइड्रेशन में क्या होगा, tri calcium aluminate plus six water molecule इसमें ऐड हो जाता है, कोलाइडल जेल बनता है और C A O F E two O three बन जाता है। इस तरह से सारी ये पांच इसमें सेटिंग एंड हार्डनिंग की केमिकल रिएक्शन है और चार इसमें कौन सी रिएक्शन है, मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सीमेंट में की रिएक्शन है। तो इस तरह से ये टोटल नौ रिएक्शन इसमें आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, compare the merits and demerits of zeolite and ion exchange process. Ion exchange process और जियोलाइट प्रोसेस दोनों ही प्रोसेस क्या होते हैं, वाटर हार्डनेस में आपने पढ़े होंगे, ठीक है ना। ये वाटर की हार्डनेस के लिए यूज होते हैं। हार्डनेस वाटर के अंदर calcium bicarbonate, calcium magnesium bicarbonate जो कि टेम्पररी हार्डनेस क्रिएट करता है पानी के अंदर, राइट। कुछ परमानेंट हार्डनेस होती है। हार्डनेस क्या होती है, वाटर अगर हम हार्ड वाटर लेते हैं, हार्डनेस को हम डिफाइन करते हैं कि अगर ऐसा पानी, ऐसा वाटर जिसमें सोप को अगर हम डालें तो सोप को वो कंज्यूम कर लेता है। सोप को कंज्यूम करने का मतलब ये है कि ये सोप से केमिकल रिएक्शन शो करता है और स्केल और स्कम बना लेता है। स्कम का मतलब होता है झाग प्रोड्यूस नहीं होते, फॉर्म क्रिएट नहीं होते, बल्कि क्या होता है, प्रेसिपिटेट बन जाता है। साबुन उसमें घोलते हैं हार्ड हार्ड वाटर में तो क्या होता है, साबुन सारा क्या होता है, केमिकल रिएक्शन शो करता है हार्डनेस क्रिएटिंग साल्ट से, और उसमें चारों तरफ तैरने लगता है, ठीक है ना। इसको कहते हैं स्कम फॉर्मेशन। तो ये जो हार्डनेस होती है कैल्शियम और मैग्नीशियम की बाइकार्बोनेट्स और सल्फेट्स और क्लोराइड्स अगर पानी के अंदर होते हैं, ठीक है ना, तो उस, ऐसा पानी क्या कहलाता है, हार्ड वाटर कहलाता है। इसको बाहर निकालने के प्रोसेस को कहते हैं हम सॉफ्टनिंग ऑफ हार्ड वाटर। अब ये सॉफ्टनिंग प्रोसेस जो होते हैं, जियोलाइट और आयन एक्सचेंज प्रोसेस है, रिवर्स ऑस्मोसिस है, आयन एक्सचेंज प्रोसेस है, ठीक है ना, लाइम सोडा प्रोसेस है। तो ये कई तरह के प्रोसेस जिसमें जियोलाइट और आयन एक्सचेंज प्रोसेस मेन आते हैं। जियोलाइट और आयन एक्सचेंज प्रोसेस के मेरिट्स क्या है और डीमेरिट्स क्या है। तो जियोलाइट प्रोसेस क्या होता है, जियोलाइट प्रोसेस आपने पढ़ा होगा स्टूडेंट्स। जियोलाइट प्रोसेस में एक जियोलाइट बेड होती है, इसके कॉन्टेक्ट में पानी आता है, और जियोलाइट क्या होता है, जियोलाइट उस उसमें पानी के अंदर प्रेजेंट कैल्शियम और मैग्नीशियम एम जी टू पॉजिटिव और सी ए टू पॉजिटिव इनको टारगेट करता है, और जियोलाइट उन कैल्शियम और मैग्नीशियम को पकड़ लेता है, और बदले में क्या होता है, जितने भी टेम्परेरी हार्डनेस और परमानेंट हार्डनेस है उसे तोड़ देता है और वाटर के अंदर ये कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन को बाहर कर देता है। इससे पानी क्या हो जाता है, हार्डनेस फ्री हो जाता है। तो इसके मेरिट्स क्या है जियोलाइट प्रोसेस के? देखिए इसमें टेम्परेरी और परमानेंट हार्डनेस दोनों बाहर हो जाती है, स्लज फॉर्मेशन नहीं होता, गंदगी नहीं होती, जियोलाइट पोर्स जो होते हैं उसके अंदर कैल्शियम और मैग्नीशियम फंस जाते हैं, ठीक है ना, पानी बिल्कुल साफ होता है, पानी में कोई भी गंदगी नहीं होती। इक्विपमेंट ऑक्यूपाई लेस स्पेस, जो इक्विपमेंट है जियोलाइट सॉफ्टनर जो होता है वो क्या होता है, कम जगह घेरता है और आसानी से पाइपलाइन में स्टोर किया जा सकता है। ऑटोमेटिकली एडजस्ट, आसानी से एडजस्ट कर, कर, कर सकते हैं हम, और चीप प्रोसेस है, सस्ता प्रोसेस है, और require less space, less time for softening hard water, ठीक है ना। ये तो मेरिट्स हो गए, इसके कुछ मेरिट्स है यानी कि फायदे हो गए। डीमेरिट्स क्या है, जो आ, पानी से जो हार्ड वाटर जो ट्रीट किया जाता है, सॉफ्ट किया जाता है, उसमें सोडियम साल्ट आ जाते हैं, सोडियम साल्ट बाहर आ जाते हैं, ठीक है ना। सोडियम साल्ट तो आने आने, क्योंकि sodium zeolite N A two Z होता है, सोडियम बाहर आ जाता है और कैल्शियम और मैग्नीशियम पकड़ लिया जाता है, तो सोडियम जो होते हैं ये पानी के अंदर चले जाता है, इसलिए इसमें सोडियम साल्ट की कंटेंट ज्यादा होती है। हाई टर्बिडिटी वाला पानी, कलरफुल वाटर, हॉट वाटर को ये सॉफ्ट नहीं करता। सॉफ्ट वाटर के अंदर एसिडिक कंटेंट ज्यादा पहुंच जाते हैं। जियोलाइट बेड जो है पहले तो बहुत फास्ट काम करती है, फिर ये क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है, क्योंकि इसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम फंस जाते हैं। इससे क्या होते हैं, पोर्स क्या हो जाते हैं, सारे फिल्ड हो जाते हैं, और वो पोर्स फिल हो जाते हैं तो फिर वाटर की जो सॉफ्टनिंग प्रोसेस है वो स्लो हो जाता है। तो ये तो था जियोलाइट का मेरिट्स और डीमेरिट्स। अब आयन एक्सचेंज की मेरिट्स और डीमेरिट्स पढ़ते हैं। आयन एक्सचेंज प्रोसेस क्या था? आयन एक्सचेंज प्रोसेस वो प्रोसेस है जिसमें दो आयन एक्सचेंजर होते हैं, एक तो कैटायन आयन एक्सचेंजर होते होता है और एक एनायन एक्सचेंजर, कैटायन और एनायन, ठीक है ना। कैटायन रेजिन और एनायन रेजिन के कांटेक्ट में पानी को डाला जाता है। इससे क्या होता है, पानी के अंदर जितने भी कैटायंस होते हैं और वाटर के अंदर जितने भी एनायंस होते हैं उसको बाहर कर देता है क्या, रेजिन, और पानी के अंदर से आयन सारे फ्री हो जाते हैं, जिससे वाटर जो मिलता है वो क्या होता है, आयन फ्री वाटर मिलता है। तो इसमें आयन एक्सचेंज प्रोसेस में 98% यानी कि लगभग 2 ppm वाला पानी जो सॉफ्ट होता है उसकी जो हार्डनेस होती है वो लगभग 2 ppm होती है, लगभग नेग्लिजिबल होती है, लगभग जीरो हार्डनेस का पानी इसमें मिलता है। 98% प्योर वाटर मिलता है। सॉफ्ट वाटर जो होता है मेडिकल फील्ड में और बहुत सारी इंडस्ट्रीज में यूज होने वाला होता है, क्योंकि आयन फ्री वाटर होता है, डिस्टिल्ड वाटर कह सकते हैं आप इस पानी को। और कंप्लीट हार्डनेस बाहर हो जाती है, टेम्परेरी और परमानेंट दोनों ही हार्डनेस बाहर हो जाती है, और कम जगह घेरता है ये भी इक्विपमेंट, ऑटोमेटिकली एडजस्टेड होता है। ये तो इसके कुछ मेरिट्स हो गए। डीमेरिट्स क्या है इसकी, इसका जो कॉस्ट है बहुत ज्यादा है, ठीक है ना, क्योंकि जो रेजिन इसके अंदर यूज होती है ये क्या सी होती है? ऑर्गेनिक रेजिन होती है, ये महँगी होती है। कैटायन एक्सचेंज रेजिन और एनायन एक्सचेंज रेजिन दोनों ही महँगी होती है, ठीक है ना। मेंटेनेंस कॉस्ट कम होता है, तो चलाने का कॉस्ट तो कम होता है, लेकिन इसका जो रनिंग कॉस्ट तो कम होता है, लेकिन इसका जो इनिशियल कॉस्ट होता है वो ज्यादा होता है। More time required to for softening hard water, ज्यादा टाइम ले लेता है। एसिडिक और एल्कली, एक्स्ट्रा एसिड और एल्कली इसमें यूज किया जाता है, ठीक है ना। कैटायन एक्सचेंज रेजिन को बाहर रीजनरेट करने के लिए इसमें एसिड डाला जाता है और एनायन एक्सचेंज रेजिन को बाहर रीजनरेट करने के लिए इसमें बेस, बेस डाला, एल्कली डाला जाता है। तो ये केमिकल यहाँ एक्स्ट्रा लगाई जाती है। प्रोसेस रन स्किल्ड सुपरविजन, ये प्रोसेस पूरा स्किल्ड सुपरविजन यानी कि सी, सीखना जरूरी होता है, तभी आप ये कर सकते हैं। तो ये कुछ इसके डीमेरिट्स थे। अब नेक्स्ट आता है लास्ट क्वेश्चन, इसका आता है सेकंड सेक्शन का, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या होता है और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से फॉर्मल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड और एसीटोन और कार्बन डाइऑक्साइड कैसे बना सकते हैं। तो देखिए ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का फॉर्मूला, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का जनरल फार्मूला होता है R M G X. R क्या है? एल्काइल ग्रुप हो सकता है, एलिसाइक्लिक, एलिफेटिक, एरोमेटिक हो सकता है, मैग्नीशियम इसमें मेटल है, और एक्स क्या है? हेलोजन है। अब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से आ, की बनाने का मेथड क्या होता है? तो method of preparation, method of preparation. देखिए ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को बनाने के लिए सिंपल सा है, मैग्नीशियम को हटा दो, आर एक्स, एल्काइल हैलाइड की रिएक्शन हम मैग्नीशियम से करते हैं और इनको जोड़ के लिख दो आर एम जी एक्स, ठीक है ना। एल्काइल हैलाइड, एल्काइल हैलाइड लिया जाता है, ये भी कैसा होता है? ड्राई, मैग्नीशियम भी ड्राई होना जरूरी है, और ये di ethyl ether, dry etha ether के इन प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती है और ये बन जाता है आर एम जी एक्स। तो सिंपल सी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, तो इसका सिंपल से मेथड ऑफ प्रिपरेशन सिंपल था, ठीक है ना। अब इसको जहाँ पर आर जो है ये मिथाइल ग्रुप भी हो सकता है, इथाइल ग्रुप भी हो सकता है, फिनाइल ग्रुप भी हो सकता है, ठीक है ना। और एक्स जो है ये हैलोजन क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड में भी पॉसिबल। अब इससे इथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड लेना है और उसकी रिएक्शन फॉर्मेल्डिहाइड से करनी है आपको, फिर एसिटल्डिहाइड से करनी है और फिर कीटोन से करनी है और लास्ट में कार्बन डाइऑक्साइड से करनी है। अब यहां पर केमिकल रिएक्शंस।
केमिकल रिएक्शंस। सबसे पहले देखिए general mechanism ethyl magnesium bromides से बनाना है कि रिएक्शन एच सी एच ओ से करानी है। कैसे कराएंगे? पहली रिएक्शन इथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड की रिएक्शन फॉर्मेल्डिहाइड से कराते हैं। C two H five H C H O, C double bond O H H, formaldehyde की reaction C two H five M G B R से कराते हैं। ये रिएक्शन कैसे प्रोसीड होगी स्टूडेंट्स? ये रिएक्शन इस तरह से होगी। देखिए ये, ये कार्बोनाइल ग्रुप है। कार्बोनाइल ग्रुप जब, अ, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन कराते हैं तो कार्बोनाइल ग्रुप का ये बॉन्ड टूटता है, ऑक्सीजन पर स्लाइटली नेगेटिव चार्ज आता है और कार्बन पर स्लाइटली पॉजिटिव चार्ज आता है। इसी तरह से इथाइल ग्रुप और मैग्नीशियम ग्रुप में मैग्नीशियम ग्रुप पॉजिटिव और ethyl group negative character show करता है। जब ये बॉन्ड ब्रेक होता है तो इथाइल ग्रुप जो है सीधा जाकर, क्योंकि नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ जुड़ेगा, और मैग्नीशियम सीधा जाकर किस पर जुड़ेगा? ऑक्सीजन पर जुड़ेगा। एक प्राइमरी ट्रांजिशन कॉम्प्लेक्स बनता है। तो सी हाइड्रोजन तो ऐसा कैसी है, ये हाइड्रोजन भी ऐसा कैसी है, इससे सी टू एच फाइव जुड़ जाएगा, ये बॉन्ड टूटेगा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन से एम जी बी आर, ये ट्रांजिशन कॉम्प्लेक्स बनकर तैयार होता है, ट्रांजिशन कॉम्प्लेक्स। फिर इसकी हम करते हैं हाइड्रोलाइसिस। हाइड्रोलाइसिस में प्रोटॉन ट्रांसफर रिएक्शन होती है, हाइड्रोजन जो है सीधा जाकर ऑक्सीजन से जुड़ जाता है और ये बनकर तैयार होता है C single bond H single bond H C two H five और ओ एच, मैग्नीशियम टू पॉजिटिव और बी आर वन नेगेटिव बाहर हो जाती है। इस तरह से ये जो कंपाउंड बनता है C two H five C H two O H, यानी कि प्राइमरी अल्कोहल, वन डिग्री अल्कोहल बनता है। C two H five C H two, कितने कार्बन हो गए? तीन कार्बन, प्रोपेनॉल बनकर तैयार होगा, प्रोपेनॉल। अब सेकंड रिएक्शन इसमें क्या है? सेकंड रिएक्शन क्या है? सेकंड रिएक्शन ये है कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यानी कि C two H five M G B R की रिएक्शन हम C two H five M G B R की रिएक्शन हम C H three C H O से कराते हैं, ठीक है ना। सेकंड रिएक्शन में देखिए क्या होगा, अब यहां पर C H three C H O, H और एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके इसकी जगह सी एच थ्री लगा दिया, वही सेम है C two H five M G B R. ये बॉन्ड टूटेगा, स्लाइटली नेगेटिव स्लाइटली पॉजिटिव, ये स्लाइटली नेगेटिव और slightly positive. C two H five सीधा इस कार्बन से जुड़ेगा और एम जी इस ऑक्सीजन से जुड़ जाएगा, एक ट्रांजिशन कॉम्प्लेक्स बनेगा। यहाँ सी एच थ्री और यहाँ सी टू एच फाइव और O M G B R. Transition complex, proceed hydrolysis reaction, hydrolysis reaction करेंगे तो ये बन जाएगा compound C H three H C two H five O H, M G two positive and B R one negative. इसको क्या कहेंगे हम? और C two H five C H three C H O H, ये सेकेंडरी अल्कोहल बन जाएगा, यानी कि एक कार्बन से दो कार्बन कनेक्टेड है, एक तो सी एच थ्री यहां पर है, सी टू एच फाइव यहां है, सेकेंडरी अल्कोहल। अब थर्ड केमिकल रिएक्शन क्या होगी? एसीटोन की कराएंगे हम। Third chemical reaction C two H five M G B R की C H three C O C H three से कराएंगे एसीटोन से। तो C double bond O C H three C H three, इसकी रिएक्शन हम कराएंगे C two H five M G B R, C two H five M G B R, फिर ये वही होगा, slightly negative slightly positive slightly negative slightly positive, C two H five carbon से जुड़ेगा और एम जी यहां जुड़ जाएगा, ट्रांजिशन कॉम्प्लेक्स बनेगा। सी एच थ्री यहाँ, सी एच थ्री यहाँ, और इस कार्बन से जुड़ जाएगा सी टू एच फाइव और इस ऑक्सीजन से जुड़ जाएगा एम जी बी आर। फिर ट्रांजिशन कॉम्प्लेक्स बना, proceed hydrolysis, proton transfer reaction, hydrolysis, ये सीधा जाकर इससे जुड़ेगा और बन जाएगा C H three tertiary alcohol.
थ्री डिग्री अल्कोहल। और लास्ट में कार्बन डाइऑक्साइड की रिएक्शन कराएंगे हम जी बी आर से। चौथी chemical reaction C two H five M G B R की रिएक्शन हम कराएंगे कार्बन डाइऑक्साइड से। Carbon dioxide C double bond O double bond O, C two H five M G B R, एक बॉन्ड टूटेगा कार्बन डाइऑक्साइड का, स्लाइटली नेगेटिव स्लाइटली पॉजिटिव, ये slightly negative slightly positive, C two H five फिर कार्बन से जुड़ेगा और एम जी बी आर इस ऑक्सीजन से जुड़ जाएगा, ट्रांजिशन कॉम्प्लेक्स बनेगा। तो सी डबल बॉन्ड ओ ऐसा का ऐसे ही रहेगा, यहां जुड़ जाएगा सी टू एच फाइव, ये ऑक्सीजन बॉन्ड टूटेगा ओ और यहां पर एम जी बी आर आएगा। हाइड्रोलाइसिस रिएक्शन कराएंगे, प्रोटॉन ट्रांसफर रिएक्शन होगी, यहां जुड़ जाएगा तो ये हो जाएगा C double bond O C two H five O H M G two positive और ये बन जाएगा एसिड। कौन सा एसिड है? सी टू और सी, यानी कि प्रोपेनोइक एसिड, प्रोपेनोइक एसिड। तो ये सारी केमिकल रिएक्शन कंप्लीट हुई स्टूडेंट्स। अब थर्ड सेक्शन में, थर्ड सेक्शन में टोटल आपको होंगे दस क्वेश्चन दिए जाते हैं, जिसमें से पांच की आपको चॉइस होती है। तो थर्ड सेक्शन में पहला क्वेश्चन आता है, थर्ड सी सेक्शन सी में पहला आता है illustrate any five principle of green chemistry and give green synthesis method of preparation of paracetamol. Green chemistry क्या है? ग्रीन केमिस्ट्री देखिए, केमिस्ट्री ग्रीन केमिस्ट्री एक ऐसा तरीका होता है, हम ऐसे केमिकल जनरेट करते हैं कि उसे बनाने बनाते वक्त हम बहुत सारी चीज़ों का ध्यान दें ताकि इकोलॉजिकल बैलेंस बना रहे, ठीक है ना, और जो एनवायरनमेंट को ज़्यादा नुकसान ना पहुंचे, हमें ज़्यादा नुकसान ना पहुंचे, इन सबको ध्यान में रखते हुए पूरा स्ट्रक्चर ऐसा तैयार करें किसी केमिकल को बनाने के लिए कि वो केमिकल ज़्यादा पॉइजनस ना हो। उसको बनाते वक्त जितना भी पूरा प्रोसेस को हम अडॉप्ट करें, अपनाएं, तो वो पूरा प्रोसेस कैसा हो, ग्रीनरी वे में हो, यानी कि उसको बनाने का तरीका ऐसा हो कि जब आ, वो पूरा प्रोसेस इस तरह की तरीका का हो कि उससे पॉइजनस केमिकल बाहर ना आए, ठीक है ना, डेरिवेटिव उसके ऐसे ना बनकर तैयार हो जो ज़्यादा नुकसानदेह हो। अगर हम उसका केमिकल बाहर भी डालें तो वो एनवायरनमेंट को ज़्यादा नुकसान ना पहुंचे। तो इस पूरे प्रोसेस को हम कहते हैं ग्रीन वे, यानी कि ग्रीन केमिस्ट्री वो तरीका है किसी केमिकल को बनाने का, उस केमिकल को समझने का, उसको आइडेंटिफाई करने का, प्रोसेस करने का, ठीक है ना, जनरेट करने का, ताकि सेफर तरीका अपनाएं और एनवायरनमेंट को कम से कम नुकसान पहुंचे, हमें कम से कम नुकसान पहुंचे, उसे कहते हैं ग्रीन केमिकल या ग्रीन वे या ग्रीन केमिस्ट्री। तो ग्रीन केमिस्ट्री में वो सारी चीज़ें पढ़ते हैं। अब उसके कुछ प्रिंसिपल्स है। प्रिंसिपल्स अगर उन सारे इसमें ग्यारह प्रिंसिपल्स बारह प्रिंसिपल्स होते हैं, वो बारह के बारह प्रिंसिपल को अगर हम अडॉप्ट कर लें तो हम ग्रीन केमिस्ट्री को अच्छी तरह समझ पाते हैं और सेफर केमिकल को हम जनरेट या प्रोड्यूस कर पाएंगे, ठीक है ना। तो उसके प्रिंसिपल क्या है ग्रीन केमिस्ट्री के, पांच बेसिक प्रिंसिपल क्या है जो कि मेन है। प्रिवेंट वेस्ट, केमिकल का डिजाइन ऐसा करें ताकि वेस्टेज कम हो, यानी कि कचरा कम हो, केमिकल सारा जो भी हम रिएक्टेंट ले वो सारा रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कंप्लीट हो जाए, उसका बाहर से वेस्टेज बिल्कुल ना हो। अगर ऐसा होगा तो क्या होगा, कचरा कम होगा, वेस्टेज कम होगा, और इससे क्या होगा, वो वो कचरा क्या होगा, एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। Maximise atom economy, second principle इसका मैक्सिमाइज एटम इकोनॉमी। किसी केमिकल का डिजाइन ऐसा तैयार करें, सिंथेसिस प्रोसेसिंग को ऐसा तैयार करें ताकि फाइनल प्रोडक्ट जो तैयार हो बनने के बाद में उसमें maximum proportion of starting material हो, यानी कि स्टार्टिंग मटेरियल जो रॉ मटेरियल हमने लिया था उसका ज्यादा से ज्यादा प्रोपोर्शन प्रोडक्ट में चला जाए, ठीक है ना, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट में चला जाए, वो जाया ना हो, बेकार ना हो, तो उसको कहते हैं maximise atom economy. Third basic principle इसका ग्रीन केमिस्ट्री का, design less hazardous chemical synthesis. ऐसे केमिकल को जनरेट करें, डिजाइन करें जो कि पॉइजनस या हैजार्डस ना हो। हैजार्डस का मतलब होता है ज्यादा नुकसान ना पहुंचाए। तो design synthesis to use generate less hazardous chemical, chemical कम पॉइजनस हो, कम हैजार्डस होता है, ऐसे केमिकल को हम डिजाइन करें। चौथा बेसिक प्रिंसिपल है सेफर केमिकल, सेफर केमिकल और प्रोडक्ट को हम डिजाइन करें। सेफर यानी कि सेफ हो, उसको हम यूज करने में आसानी हो, सेफ तरीका हो, वो हमें नुकसान ना पहुंचाए, आसानी से हम उसको डिजाइन ऐसे करें केमिकल को, प्रोडक्ट को, ताकि वो फुली इफेक्टिव हो, येट हैव लिटिल और नो टॉक्सिसिटी, ताकि उसमें कोई कोई भी टॉक्सिसिटी, पॉइजनसिटी ना हो, टॉक्सिसिटी ना हो, वो ज़्यादा हमें टॉक्सिसिटी ना हो, ठीक है ना, उसे हम यूज़ करें और यूज़ करते वक्त क्या हो, आसानी से वो यूज़ हो जाए और टॉक्सिक भी ना हो, तो ऐसे केमिकल डिजाइन करें। और लास्ट में use safe safer solvent and reaction condition. अगर हम कोई केमिकल को बना रहे हैं, जनरेट कर रहे हैं, तो सॉल्वेंट में अगर उस केमिकल को बना रहे हैं तो वो सॉल्वेंट भी कैसा हो, सेफ हो, यानी कि वो भी नुकसान ना पहुंचाए, ठीक है ना। जैसे पानी है, सेफर केमिकल है, तो वाटर को आप ले सकते हैं, ठीक है ना। और रिएक्शन कंडीशन भी सेफ हो, रिएक्शन ऐसी ना हो कि अगर हम केमिकल को बनाए तो एकदम से तेजी से उसमें से आग निकल जाए या एकदम से ब्लास्ट हो जाए, तो रिएक्शन कंडीशन भी क्या हो, कंट्रोल में हो। अवॉइड यूजिंग सॉल्वेंट, ज्यादातर तो आप सॉल्वेंट को अवॉइड ही कर सकते हैं, सेपरेशन एजेंट को भी अवॉइड कर सकते हैं। तो ये कुछ बेसिक प्रिंसिपल थे जिसको हम ग्रीन केमिकल के बेसिक प्रिंसिपल कहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है classify liquid crystals. Liquid crystals क्या होते हैं, इसको क्लासीफाई करो टेम्परेचर के बेस पर और एप्लीकेशन इसकी बताएं। देखिए लिक्विड क्रिस्टल्स क्या होते हैं, लिक्विड क्रिस्टल्स वो होते हैं केमिकल जो कि लिक्विड की भी प्रॉपर्टी शो करते हैं और कुछ क्रिस्टल की भी प्रॉपर्टी शो करते हैं। लिक्विड की प्रॉपर्टीज जैसे कि लिक्विड को हम नीचे फ्लो करते हैं तो वो बह जाते हैं, फ्लूडिटी होती है। इसी तरह से लिक्विड क्रिस्टल भी क्या करते हैं, फ्लूडिटी को शो करते हैं, राइट। लिक्विड क्रिस्टल्स के अंदर सरफेस टेंशन भी।
सरफेस टेंशन को भी शो करता है लिक्विड क्रिस्टल्स, ठीक है ना, विस्कोसिटी को भी शो करता है। तो फ्लूइडिटी हो गया, लिक्विड की प्रॉपर्टी भी शो करते हैं, क्रिस्टल की प्रॉपर्टी शो करते हैं, ऐसे केमिकल को कहते हैं liquid crystals, right. Liquid crystals is a state of matter whose properties are in between those of the conventional liquids and those of the solid crystals. Crystal की एनाइसोट्रोपिक प्रॉपर्टी शो करते हैं लिक्विड क्रिस्टल्स। लिक्विड क्रिस्टल्स को हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, तो थर्मोट्रॉपिक होता है, एक होता है lyotropic liquid crystal. Thermotropic temperature के बेस पर लिक्विड क्रिस्टल्स को बनाए जाते हैं, यानी कि हीट के बेस पर। लिक्विड क्रिस्टल्स मेनली क्या होते हैं, ऑर्गेनिक केमिकल होते हैं। ऑर्गेनिक केमिकल होते हैं, उनको टेम्परेचर दिया जाता है, हीट दिया जाता है, तो वो पिघलना शुरू हो जाते हैं। जब वो पिघलना शुरू हो जाते हैं तो वो टर्बिडिटी की कंडीशन में पहुंच जाते हैं, यानी क्लाउडी अपीयरेंस आ जाता है, धुंधलापन, जैसे कि बादल का धुंधलापन होता है ना, जैसे मिल्क को पानी में डाल देते हैं ऐसा कलर आ जाता है, इस तरह से कलर आना शुरू हो जाता है, टर्बिडिटी आने लगती है। तो वो स्टेट जो कि टर्बिडिटी की स्टेट होती है उसको उसे कहते हैं मीजोमॉर्फिक स्टेट। मीजोमॉर्फिक स्टेट में ऑर्गेनिक केमिकल एक खास क्लास के होते हैं, वो ऑर्गेनिक केमिकल जो को हीट देते हैं तो वो क्या होते हैं, टर्बिडिटी आ जाती है, क्लाउडी अपीयरेंस आ जाता है, मीजोमॉर्फिक स्टेट कहते हैं उसे। तो वो स्टेट कहलाती है लिक्विड क्रिस्टलाइन स्टेट। और ज्यादा हीट देते हैं तो वो क्लियर लिक्विड बन जाते हैं, यानी कि जैसे कि पानी, इस तरह से ट्रांसपेरेंसी आ जाती है। तो जो बीच की स्टेट होती है टर्बिडिटी वाली स्टेट, उसको कहते हैं मीजोमॉर्फिक स्टेट, और वही लिक्विड क्रिस्टलाइन स्टेट होती है। अगर टेम्परेचर के बेस पर हम लिक्विड क्रिस्टल को बनाते हैं तो उसे कहते हैं थर्मोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल्स, ठीक है ना। टेम्परेचर की रेंज को कहते हैं लिक्विड क्रिस्टलाइन टेम्परेचर रेंज, जैसे कि कोलेस्ट्रॉल बेंजोएट है, पैराइजॉक्सी एनिसोल है, पैराइजॉक्सी फिनोलेट है। अब इसमें से कोई एक पैराइजॉक्सी एनिसोल एक लिक्विड क्रिस्टल है जिसको जो कि 116 116 डिग्री सेंटीग्रेड और 135 के बीच में मीजोमॉर्फिक स्टेट आती है, जिसको हम कहते हैं लिक्विड क्रिस्टलाइन स्टेट। अब ये जो थर्मोट्रॉपिक लिक्विड क्रिस्टल है ये तीन तरह के होते हैं, निमेटिक लिक्विड क्रिस्टल से, कोलेस्टेरिक लिक्विड क्रिस्टल से और smectic liquid crystal. Nematic thread like structure होता है और निमेटिक जो होता है total loss of the positional order होता है, नियर नियर नॉर्मल फ्लो, आसानी से फ्लो हो जाते हैं, ठीक है ना। इसे कहते हैं nematic liquid crystals. They point in the same direction, वो एक ही डायरेक्शन में पॉइंट करते हैं। ऐसे फ्लो होंगे तो वो इसी तरह से फ्लो होते जाएंगे, इसी तरह से आगे पीछे फ्लो होते जाएंगे। ये सारे एक दूसरे के विद रेस्पेक्ट टू फ्लो होते रहते हैं। ये एक लाइन इस तरह से फ्लो होगी, दूसरी लाइन भी इस तरह से फ्लो होगी, तीसरी लाइन भी इस तरह से फ्लो होगी। तो इस तरह से नॉर्मल फ्लो में फ्लो होते हैं, डायरेक्शन एक एक जगह से स्टार्ट होते हैं, दूसरी जगह जाकर रुकते हैं, तो इसे कहते हैं निमेटिक लिक्विड क्रिस्टल। पैराइजॉक्सी एनिसोल इसका एक गुड एग्जांपल है। दूसरा आता है कोलेस्टेरिक लिक्विड क्रिस्टल, इसको हम कहते हैं ट्विस्टिक निमेटिक स्ट्रक्चर के नाम से भी जाना जाता है। ट्विस्टेड निमेटिक स्ट्रक्चर का मतलब होता है कि ऐसा स्ट्रक्चर जो कि एक प्लेन तो कैसा होता है, निमेटिक जैसा होता है, लेकिन नीचे का अगर देखें तो वो कुछ मुड़ा हुआ होता है। कोलेस्टेरिक लिक्विड क्रिस्टल्स इस तरह से होता है कि एक प्लेन में तो सारे मॉलिक्यूल कैसे होते हैं, निमेटिक जैसे लगते हैं, लेकिन दूसरे प्लेन में वही मॉलिक्यूल जो होते हैं मुड़े हुए होते हैं, यानी कि ट्विस्टेड होते हैं, जैसे कि रस्सी को मोड़ दिया जाता है, ठीक है ना, इस तरह से इसकी डायरेक्शन इस तरह से, इस तरह से, फिर ये इस तरह से हो जाती है इसकी डायरेक्शन, और फिर इस तरह से आ जाती है इसकी, ये इस तरह से, इसकी डायरेक्शन इस तरह से, इसकी डायरेक्शन इस तरह से, इस तरह से। तो एक जो है one plane just like nematic, लेकिन दूसरा प्लेन जो है ये कैसा है, twisted nematic structure, twisted nematic structure, इसे कहते हैं कोलेस्टेरिक लिक्विड क्रिस्टल्स, ठीक है ना, इसे कोलेस्टेरिक लिक्विड क्रिस्टल्स का नाम दिया जाता है। और तीसरा जो होता है smectic liquid crystals. Smectic liquid crystals क्या होते हैं, class of thermotropic liquid crystals look like a soap, soap की तरह से होते हैं, means the smectic mesophase are soap like, soap की तरह से होते हैं। There are small amount of positional as well as small amount of the orientational order. The long axis of the molecules are parallel to the perfect director और molecules are parallel to each other perpendicular to the plane. अब ये तो था कोलेस्टेरिक, और अगर हम स्मैक्टिक देखें तो स्मैक्टिक के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं प्लेन के परपेंडिकुलर होते हैं, ये पैरेलल होते हैं, molecules are parallel to the plane. ये कैसे होते हैं, प्लेन्स के परपेंडिकुलर लाई करते हैं, इस तरह से प्लेन्स के परपेंडिकुलर होते हैं, और molecules are perpendicular to planes, लेकिन molecules are, molecules are parallel to each other. Perpendicular plane के तो परपेंडिकुलर होते हैं, लेकिन एक दूसरे के पैरेलल होते हैं, किसमें, स्मैक्टिक में, किसमें, स्मैक्टिक में। लेकिन इसमें क्या होता है, मॉलिक्यूल पैरेलल होते हैं प्लेन के और एक दूसरे के पैरेलल भी होते हैं, तो इस तरह के कंडीशन को कहते हैं हम। दूसरा लिक्विड क्रिस्टल्स होता है lyotropic liquid crystal. Lyotropic liquid crystals क्या होते हैं? अगर कोई कोई ऑर्गेनिक केमिकल में पानी मिला दिया जाता है और उसको घोल घोले हम, तो क्या होता है, डिजोल्व होना शुरू हो जाता है और फिर एक कैसी कंडीशन आ जाती है, क्लाउडी अपीयरेंस आ जाता है, क्लाउडी अपीयरेंस आता है और फिर हम पानी और डाल देते हैं, फिर सॉल्वेंट अगर और डाल देते हैं तो फिर क्या हो जाता है, क्लियर लिक्विड बन जाते हैं। तो अगर ऐसी कंडीशन आती है तो इसको कहते हैं lyotropic liquid crystal. Class of liquid crystals based on increase the concentration. तो ये कंसंट्रेशन पर डिपेंड करता है, सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन इंक्रीज करते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में, ठीक है ना। और वो क्या था, थर्मोट्रॉपिक, थर्मोट्रॉपिक था टेम्परेचर को बढ़ाने के बाद में बनता था। व्हेन सॉल्वेंट इज एडेड, जब सॉल्वेंट को ऐड किया जाता है, सम सब्सटेंसेस ऑर्गेनिक केमिकल होते हैं, फैटी एसिड्स होते हैं, they first form a mesophase, mesophase आता है, क्लाउडी अपीयरेंस आ जाता है। Further increase the amount of the solvent, जब सॉल्वेंट पानी और डाला जाता है, सॉल्वेंट और डाला जाता है, critical concentration, beyond critical concentration का मतलब होता है जैसे ही पानी को और ज्यादा ऐड करते हैं तो वो क्या बन जाता है, क्लियर लिक्विड हो जाता है, ठीक है ना। तो ये organic chemical, organic chemical C one concentration में मीजोफेज आ जाता है, ठीक है ना, क्लाउडी अपीयरेंस आ जाता है, और ज्यादा कंसंट्रेशन बढ़ाते हैं तो ये क्लियर लिक्विड बन जाते हैं। तो ये क्या हो जाता है, बियॉन्ड क्रिटिकल कंसंट्रेशन से क्लियर लिक्विड बन जाते हैं। और ये क्या बन गया है, लिक्विड क्रिस्टल्स बन जाते हैं सॉल्वेंट इफेक्ट पर, सॉल्वेंट एडिशन पर, ठीक है ना। ये ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन से होते हैं, saturated long chain saturated fatty acids होते हैं, राइट। लिक्विड लिक्विड क्रिस्टल्स की एप्लीकेशंस क्या है, देखिए लिक्विड क्रिस्टल्स बहुत सारे कामों में यूज होता है। लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले बनाई जाती है मोबाइल फोन में, टेलीविजन में होती है, लैपटॉप्स में होती है, वहां पर जो क्रिस्टल डिस्प्ले होती है, कैलकुलेटर्स में होती है, अल्फा न्यूमेरिक डिस्प्ले बनाई जाती है, ठीक है ना, एलसीडी बनाई जाती है लिक्विड क्रिस्टल्स की, लैपटॉप है, कंप्यूटर है, मोबाइल फोन है, इन सब में क्या हो जाती है, डिस्प्ले यूज होती है। Signal display, traffic signal, petrol pump के इंडिकेटर्स बनाने में होती है, एनालॉग डिस्प्ले होती है, ब्लड प्रेशर को मेजर करने के लिए डिस्प्ले पर रीडिंग्स आ जाती है, डिजिटल थर्मोमीटर बनाने के लिए, टीवी चैनल इंडिकेटर्स <clears throat> के लिए डिस्प्ले बनाई जाती है, पीएच मीटर में, कंडक्टोमीटर और पोटेंशियोमीटर में लिक्विड क्रिस्टल का यूज किया जाता है। Large area picture screen LCD बनाने के लिए इसका यूज किया जाता है। इमेज कन्वर्टर में भी यूज किया जाता है, अल्ट्रावायलेट और एक्सरे इमेज कन्वर्टर में इसका यूज किया जाता है। लार्ज स्क्रीन प्रोजेक्टर में यूज किया जाता है। नाइट विजन इक्विपमेंट, रात को पहनने वाले, रा, रात को यूज होने वाले इक्विपमेंट में यूज किया जाता है। Liquid crystals are also use in pharmaceutical industries और इसका बहुत ज्यादा यूज किया जाता है लिक्विड का मेकअप बनाने के लिए, मेकअप रिमूवर करने के लिए, लिप लिपस्टिक बनाने के लिए, लिप ग्लासेस में भी लिक्विड क्रिस्टल का यूज किया जाता है, जो कि कोलेस्टेरिक लिक्विड क्रिस्टल्स होते हैं। और लिक्विड क्रिस्टल्स कहाँ यूज होते हैं स्टूडेंट्स? इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस और भी ज़्यादा है। पॉलिएस्टर लिक्विड क्रिस्टल्स जो होते हैं develop for the fire resistance, fire resistance का यूज का, फायर रेजिस्टेंस क्लोथ बनाने के लिए यूज किया जाता है पॉलिएस्टर इंडस्ट्रीज में, मल्टी फाइबर बनाने के लिए ऑप्टिकल केबल्स में यूज किया जाता है। कोलेस्टेरिक लिक्विड क्रिस्टल्स का यूज किया जाता है स्किन पर रब करने के लिए, सरफेस पर स्मूथ करने के लिए, ट्यूमर को पहचानने के लिए, इन्फेक्शन के लिए, वेन्स, आर्टरीज, जहां पर स्किन पर अगर लिक्विड क्रिस्टल लगा दिया जाता है तो आर्टरीज चमकने लगती है, दिखने लगती है, तो वहां पर यूज किया जाता है, वो एरिया वार्म हो जाता है, ठीक है ना। तो ये सारी कंडीशन थी लिक्विड क्रिस्टल्स की। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इसका फोर्थ का A part, symmetrically substituted compounds having the even numbers of the cumulative double bonds exhibit optical isomerism. यह आइसोमेरिज्म का क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, जो कि आपका सेकंड यूनिट में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बार बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन, बहुत ध्यान से आप देखेंगे। तो asymmetrically substituted compounds having the even number of the cumulative double bonds exhibit optical isomerism, whereas the compounds having the odd number of the cumulative double bonds exhibit geometrical isomerism. Explain the giving reason. देखिए क्यूमुलेटिव कुमुलिन्स क्या होती है? Cumulenes asymmetrically substituted compounds having the even number of the double bonds. Even number में कुमुलिन्स वो होती है जो कार्बन कार्बन से मिलकर जो कंपाउंड्स बनता है, सिर्फ कार्बन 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 होता है, उसमें अगर डबल बॉन्ड्स होते हैं और ये डबल बॉन्ड्स क्या होते हैं, बार बार रिपीट हो रहा है, एक के बाद में एक डबल बॉन्ड, बीच में कोई भी सिंगल बॉन्ड नहीं आता, तो ऐसे इस तरह के कंपाउंड को कहते हैं कुमुलिन्स। कुमुलिन्स में ऑड नंबर में डबल बॉन्ड यानी कि तीन हो, पांच हो, सात हो, ऐसे डबल बॉन्ड्स होते हैं। तो ऐसे वाली कुमुलिन्स जो होती है asymmetrically substituted compounds having the even number, अगर इवन नंबर में डबल बॉन्ड्स हैं तो वो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा, और अगर ओड नंबर डबल बॉन्ड्स होगा तो वो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म को शो करेगा। ये क्वेश्चन है, इसका रीजन देना है। तो देखिए इसका रीजन क्या है, कुमुलिन्स जिसमें कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड्स रेगुलरली आता है, अगर ओड नंबर में है, ठीक है ना, ओड नंबर में डबल बॉन्ड्स होंगे तो वो क्या यू वो आ, क्या शो करेगा। देखिए ओड नंबर वाला जो कंपाउंड होगा वो जो है आ, इसमें ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म जो शो करेगा वो इवन नंबर वाला, ये वाला जो होगा वो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा, और ओड नंबर वाला करेगा ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। ये क्वेश्चन है। अब ओड नंबर और इवन नंबर दो तरह के चीजें हैं कुमुलिन्स, ठीक है ना। ओड नंबर इसकी कंडीशन भी देख लेते हैं स्टूडेंट्स। कंडीशंस क्या दी हुई, दी होती है? देखो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म में की कंडीशन क्या, molecule should be planar. Geometrical isomerism में कुमुलिन्स जो होगी उस वो कैसा होना चाहिए, मॉलिक्यूल जो होना चाहिए प्लेनर होना चाहिए, तभी ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा। और एरियल डिस्टेंस जो होता है सब्स्टिट्यूएंट्स ग्रुप का attach to the terminal carbon should be different by the rotation of the substituents groups of one terminal carbon. ये भी चीज बताएँगे। देखिए सेकंड पहली चीज है molecule should be planar, molecule planar होना चाहिए, यानी कि पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन, चौथा कार्बन, पहला कार्बन और लास्ट वाला कार्बन, ये एक ही प्लेन में होना जरूरी है। अगर एक ही प्लेन में है तो उसे कहेंगे मॉलिक्यूल शुड बी प्लेनर। अगर इस तरह से कंडीशन आती है तो वो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा, और अगर अलग-अलग प्लेन में आता है तो वो क्या होगा, वो कैसे शो करेगा, वो शो करेगा, अ, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। तो पहले देखिए odd number of the double bonds, odd number of the double bonds की कुमुलिन कैसी होती है, कार्बन कार्बन के बीच में जो है ओड नंबर में हो, ठीक है ना, एक दो तीन, तीन कार्बन है, तो इस तरह की कुमुलिन्स को कहेंगे हम odd number of the double bonds, ठीक है ना। Odd number of double bond वाला कुमुलिन्स होगा तो वो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा। अब इवन नंबर वाला का मतलब हो गया कार्बन कार्बन, अब दो डबल बॉन्ड्स हो या फिर चार डबल बॉन्ड्स हो, अगर चार होंगे तो पाँच कार्बन होंगे, तो ये दो नंबर, दो डबल बॉन्ड से इवन नंबर हो गया। इसमें कितने डबल बॉन्ड से, एक दो तीन चार, चार डबल बॉन्ड से, तो ये भी इवन नंबर हो गया। ये, ये इस तरह की कुमुलिन्स क्या, क्या शो करेगी, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म में क्या होगा, प्लेन जो होगा फर्स्ट टर्मिनल कार्बन, ये जो टर्मिनल कार्बन से ये सेम प्लेन में होना जरूरी है। और इवन नंबर वाले ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म कब शो करेगा कि टर्मिनल कार्बन अगर डिफरेंट प्लेन में है तो वो क्या करेगा, वो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा। अब देखिए यहां पर कंडीशन समझिए, condition for which geometrical isomerism. Geometrical isomerism में अभी बताया था ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म वही शो करते हैं जिसमें ओड नंबर में डबल बॉन्ड्स होंगे, ओड नंबर में डबल बॉन्ड्स होंगे, ठीक है ना, odd number of double bonds, right. अब यहां से देखते हैं, देखिए carbon, odd number of double bonds का मतलब हो गया एक दो, मान लीजिए तीन कार्बन वा, तीन डबल बॉन्ड वाली कुमुलिन्स है। डबल बॉन्ड कब बनता है, जब P, P orbital, P orbital को लाई करते हैं, यानी कि पी एक्स और पी एक्स, पी जेड और पी जेड पाई बॉन्ड बनाएँगे, P Y P Y pi bond बनाएगा और पी एक्स और पी एक्स क्या बनाता है, सिग्मा बॉन्ड बनाता है, ठीक है ना। डबल, एक डबल बॉन्ड्स में दो पाई बॉन्ड, एक डबल बॉन्ड्स में पाई बॉन्ड्स होता है। पाई बॉन्ड्स क्या होगा, ये वाला कार्बन और ये वाला कार्बन मान लीजिए पाई बॉन्ड बना रहा है, तो ये मान लीजिए पी वाई और इसका पी वाई डबल बॉन्ड्स बना लिया, ठीक है ना। अब इसका पी वाई तो यहां इन्वॉल्व हो गया, ये तो इससे डबल बॉन्ड्स नहीं, नहीं बना पाएगा। अब इससे क्या बनाएगा भाई ये, अब इसका पी जेड ऑर्बिटल इन्वॉल्व होगा डबल बॉन्ड बनाने के लिए, किससे, इससे। तो ये क्या होगा, ये बना लेगा पी जेड और पी जेड। इसका पी एक्स और इसका पी एक्स बचा है, इसका पी वाई और इसका पी वाई बचा है। अब यहां से देखें स्टूडेंट्स, इसका पी वाई और इसका पी वाई, ये डबल बॉन्ड बना लिया, पी वाई और पी वाई। अब यहां से चेक करें क्या ये टर्मिनल कार्बन्स, ये जो टर्मिनल कार्बन्स हैं और ये भी टर्मिनल कार्बन है, सेम प्लेन पर है, इसका पी वाई और इसका पी वाई सेम प्लेन पर है, तो सेम प्लेन वाला अगर सेम प्लेन में होगा तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा, ठीक है ना। सेम प्लेन है तो ये क्या होगा, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा। ये तो क्लियर हुआ। अब दूसरा आता है, सेकंड क्या है, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में क्या शो करना है, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में शो करना है कि डिफरेंट प्लेन में होने चाहिए। Carbon double bonds are even number, even number में डबल बॉन्ड्स हो, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पांच कार्बन, एक दो तीन चार। देखते हैं स्टूडेंट्स, इसका पी वाई और ये क्या है, पी वाई, इसके पी वाई से डबल बॉन्ड्स को लाई करेगा, ठीक है ना। अब इसका पी जेड, इसका पी जेड और इसका भी पी जेड, ये भी डबल बॉन्ड में आ गया, पी जेड पी जेड। अब इसका पी वाई, इसका पी वाई और इसका पी वाई, ये किसमें हो गया, P Y and P Y, double bond में इन्वॉल्व हो गया। इसका क्या बचा, पी जेड। अब इसका बचा है क्या, पी जेड, और इसका भी क्या होगा, पी जेड होगा।
अब इसका पीजेड ऑर्बिटल इन्वॉल्व है, इसका पीवाई है, तो ये क्या हो गया, डिफरेंट प्लेन हो गया। तो terminal carbons are terminal carbon, और ये भी क्या है, टर्मिनल कार्बन। तो terminal carbons are in different plane, तो कुमलिन तो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, ये क्लियर होता है। Write in short notes on UV shift, application of IR spectroscopy on molecular vibration. Next question आता है, देखिए यूवी शिफ्ट क्या है। यूवी शिफ्ट अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोस्कोपिकल शिफ्ट में, अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोस्कोपी में यूवी शिफ्ट का एक क्वेश्चन आता है। यूवी शिफ्ट कितनी तरह की होती है? देखिए यूवी शिफ्ट क्या होती है, अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोस्कोपिकल टेक्निक में हम जब पढ़ते हैं तो इसमें जो आ, सिग्नल निकल कर आते हैं, तो सिग्नल कैसे होते हैं, सिग्नल एक शार्प ब्रॉड पीक निकल कर आती है जो कि मैक्सिमम एब्जॉर्बेंस वाई एक्सिस पर लेते हैं और वेवलेंथ मैक्सिमम यानी कि लैम्डा मैक्स यहां लेते हैं, और इसमें एक ब्रॉड पीक निकल कर आती है यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपिकल टेक्निक में, ब्रॉड पीक निकल कर आती है और इसे कहते हैं लैम्डा मैक्स वैल्यू। इसके चार पॉइंट होते हैं। ये पीक्स जो होती है फोर टाइप्स में शिफ्ट होती है इस तरह से। अगर ये पीक राइट साइड में शिफ्ट होती है तो इसे कहते हैं लॉन्गर वेवलेंथ, अगर ये लेफ्ट साइड में होती है तो इसके कहते हैं शॉर्टर वेवलेंथ, अगर ये यहां की तरफ होगी तो इसे कहते हैं लॉन्गर वेवलेंथ, ठीक है ना, और अगर इस साइड में होगी तो इसको कहते हैं शॉर्टर वेवलेंथ। अगर ये इस साइड में शिफ्ट होती है तो इसे कहते हैं बैथोक्रोमिक शिफ्ट। यही शिफ्ट अगर लॉन्गर वेवलेंथ की तरफ शिफ्ट होती है तो इसको कहते हैं बैथोक्रोमिक शिफ्ट, जिसे हम रेड शिफ्ट कहते हैं, और ये क्रोमोफोर की वजह से होती है। अगर ये शॉर्टर वेवलेंथ की तरफ शिफ्ट होती है तो इसे कहते हैं हिप्सो, हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट, हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट, जिसको ब्लू शिफ्ट का नाम दिया जाता है। अगर मैक्सिमम एब्जॉर्बेंस मैक्सिमम होता है, ठीक है ना, लार्ज एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन कहते हैं, तो इसको कहते हैं हाइपर शिफ्ट। और अगर एब्जॉर्प्शन शॉर्ट होता है, कम होता है एब्जॉर्प्शन, तो इसको कहते हैं हाइपोक्रोमिक शिफ्ट, हाइपोक्रोमिक शिफ्ट। तो इस तरह से ये चार शिफ्ट होती है, ठीक है ना। बैथोक्रोमिक शिफ्ट जिसको रेड शिफ्ट कहते हैं, लॉन्गर वेवलेंथ की तरफ उस साइड में शिफ्ट होती है, ठीक है ना। अल्ट्रावायलेट रेडिएशन डाली जाती है किसी केमिकल पर, यूवी रेडिएशन, और ये एब्जॉर्ब करती है यूवी रेडिएशन। जो श-, जो पीक निकल कर आती है, अगर वो लॉन्गर वेवलेंथ की तरफ होगी तो उसे कहते हैं रेड शिफ्ट या बैथोक्रोमिक शिफ्ट कहते हैं। अगर, अ, अगर वही शिफ्ट शॉर्टर वेवलेंथ यानी कि इस साइड में होती है, शॉर्टर वेवलेंथ की तरफ शिफ्ट होती है, तो इसको कहते हैं, अ, हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट, जिसको कहते हैं ब्लू शिफ्ट। हाइपरक्रोमिक शिफ्ट क्या होती है? ग्रेटर एब्जॉर्बेंस यानी कि ऊपर की तरफ चली जाती है शिफ्ट। और हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट, हाइपोक्रोमिक शिफ्ट क्या, क्या कहते हैं? लोअर एब्जॉर्प्शन की तरफ कहते हैं, तो इसे कहते हैं यूवी शिफ्ट। इस तरह से आप इसको डिफाइन कर सकते हैं। एप्लीकेशन ऑफ आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या है? आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी की एप्लीकेशन ये है कि फंक्शनल ग्रुप को डिटेक्ट करने के लिए आईआर स्पेक्ट्रा यूज किया जाता है। मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई करने के लिए आईआर स्पेक्ट्रा का यूज किया, किया जाता है। केमिकल की प्योरिटी को निकालने के लिए, रेट ऑफ द केमिकल को आइडेंटिफाई करने के लिए आईआर स्पेक्ट्रा का यूज किया जाता है, आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपिकल टेक्निक को। क्रोमेटोग्राफिकल सेपरेशन सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है उसे डिटेक्ट करने के लिए आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी का यूज किया जाता है। Study of the hydrogen bonding and shape and symmetry of the molecule के लिए आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी का यूज किया जाता है। और लास्ट में मॉलिक्यूलर वेट निकालने के लिए आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपिकल टेक्निक का यूज किया जाता है, जिसमें फिंगरप्रिंट रीजन और फंक्शनल ग्रुप रीजन दोनों आते हैं निकल के, ठीक है ना। Illustrate the working of the diagrammatical representation of the cell reaction of lead acid storage battery and charge. ये पांचवें का फर्स्ट क्वेश्चन है। लेड स्टोरेज बैटरी क्या होती है, ठीक है ना। लेड स्टोरेज बैटरी जो होती है आ, या लेड एसिड बैटरी किसे कहते हैं? लेड एसिड बैटरी या लेड स्टोरेज बैटरी उस बैटरी को कहते हैं जब हम बैटरी जो घर में यूज करते हैं उससे हमें करंट लेना होता है और फिर जब वो डिस्चार्ज हो जाती है तो फिर उसमें करंट हम डालते हैं, ठीक है ना। यानी कि ये दोनों काम पर का, दोनों फंक्शन पर काम करती है, चार्जिंग एंड डिस्चार्जिंग दोनों प्रोसेस पर काम करती है। तो लेड एसिड बैटरी जो है चार्जिंग एंड डिस्चार्जिंग दोनों पर काम करती है lead acid battery. Lead acid battery है क्या? लेड एसिड बैटरी जो होती है एक सेकेंडरी स्टोरेज बैटरी है। Lead storage battery is secondary battery which works both function.
Charging and discharging both, ठीक है ना। अब इसका डायग्राम कैसा होगा, देखिए लेड एसिड बैटरी में जो होता है लेड की प्लेट्स होती है और लेड डाइऑक्साइड की प्लेट्स होती है। तो इसको हम, इसका डायग्राम हम कैसे बनाएं, तो डायग्राम बनाने के लिए इसमें एक तो लेड की प्लेट्स को शो करना पड़ता है, सिक्स में लेड की प्लेट्स होती है फास्ट, और इससे कनेक्टेड जो होती है टोटल सिक्स प्लेट्स को आपको दिखाना पड़ेगा। लेड का इलेक्ट्रोड है और उससे जुड़ी हुई प्लेट्स टोटल सिक्स होनी जरूर चाहिए, सिक्स से ज्यादा ना हो, सिक्स से कम नहीं हो। वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, और सारी कैसी होनी चाहिए, पैरेलल होनी चाहिए। सारी प्लेट्स कैसी होनी चाहिए, पैरेलल कॉम्बिनेशन में आप शो करेंगे। और दूसरी प्लेट्स जो होती है वो होती है लेड डाइऑक्साइड की, और एक दूसरे से बिल्कुल भी कनेक्ट नहीं होनी चाहिए। एक तरह की प्लेट तो एक दूसरे से कनेक्ट हो, लेकिन दूसरी तरह की प्लेट्स एक दूसरे से कनेक्ट बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अब दो इलेक्ट्रोड्स होते हैं इसके अंदर, एक लेड का होता है और एक लेड डाइऑक्साइड का, और ये पूरी तरह से कवर्ड होती है एक प्लास्टिक के हार्ड बॉक्स के अंदर। एक प्लास्टिक का हार्ड बॉक्स होता है और उसके अंदर ये पूरी तरह से कवर्ड होती है। इसमें बीच-बीच में पॉइंट्स होते हैं जहां से हम डिस्टिल वाटर इसमें डाल सकते हैं, और इसके अंदर भरा हुआ होता है एसिड, और वो एसिड कौन सा होता है student, H two S O four, diluted acid होता है एच टू एस ओ फोर। एक तो होता है इसमें लेड इलेक्ट्रोड और एक होता है लेड डाइऑक्साइड। ये एनोड होता है और ये होता है कैथोड, ठीक है ना। तो एनोड इसके अंदर जो होता है लेड होता है और कैथोड होता है लेड डाइऑक्साइड, राइट। और इसके अंदर एसिड जो होता है इलेक्ट्रोलाइट होता है, जो कि 20 से लेकर 21% डाइल्यूटेड एच टू एस ओ फोर इसके अंदर भर दिया जाता है। अब ये दोनों फंक्शन पर काम करती है स्टूडेंट्स, चार्जिंग एंड डिस्चार्जिंग दोनों ही काम फंक्शन पर काम करेगी। चार्जिंग प्रोसेस क्या है और डिस्चार्जिंग प्रोसेस क्या है। तो फंक्शन, फंक्शन क्या है, पहले डिस्चार्जिंग प्रोसेस पर देखते हैं। डिस्चार्जिंग प्रोसेस पर। डिस्चार्जिंग प्रोसेस में क्या होता है, केमिकल एनर्जी जो कि स्टोर होती है, केमिकल एनर्जी का कन्वर्जन होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। केमिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो जाती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है ना। अब इसकी एक्टिविटी क्या होती है, एनोड और कैथोड क्या होते हैं। एनोड पर लेड प्लेट होती है, ये क्या होता है, दो इलेक्ट्रॉन को रिलीज करता है, perform oxidation, right. H two S O four इसके अंदर भरा हुआ होता है, ये टूट जाता है अपने आयंस में, राइट। लेड टू पॉजिटिव जो होता है इससे एक सल्फेट आयंस रिएक्शन कर जाता है और लेड प्लेट सारी कवर्ड होना शुरू हो जाती है सल्फेट से। एनोडिक रिएक्शन में यह होता है, देखिए लेड प्लेट जो होती है वो इलेक्ट्रॉन को रिलीज करना शुरू कर देगी, इलेक्ट्रोलाइट एच टू एस ओ फोर है वो टूट जाएगा हाइड्रोजन आयंस और सल्फेट आयन में, सल्फेट आयन लेड प्लेट पर जाकर चिपकना शुरू हो जाता है और लेड सल्फेट बनना शुरू हो जाता है। ये एनोडिक रिएक्शन हो जाती है। कैथोड पर क्या होगा, देखिए कैथोड पर लेड डाइऑक्साइड होगा, इलेक्ट्रॉन्स एनोड से होता हुआ कैथोड की तरफ जाएगा, एनोड से होता हुआ कैथोड की तरफ जाएगा और हाइड्रोजन आयंस जो है ये भी रिएक्शन करेंगे। तो यहां पर lead two positive, lead dioxide जो होता है लेड टू पॉजिटिव आयंस में टूट जाएगा और टू एच टू ओ बनेगा, ठीक है। अब लेड टू पॉजिटिव आयंस, देखिए चार हाइड्रोजन यहां मिल आ गए, दो सल्फेट आयन में से एक सल्फेट आयन यहां जाकर जुड़ गया। अब एक सल्फेट आयन बचता है, एक सल्फेट आयन जो है लेड डाइऑक्साइड की प्लेट पर जो कि लेड टू पॉजिटिव आयन में कन्वर्ट हुआ उस पर जा जाकर चिपकना शुरू हो जाता है और सारी लेड डाइऑक्साइड की प्लेट भी क्या हो जाती है, सल्फेट से कवर अप होना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो लेड की प्लेट्स भी और लेड डाइऑक्साइड दोनों की प्लेट्स भी क्या होती है, सल्फेट से कवर अप होना शुरू हो जाती है और लेड सल्फेट बनना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से नेट रिएक्शन अगर हम देखें, भाई लेड था और लेड डाइऑक्साइड था, चार हाइड्रोजन और दो सल्फेट आयन से रिएक्शन करके दो लेड सल्फेट बन गए और टू एच टू ओ बन गया, और साथ साथ में हमें क्या मिल गई, एनर्जी मिल गई। तो ये इसकी नेट केमिकल रिएक्शन हो जाती है। जब सारी प्लेट्स लेड, अ, सल्फेट से, सल्फेट से कवर अप होना शुरू हो जाती है तो रिएक्शन रुक जाती है, और रिएक्शन जब रुक जाती है तो बैटरी क्या हो जाती है, डिस्चार्ज हो जाती है। और डिस्चार्ज होने के बाद में फिर इसको चार्जिंग, चार्ज करना जरूरी हो जाता है। तो चार्जिंग प्रोसेस में क्या होता है, एनोड जो था पहले वो कैथोड बन जाता है, और जो कैथोड था पहले यानी कि बाहर से आप एक्सटर्नल चार्जर इसमें यूज करके इससे करंट दिया जाता है, तो एनोड जो था वो कैथोड बन जाता है, कैथोड एनोड बन जाता है। इस तरह से ये कंडीशन इसमें अप्लाई की जाती है। तो एनोड का कैथोड, जो पहले लेड की प्लेट थी वो जो पहले लेड की प्लेट थी अब वो कैथोड बन जाएगी, ठीक है ना। तो यहां पर एट कैथोड, कैथोड पर क्या बना हुआ है स्टूडेंट्स, लेड सल्फेट बना हुआ है। कैथोड पर क्या बना हुआ है, लेड सल्फेट। और लेड सल्फेट जब कैथोड पर बना हुआ है तो चार्जिंग प्रोसेस में इसमें बाहर से इलेक्ट्रॉन्स को दिया जाता है। जब बाहर से इलेक्ट्रॉन देते हैं तो लेड का रिस्टोरेशन हो जाता है और सल्फेट रिलीज हो जाता है, ठीक है ना। चार्जिंग प्रोसेस में पहली रिएक्शन ये आती है। सेकंड क्या है, एट एनोड। अब एनोड जो कि पहले कैथोड था वहां पर भी क्या है, लेड सल्फेट बना हुआ है। लेड सल्फेट जब वहां बना हुआ है और टू एच टू ओ वहां पर ऑलरेडी है, तो ये क्या हो जाता है, लेड डाइऑक्साइड रिलीज कर देता है। एक सल्फेट आयंस रिलीज होते हैं और चार इसमें हाइड्रोजन आयंस यहां से निकल जाते हैं और दो इलेक्ट्रॉन्स यहां पर बन जाते हैं। जब नेट रिएक्शन होगी तो नेट रिएक्शन में क्या होता है, दो lead sulphate plus two H two O और प्लस एनर्जी इसको दी जाती है, बाहर से करंट इसको सप्लाई किया जाता है, तो ये लेड रिस्टोर हो जाता है, लेड डाइऑक्साइड की प्लेट्स रिस्टोर हो जाती है, चार हाइड्रोजन मिल जाते हैं और दो सल्फेट आयन हो जाती है। और लास्ट में एसिड जो कि इसमें कम हुआ था वो भी रिस्टोर हो जाता है। एसिड रिस्टोर कैसे होगा, चार हाइड्रोजन और दो सल्फेट, ये आपस में रिएक्शन करके two H two S O four बना लेते हैं और एसिड का भी रिस्टोरेशन हो जाता है। तो इस तरह से सारी चीजें इसमें कंप्लीट हो जाती है। एसिड, अ, लेड एसिड बैटरी में चार्जिंग और डिस्चार्जिंग दोनों प्रोसेस कंप्लीटली इसमें कंप्लीट हो जाते हैं। चार्जिंग में और डिस्चार्जिंग प्रोसेस, चार्जिंग में एक, अ, जो है बाहर से करंट देना पड़ता है, डिस्चार्जिंग में हम करंट इससे लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव का briefly explain wet corrosion. Wet corrosion क्या है, मेटेलिक कोटिंग क्या होती है। देखिए वेट कोरोजन मेनली इसको हम समझते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल थ्योरी से, इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन से, जिसमें आयरन का कोरोजन होता है, आयरन का रस्टिंग ऑफ आयरन होता है, यानी कि जंग, लोहे पर जंग लगता है। इलेक्ट्रोकेमिकल थ्योरी के अकॉर्डिंग इसको समझा जाता है। कंडीशन क्या होती है, आयरन अगर मॉइस्चर में रखा जाता है, मॉइस्चर का मतलब होता है नमी में रखा जाता है, सनलाइट इस पर गिरती है, टेम्परेचर सूटेबल होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ऑक्सीजन इसे मिलता है, तो लोहे पर जंग लगना शुरू हो जाता है। और इसका जो मेनली फार्मूला होता है रस्टिंग ऑफ आयरन का F E two O three X H two होता है, यानी इसे कहते हैं रस्टिंग ऑफ आयरन। मैकेनिज्म में क्या होता है, एनोड और कैथोड पर ये सारी केमिकल रिएक्शन होती है। एनोड क्या होता है, एक आयरन का पीस रखा होता है, इस पर कुछ वाटर ड्रॉपलेट चिपक चिपकी होती है, ठीक है ना। तो नीचे वाला वाटर ड्रॉप के नीचे वाला हिस्सा इसे कहते हैं लेस ऑक्सीजनेटेड एरिया, जो कि एनोड का काम करता है। और यहाँ पर जहाँ पर ऑक्सीजन ज़्यादा आती है, डायरेक्ट अटैच अटैच करती है, तो ये हाईली ऑक्सीजनेटेड एरिया होता है, जहाँ पर जंग लगना यहाँ से शिफ्ट होकर रस्ट यहाँ बनना शुरू हो जाता है। ये कैथोड का काम करता है और ये एनोड होता है। इस तरह से रस्टिंग ऑफ आयरन होती है। तो एनोड क्या होता है, कैथोड क्या होता है, ये मैंने बता दिया आपको। मॉइस्चर इसमें इलेक्ट्रोलाइट का काम करता है और आयरन पर रस्टिंग ऑफ आयरन करना होना शुरू हो जाता है। एनोडिक कोटिंग क्या, कोटिंग क्या होती है? एनोडिक कोटिंग का मतलब ये होता है कि देखिए कोटिंग का मतलब क्या होता है, एक मेटल पर दूसरे मेटल की लेयर को चिपकाना, एक मेटल पर दूसरे लेयर मेटल को चिपकाना, उस पर अटैच करना, उसे कोटिंग कहते हैं। तो कोटिंग दो तरह की होती है, एनोडिक कोटिंग और कैथोडिक कोटिंग। एनोडिक कोटिंग क्या होती है, ये एक तरह की टाइप ऑफ कोटिंग है, material utilise for the anodization coated metal act as a new anode. एक मेटल पर दूसरे मेटल की पतली लेयर को चढ़ाना, उसे कहते हैं कोटिंग। और एनोडिक कोटिंग का मतलब होता है जैसे कि आयरन है, आयरन पर जिंक की कोट कर देना, आयरन जो कि एनोड का काम कर रहा था, अब एक नया एनोड बन जाता है जिंक, तो ये सेक्रीफिशियल एनोडिक कोटिंग भी कहते हैं इसको। Provide increase the thickness, thickness को इंक्रीज कर देता है, कलर चेंज कर देता है, प्रोटेक्शन देता है टू द एल्यूमिनियम और any type of the substrate. This coating consist of the oxide film is created on metal. Oxide film बना देते हैं मेटल के ऊपर इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस के through, metal acting as an new anode, और मेटल एक नया एनोड बनकर तैयार हो जाता है, इसको कहते हैं anodic coating. Anodic coating is a classification of the metallic coating of metal in which anodic to the base metal.
Zinc, aluminium and cadmium are example of the anodic coating. Zinc की कोटिंग कर सकते हैं, एल्यूमिनियम की कोटिंग कर सकते हैं, कैडमियम की कोटिंग कर सकते हैं। इस तरह से इसे हम कहते हैं एनोडिक कोटिंग। इस तरह से कैथोडिक कोटिंग जो होती है, एक सेल के अंदर दो इलेक्ट्रोड डूबे हुए, ठीक है ना, उस पर करंट आप एनोड पर, एनोड को कैथोड बना दिया जाता है, कैथोड को एनोड बना दिया, बना दिया जाता है। तो इस तरह से एनोड पर कैथोडिक कोटिंग कर दी जाती है। तो cathodic coating protection is involve reverse the flow of current between the two dissimilar electrode. दो, दो डिसिमिलर इलेक्ट्रोड है, उस पर रिवर्स करंट फ्लो कराया जाता है। The anodic protection involve suppression of the anodic reaction by adjusting potential of the more reactive metals, uh, metal. The cathodic protection can be achieved by sacrificial method and impress current method. Impress current method के थ्रू इस पर हम कोटिंग कर सकते हैं एक मेटल को कि दूसरी मेटल से, ठीक है ना। Cathodic coating involves coating of metal which cathodic uh, with respect to the substrate is an electrochemical cell. The purpose of this type of the coating is to protect the substrate from the corrosion. Substrate का मतलब होता है मेटल को कोरोजन से बचाना होता है, कोरोसिव एनवायरनमेंट से बचाना होता है। Accelerated corrosion of the substrate occurs in cathodic coating fails to protect the substrate. की डिफरेंस, डिफरेंस क्या है दोनों में? डिफरेंस ये है कि एनोडिक और cathodic protection is that in anodic protection the substance to be protected act as in uh, as the anode, whereas anodic coating में सबस्ट्रेट uh, जो होता है एनोड की तरह से बिहेव करता है और कैथोडिक कोटिंग प्रोटेक्शन में the surface to be protected act as cathode, और सरफेस कैथोड हो जाता है, यानी कि नया मेटल जो जिस पर मेटल की कोटिंग की जाती है एनोड एनोड की तरह से ही काम करता है तो एनोडिक कोटिंग होगी, और अगर एनो सबस्ट्रेट जो होगा वो कैथोड की तरह से काम करेगा तो उसे कैथोडिक कोटिंग कहते हैं, ठीक है ना। अब ये with the help of the neat and clean diagram bomb calorimeter, a sample of coal contains sixty eighty nine percent of carbon, eight percent of hydrogen and ash three percent. With the help of the neat and clean diagram explain the working of bomb calorimeter. Bomb calorimeter क्या है? बॉम्ब कैलोरीमीटर जो होता है, बॉम्ब कैलोरीमीटर के थ्रू हम क्या कर, करते हैं, GCV, gross calorific value of fuel can be determine. Bomb calorimeter से हम क्या करते हैं, gross calorific value of fuel को डिटरमाइन करते हैं। अब इसमें ये होता क्या है, कैसे हम इसको करते हैं, वो आपको बता देते हैं क्लियरली। देखिए बॉम्ब कैलोरीमीटर, बॉम्ब कैलोरीमीटर में एक स्टील से बना हुआ एक बॉम्ब होता है। स्टील से बना हुआ बॉम्ब के अंदर दो इलेक्ट्रोड होते हैं वो भी स्टील के होते हैं और ये कंप्लीटली ढके ढक दिया जाता है किससे, स्टील की लीड से। इसके अंदर एक ऑक्सीजन वाल्व होता है जिसमें ऑक्सीजन के थ्रू ऑक्सीजन इसके अंदर डाली जाती है। इससे जुड़ा हुआ एक क्रूसिबल होता है, इसके अंदर क्या रख दिया जाता है, फ्यूल रख दिया जाता है जलने के लिए। और यहां पर एक मैग्नीशियम वायर होता है, उस मैग्नीशियम वायर को कनेक्ट कर दिया जाता है, राइट। मैग्नीशियम वायर, इससे बैटरी का कनेक्शन कर दिया जाता है इलेक्ट्रोड से, प्लस माइनस सिक्स वोल्ट की बैटरी होती है। बैटरी का कनेक्शन यहाँ करते हैं, आ, इस क्रूसिबल के अंदर फ्यूल रख दिया जाता है, मैग्नीशियम वायर जल जाता है, बैटरी का कनेक्शन करते हैं, फ्यूल जलता है तो क्या होता है, हीट बाहर आती है। हीट जैसे ही बाहर आती है वाटर कैलोरीमीटर के अंदर भर दिया जाता है और ये वाटर को क्या कर देता है, ये फ्यूल गर्म कर देता है, ठीक है ना। इसके अंदर एक टेम्परेचर, एक थर्म, थर्मोमीटर होता है, उस थर्मोमीटर को कहते हैं बैकमैन थर्मोमीटर, राइट। बाहर की, अंदर की हीट बाहर ना जाए इसलिए इसको एक एयर गैप रख दिया जाता है और बाहर की हीट अंदर ना आए इसलिए इसमें एक वाटर भर दिया जाता है इधर, और इसको कंप्लीटली इंसुलेटेड यानी कि पूरी तरह से ढक दिया जाता है। इसे कहते हैं कैलोरीमीटर। ये होता है बैकमैन थर्मोमीटर और ये होता है स्टील बॉम्ब। यहां पर फ्यूल रख दिया जाता है, फ्यूल जो कि जलाया जाता है, राइट। अब बॉम्ब कैलोरीमीटर का बेसिक प्रिंसिपल क्या है, ठीक है ना। जैसे ही फ्यूल को जल, फ्यूल जलता है तो फ्यूल जल, जलने के बाद में हीट बाहर आती है, हीट यहां से बाहर आएगी, हीट इस पानी को गर्म कर देगी, टेम्परेचर टी वन से टी टू डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। इस वेरिएशन ऑफ द टेम्परेचर को हम कन्वर्ट कर देते हैं जीसीवी में। तो हीट इवॉल्व बेसिक प्रिंसिपल ये है कि कितनी हीट बाहर आई, हीट इवॉल्व और टोटल हीट एब्जॉर्ब, जितनी हीट बाहर आई उतनी हीट क्या हो जाती है, एब्जॉर्ब हो जाती है। तो हीट इवॉल्व, हीट कितनी इवॉल्व हुई, मान लीजिए एक्स ग्राम फ्यूल लिया और हीट कितनी बाहर आई उसे कहते हैं हम GCV, gross calorific value of fuel. Heat absorb कितनी की पानी ने, तो वाटर ने जो हीट एब्जॉर्ब करी capital W plus small W, temperature T two से टी वन से टी टू हो गया, ठीक है ना, इतनी हीट एब्जॉर्ब करी। कैपिटल डब्ल्यू क्या है, what total water taken in calorimeter, पानी कितना लिया, वाटर कितना लिया इसमें कैलोरीमीटर में। ये स्टेरर लगा दिया जाता है, इनिशियल टेम्परेचर टी वन और फाइनल टेम्परेचर टी टू, जितना टेम्परेचर बढ़ा उतनी ही हीट बाहर आई, ठीक है ना। तो एक्स यहाँ से हम जीसीवी निकाल सकते हैं। Gross calorific value GCV is equal to होता है capital W plus small W T two minus T one over X. ये फॉर्मूला तैयार होता है जीसीवी का, ये आ जाता है कैलोरी पर ग्राम, ठीक है ना। करेक्शन फॉर्मूला भी इसका यूज कर सकते हैं, करेक्शन फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं G C V is equal to, क्योंकि ये जो कॉटन थ्रेड यहाँ पर लगा हुआ होता है, ठीक है ना, मैग्नीशियम वायर यहाँ पर लगा होता है, मैग्नीशियम वायर जलेगा वो भी हीट प्रोड्यूस करेगा, वो हीट एक्चुअल में फ्यूल की नहीं होती, कॉटन थ्रेड जलता है वो भी हीट निकलती, वो भी फ्यूल की नहीं होती। तो ये सारी हीट जो बाहर आती है, ठीक है ना, ये फ्यूल की नहीं होती, तो यहाँ पर करेक्शन करना पड़ता है। तो capital W plus small W T two minus T one plus T into D T cooling correction minus acid correction, fuse wire correction and cotton thread correction over X. ये वाला फॉर्मूला जीसीवी निकालने के लिए यूज किया जाता है बॉम्ब कैलोरी मीटर में, ठीक है। जहां पर capital W water taken, small W water equivalent, T two minus T one temperature, T D T cooling correction, A acid correction, F fuse wire correction and C जो होगा, सी जो होगा कॉटन थ्रेड करेक्शन होता है, कॉटन थ्रेड करेक्शन। ये फार्मूला यूज करते हैं हम बॉम्ब कैलोरीमीटर के लिए, ठीक है ना। Illustrate the principle of lime soda process. देखिए ये क्वेश्चन जो है आप आसानी से प्रीवियस लेक्चर में आप देख सकते हैं, ठीक है ना। ये लेक्चर बहुत बड़ा हो जाएगा लाइम सोडा प्रोसेस के लिए। और फिर कंडक्टिंग पॉलीमर्स वाला भी आप ये प्रीवियस लेक्चर में निकाल सकते हैं।
राइट। इसी तरह से कंडक्टिंग पॉलीमर्स, क्योंकि इंपॉर्टेंट भी है, कंडक्टिंग पॉलीमर्स वो होते हैं जो कि करंट को फ्लो कराते हैं। कंडक्टिंग पॉलीमर दो तरह के होते हैं, एक्सट्रिंसिक कंडक्टिंग पॉलीमर, एक्सट्रिंसिक और intrinsic conducting polymer flow current, जो कि करंट को फ्लो कराते हैं। एक्सट्रिंसिक कंडक्टिंग पॉलीमर्स भी दो तरह के होते हैं, ब्लेंडेड कंडक्टिंग पॉलीमर और element filler conducting polymer, element filler conducting polymer. इसी तरह से इंट्रिंसिक कंडक्टिंग पॉलीमर जो कि इंटरनल चेन ही रेस्पॉन्सिबल होती है करंट को फ्लो कराने के लिए, ठीक है ना। Conjugated pi electrons are present in polymeric chain, responsible होती है, उसे कहते हैं हम conducting polymers. Intrinsic conducting polymer दो तरह के होते हैं, एक तो होता है doped conduct, pi conjugated conducting polymer, जिसमें pi electrons are responsible to flow current. इसी तरह से ये, ये हो, एक होता है डॉप्ड कंडक्टिंग पॉलीमर्स, ये भी दो तरह के होते हैं, पी डॉप्ड और एन डॉप्ड। इसी कंप्लीट जो है आप, अ, प्रीवियस लेक्चर में देख सकते हैं, ठीक है ना। कंडक्टिंग पॉलीमर यूज होते हैं manufacturing of the chemical sensors, electrochemical shielding के लिए, एंटीस्टैटिक कोटिंग के लिए, कोरोजन इनहिबिटर की तरह से यूज किया जाता है, लाइट एमिटिंग डायोड बनाने के लिए यूज किया जाते हैं, रेडियो, अ, एब्जॉर्प्शन के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है ना, सोलर सेल बनाने के लिए यूज किया जाता है, बटन सेल, क्योंकि कंडक्टिंग पॉलीमर से करंट बहुत अच्छी कंडीशन में मिलता है। फिर लास्ट क्वेश्चन आता है इसमें, ब्यूना एस क्या है, नायलॉन सिक्स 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 का पॉलिएस्टर और केवलार, इनके बनाने का मेथड पूछा गया है, ठीक है ना। तो ब्यूना एस जो है ये स-, अ, तीनों का देखिए, इसमें ब्यूना एस कैसे बनाते हैं, तो बनाने के लिए दो इसमें मोनोमेरिक यूनिट होती है। पहला है वन थ्री ब्यूटा डाइन और दूसरा है इसमें स्टायरीन। वन थ्री ब्यूटाडाइन की रिएक्शन स्टायरीन से करा देते हैं तो बन जाता है Buna S. C H two double bond C H single bond C H double bond C H two, one three butadiene. इसके एन मोनोमर्स लेते हैं। स्टायरीन इथाइलिन का डेरिवेटिव होता है, ठीक है, इसमें एक कार्बन पर बेंजीन रिंग अटैच होता है। इसके भी एन मोनोमर्स लेते हैं, आपस में रिएक्शन करते हैं, पॉलीमराइजेशन होता है और ये बॉन्ड ब्रेक हो जाते हैं। C H two single bond C H C H C H two single bond C H single bond C H two. एक बॉन्ड यहाँ से निकालेंगे, होल एन लगा देंगे, एक बॉन्ड यहाँ निकाल देंगे और यहाँ पर बेंजीन रिंग ऐसा का ऐसा ही जोड़ देंगे। अब डबल बॉन्ड कहाँ आएगा स्टूडेंट्स? इसके चारों वैलेंसी, इस कार्बन की चारों वैलेंसी फिक्स है, यहाँ एक डबल बॉन्ड लगाना पड़ेगा आपको और इस कार्बन की भी चारों वैलेंसी सेटिस्फाई है, ये बन जाएगा आपका ब्यूना एस। नायलॉन सिक्स सिक्स इसी तरह से, और पॉलिएस्टर जो कि टेरिलीन है, ये भी आप प्रीवियस लेक्चर में देख सकते हैं। नायलॉन सिक्स सिक्स भी वहाँ मिल जाएगा। नायलॉन सिक्स सिक्स का मैं आपको आ, आ, नायलॉन सिक्स सिक्स के मोनोमर्स बता देता हूँ। पहला मोनोमर्स है हेक्सामिथाइलिन डाई अमीन, हेक्सा मिथाइलिन डाई अमीन, और दूसरा मोनोमर है adipic acid, adipic acid. Hexamethylene diamine का मॉलिक्यूलर फार्मूला है सी एच टू होल सिक्स और N H two, N H two. और एडिपिक एसिड का फॉर्मूला है C O O H, C O O H और बीच में आता है C H two whole four. इसकी रिएक्शन आपस में करा देते हैं तो बन जाता है nylon six six. Chemical reaction C H two whole six N H two N two, N monomers लेंगे और एडिपिक एसिड से इसको रिएक्शन करा देंगे, इसके भी एन मोनोमर्स लेंगे, वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से बाहर कर देंगे, यहाँ से भी हाइड्रोजन बाहर करेंगे और यहाँ से भी OH बाहर कर देंगे। तो केमिकल रिएक्शन कैसी होगी students? N single bond H curly bracket C H two whole six single bond H, यहाँ पर इस यूनिट से जोड़ देना है C H two whole four C double bond O और ये बन जाएगा नायलॉन सिक्स सिक्स। पहली मोनोमेरिक यूनिट में भी सिक्स कार्बन है, सेकंड मोनोमेरिक यूनिट में भी सिक्स कार्बन है। इसी तरह से नायलॉन सिक्स सिक्स बनकर तैयार हो जाता है। तो ये कंप्लीट पॉलिएस्टर जिसे डेक्रॉन कहते हैं, जिसे टेरिलीन भी कहा जाता है। लास्ट में आपको ये, अ, टेरिलीन जो कि बनाया जाता है किससे, पीईटी पॉलीइथाइलिन टर्फथेलेट और इथाइलिन ग्लाइकोल से, ठीक है ना। तो इस, अ, इसको पॉलिएस्टर के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आपका कंप्लीट हुआ। ये क्वेश्चन थे कुछ जो कि कुछ लास्ट वाले क्वेश्चन में बहुत फास्ट आपको, अ, डिक्टेट किया है, तो वो जो है पिछले ले-, जो रिकॉर्डेड लेक्चर है उसमें से आप उसकी हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि इतने कम, अ, टाइम में सारा कुछ डिक्टेट करना और लेक्चर काफ़ी बड़ा हो जाता है, तो वो फिर पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो, अ, प्रीवियस जो आपके पास में, अ, जो, जो डिलीवर किए गए थे लेक्चर, वहाँ से आप उसकी हेल्प ले सकते हैं, वो सारे लेक्चर आप, आपको आसानी से मिल जाएंगे। तो thanks for watching today's lecture.